हेलो स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सब? होप सो बहुत अच्छे हैं, आप तैयारी चल रही होगी। हाँ जी, आइए आज हम आप लोगों को icai के स्टडी मटेरियल से CASH FLOW STATEMENTS का चैप्टर कवर कराऊंगा। ये जो चैप्टर आपका, ये चैप्टर आपका एज पर ए एस थ्री है और इंस्टीट्यूट ने भी इसको दो जगह पे दे रखा है। एक तो आपका sir chapter 11 unit 2 CASH FLOW STATEMENT के नाम से और एक आपका चैप्टर 4 यूनिट 2 ए एस थ्री के नाम से CASH FLOW STATEMENT. मैं आपको इंस्टीट्यूट ने दोनों जगह पे इस चैप्टर में जितने इलस्ट्रेशन दे रखे हैं, क्वेश्चन दे रखे हैं, MCQ दे रखे हैं, सारे कवर कराऊंगा। हाँ, अगर कोई इलस्ट्रेशन या क्वेश्चन सर आपका डुप्लीकेट है तो हम लोग उसे स्किप कर देंगे। साथ में मैं आपको कॉन्सेप्ट भी रिवाइज कराऊंगा। एक बात और, ये जो वीडियो ना, ये रिवीजन पर्पज के लिए, इसलिए जो मेरी बोलने स्पीड रहेगी नॉर्मल स्पीड से थोड़ी ज़्यादा रहेगी, सो that मैं आपको कम से कम टाइम में ज़्यादा से ज़्यादा कंटेंट कवर करा पाऊँ। सर जितने भी इंपॉर्टेंट नोट्स हैं मैं सारे के सारे अपने Telegram Channel पे शेयर करता रहता हूँ। आपने क्या करना, Telegram Channel को ज्वाइन करना और अपने दोस्तों के साथ भी Telegram Channel का लिंक शेयर करना है। चलिए स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो। वीडियो को लाइक करेंगे, चैनल को सब्सक्राइब करेंगे और सब दोस्तों के साथ साथ वीडियो शेयर करेंगे। मैंने sir study material batch start किया था और अब ये स्टडी मटेरियल बैच सर अपने बिल्कुल अंतिम पड़ाव में है। आइए आज की क्लास में स्टार्ट करते हैं CASH FLOW STATEMENT A S three. देखिए सबसे पहले मैं डिस्कस करूंगा कि जो CASH FLOW STATEMENT है इसको बनाने का ऑब्जेक्टिव क्या है। सर हम बताते हैं, मैंने कहा बताओ सर, CASH FLOW STATEMENT बनाने का ऑब्जेक्टिव है to identify inflow and outflow of cash. मैं आपको बता दूं सर, कैश के इनफ्लो और आउटफ्लो को आइडेंटिफाई करने के लिए हम लोग क्या करते हैं सर, कैश बुक बनाते हैं। हाँ सर, क्योंकि जितने भी इनफ्लो और आउटफ्लो आपके कैश एंड कैश इक्विवेलेंट के सर वो आपका कैश बुक के अंदर आ जाते हैं। बिल्कुल ठीक है सर। तो फिर सर हम लोग CASH FLOW STATEMENT क्यों बनाते हैं? देखिए किसी भी एंटिटी की परफॉर्मेंस को इवेलुएट करने के लिए sir statement of P and L बनता है और किसी भी एंटिटी की सर पोजीशन को इवेलुएट करने के लिए बैलेंस शीट बनती है। ठीक जी sir. On the same tuning sir अगर मैं बात करूं तो देखिए नो डाउट सर हम लोग एंटिटी की परफॉर्मेंस को इवेलुएट कर लेंगे पी एंड एल के बेस पे, लेकिन सर कैश का ना एक मेजर रोल होता है। कई बार सर ऐसा होता है कि एंटिटी के पास ना सर अच्छे खासे प्रॉफिट होते हैं, लेकिन सर वो कैश रियलाइज नहीं कर पा रही है, तो सर उसे प्रॉब्लम आ जाती है। इसलिए हमें क्या करना होता है सर, कैश के फ्लो को एनालिसिस करना होता है। देखिए कैश बुक बेसिकली क्या है सर, इसमें ना सारी ट्रांजैक्शन सर लिखी जाती है इंडिविजुअल बेस पे, लेकिन सर हम इसके बेस पे एनालिसिस नहीं कर सकते। एनालिसिस करने के लिए हमें क्या करना पड़ेगा सर, इसकी समरी बनानी पड़ेगी। ठीक है जी सर। अब सर जो CASH FLOW STATEMENT है उसको बेसिकली तीन पार्ट में डिवाइड किया गया है। कैश कहां से जनरेट हुआ, मतलब ऐसे बोलते हैं सर जो कैश है सर वो हमने कहां से लिया, मतलब कैश का जो सोर्स है वो क्या रहा, हमने कैश को सर कहां पे लगाया, और सर जहां पे हमने कैश लगा रखा उससे कितना कैश जनरेट हुआ, सर हमने कैश कहां से अरेंज किया, that is called financing activity. Sir cash कहां पे लगाया, that is called investing activity. Sir जहां पे पैसा लगाया सर वहां से कितना पैसा जनरेट हुआ, that is called operating activity. Sir किसी भी बिजनेस के लिए ना सर अगर ऑपरेटिंग कैश फ्लो जनरेट नहीं हो पा रहे हैं तो सर एक चैलेंज हो सकता है आने वाले टाइम में। इसलिए सर सबसे मेन सर इसके ऊपर फोकस रहता है कि ठीक है आपने पैसे अरेंज कर लिए, आपने पैसे भी लगा दिए, लेकिन सर जहां पे आपने पैसे लगा रखे आप उससे कितना जनरेट कर पा रहे हैं। ठीक जी सर, CASH FLOW STATEMENT को बेसिकली तीन एक्टिविटी में डिवाइड किया गया है। उससे पहले मैं एक बात और बता देता हूँ। देखिए सर, CASH FLOW STATEMENT में केवल वही सर ट्रांजैक्शन आएंगी जिनमें सर या तो इनफ्लो होगा कैश का या सर आउटफ्लो होगा। ठीक जी सर, हम ये कह सकते हैं कि सर ये अपना बिजनेस है, यहां पे ना एक बड़ा सा गेट लगा हुआ है, ये गेट है सर, ये गेट तभी खुलेगा जब ट्रांजैक्शन में क्या होगा सर, कैश की इन्वॉल्वमेंट होगी। सर एक बात बताओ, मैंने कहा हाँ जी सर, डेप्रिसिएशन तो नॉन कैश होता है, फिर उसे हम क्यों एडजस्ट करते हैं? दोस्त इस बात को मैं आने वाले वक्त में आज की क्लास में डिटेल में डिस्कस करूंगा। अभी मेरी बात सुनिए, CASH FLO STATEMENT में सर एक दरवाजा लगा हुआ है और ये दरवाजा तभी खुलेगा सर जब क्या होगा, ट्रांजैक्शन में तो कैश का इनफ्लो होगा या कैश का आउटफ्लो होगा। ठीक जी सर, अब सर जब ये दरवाजा खुल जाएगा तो उसके बाद सर अंदर फिर तीन रूम बने हुए हैं, एक ऑपरेटिंग एक्टिविटी का रूम है, एक इन्वेस्टिंग एक्टिविटी का रूम है और एक आपका सर फाइनेंसिंग एक्टिविटी का रूम है। ठीक जी सर, सर कोई भी ऐसी एक्टिविटी जो एंटिटी की प्रिंसिपल रेवेन्यू जनरेटिंग एक्टिविटी है या उससे रिलेटेड एक्टिविटी है, ठीक, तो सर वो आपकी ऑपरेटिंग एक्टिविटी बन जाएगी। सर कोई भी ऐसी एक्टिविटी सर जो आपका एक्विजिशन एंड डिस्पोजल ऑफ आपका long term asset and investment है सर, सर वो आपकी इन्वेस्टिंग एक्टिविटी में आ जाएगा और उसके ऊपर सर इनकम, जैसे इन्वेस्टमेंट इनकम होगी। ठीक जी सर, सर बिजनेस का जो स्ट्रक्चर होता है सर, ठीक है सर, उसमें जो आपके कैश लगते सर वो दो तरीके से लगते हैं सर, या तो ओनर का पैसा लगता है या आउटसाइडर का पैसा लगता है। ठीक जी सर, तो कहता है कोई भी ऐसी एक्टिविटी सर जो बिजनेस के size and composition of the owner capital और sir borrowing of the enterprise को चेंज करता है सर, मैं कह सकता हूं सर सिंपल वर्ड में सर फाइनेंसिंग एक्टिविटी वो एक्टिविटी है सर जो बिजनेस के कैपिटल और सर बोरोइंग से related and cost of it है। ठीक जी सर, देखिए सर क्या होता है, कुछ ऐसी एक्टिविटी होती है जो सर ऑपरेटिंग एक्टिविटी भी नहीं होगी, इन्वेस्टिंग भी नहीं होगी और फाइनेंसिंग भी नहीं होगी। जैसे सर मान लो क्या हुआ सर, बाढ़ आ गई और बाढ़ आने से अपने को क्या हो गया, नुकसान हो गया।
और सर अब सर जैसे मान लो उसके अगेंस्ट हमें इंश्योरेंस क्लेम मिला, ठीक जी सर। अब इंश्योरेंस क्लेम मिलना क्या मेरी रेगुलर एक्टिविटी है, क्या मेरी प्रिंसिपल रेवेन्यू जनरेटिंग एक्टिविटी? नहीं सर। लेकिन सर उसको कहाँ पे लेके जाएँ? कहता सर ऑपरेटिंग एक्टिविटी वो एक्टिविटी है, मतलब ऑपरेटिंग एक्टिविटी के अंदर सर वो एक्टिविटी आएँगी जो principal revenue generating activity and ancillary activity है, एंड एनी एक्टिविटी सर जो neither investing activity nor financing activity. Mean sir operating activity के रूम में ना सर क्या किया, गेस्ट रूम और रख दिया कि कोई भी ऐसी एक्टिविटी सर जो इन्वेस्टिंग और फाइनेंसिंग नहीं है, इवन चाहे वो ऑपरेटिंग भी ना हो तो भी हम उसे कहाँ दिखाएँगे सर, ऑपरेटिंग एक्टिविटी के अंदर दिखाएँगे, ठीक जी sir. Sir cash flow statement basically कैसी स्टेटमेंट है सर जो इंक्लूड करती है inflow and outflow of cash and cash equivalent for a particular period, ठीक जी सर। सर इनफ्लो का मतलब है receipt of cash and cash equivalent, outflow का मतलब है sir payment of cash and cash equivalent, ठीक जी sir. Sir cash and cash equivalent का मीनिंग है, या मैं कह सकता हूं sir cash and cash equivalent में इंक्लूड है, कैश में इंक्लूड है सर आपका cash in hand, demand deposit with bank, ठीक जी सर। सर कैश इक्विवेलेंट में आपका इंक्लूड है हाईली लिक्विड इन्वेस्टमेंट, बात सुनिए ध्यान से, highly liquid short term investment, highly liquid short term investment sir जो इजिली क्या है सर, रेडली क्या है, कन्वर्टेबल इनटू कैश है और जिसका अमाउंट सर हमें पता है, मतलब नोन अमाउंट है, मतलब सर उसमें आपका इनसिग्निफिकेंट रिस्क है। सर दोबारा बताना, देखिए cash and cash equivalent include, cash include आपका सर आपका आएगा कैश इन हैंड और आपका डिमांड डिपॉजिट विद बैंक, ठीक जी सर। सर कैश इक्विवेलेंट में आएगा आपका short term highly liquid investment, बात सुनिए इन्वेस्टमेंट क्या होनी चाहिए, शॉर्ट टर्म, ठीक है, हाईली लिक्विड होनी चाहिए। हाईली लिक्विड का मतलब क्या है कि सर जब भी आप उसे कैश में कन्वर्ट करना चाहिए कैश में कन्वर्ट हो सकती है, ठीक जी सर। सर नोन अमाउंट हो, नोन अमाउंट का मतलब क्या है कि सर उसमें इनसिग्निफिकेंट रिस्क हो। सर यहाँ पे शॉर्ट टर्म का मतलब क्या है सर, डेट ऑफ एक्विजिशन से थ्री मंथ, ठीक। सर मैंने क्या किया, एक कंपनी की इक्विटी शेयर ले लिए, मैं वन मंथ के अंदर उनको बेच दूँगा। सर अगर आप देखेंगे ना किसी भी कंपनी के अगर मैं इक्विटी शेयर लेता हूँ तो सर उसकी जो वैल्यू है ना सर उसमें फ्लक्चुएशन ज्यादा आता है, सिग्निफिकेंट रिस्क इन्वॉल्व है सर उसमें, ठीक, और उसका amount sir yet to known नहीं है कि कितना अमाउंट मेरे को वन मंथ के बाद मिलेगा, ठीक। तो सर यहाँ पे अगर आप देखेंगे तो सर इसे हम कैश इक्विवेलेंट नहीं मानेंगे। सर कोई भी ऐसी इन्वेस्टमेंट जो कैश इक्विवेलेंट में कवर नहीं है सर उसे हम इन्वेस्टिंग एक्टिविटी के अंदर दिखाते हैं, ठीक। सर क्या होता है, मान लो मैंने एक कंपनी के डिबेंचर ले लिए, ठीक है, और सर वो डिबेंचर मैं थ्री मंथ के अंदर सर बेच दूँगा, मेरा ऑब्जेक्टिव वही है। तो सर यहाँ पे ये आपका कैश इक्विवेलेंट के अंदर आ जाएगा, क्योंकि सर डिबेंचर की अमाउंट में ना ज्यादा फ्लक्चुएशन नहीं होता, ठीक। चलें, हाँ जी सर, एक बार जितना मैंने आपको बताया सारा मैं समराइज में बता देता हूँ। देखिए कैश बुक की summary sir cash flow statement कहलाती है, ठीक जी सर। CASH FLOW STATEMENT बनाने का ऑब्जेक्टिव क्या है सर, एनालिसिस करना है। CASH FLOW STATEMENT में सर बेसिकली क्या है सर, एक ऐसी स्टेटमेंट है जो इनफ्लो मतलब receipt of cash and cash equivalent and payment मतलब सर आपका outflow of cash and cash equivalent को रिप्रेजेंट करता है फॉर ए पर्टिकुलर पीरियड, ठीक। सर CASH FLOW STATEMENT को तीन एक्टिविटी में बांटा गया, operating activity, investing activity and financing activity. Operating activity sir principal revenue generating activity और कोई भी ऐसी एक्टिविटी सर जो ना इन्वेस्टिंग है और ना ही सर फाइनेंसिंग है वो भी ऑपरेटिंग में आ जाएगा, ठीक जी सर। इन्वेस्टिंग एक्टिविटी सर आपका बेसिकली क्या है सर, जो लॉन्ग टर्म असेट और आपका इन्वेस्टमेंट से रिलेटेड एक्टिविटी, ठीक जी सर, इनफ्लो और आउटफ्लो इट, ठीक जी सर, और investment income. Sir financing activity basically क्या है सर, जो बिजनेस की कैपिटल है उसके कंपोजिशन में चेंज, या सर जो बोरोइंग है उसके कंपोजिशन में चेंज। मैं आपको बता दूं बोरोइंग में सर यहाँ पे शॉर्ट टर्म बोरोइंग भी आ जाती है, क्योंकि सर बोरोइंग में लॉन्ग टर्म बोरोइंग नहीं लिखा हुआ, सिर्फ बोरोइंग लिखा हुआ, ठीक जी sir, and cost of capital and borrowing. चलिए जी सर, वो आपका कौन सी एक्टिविटी बन जाएगी, फाइनेंसिंग एक्टिविटी। सर देखिए CASH FLOW STATEMENT में हमें सबसे पहले क्या करना होता है सर, कोई भी हम क्वेश्चन करते हैं ना तो हमें सबसे पहले सर आइडेंटिफाई करना होता है कि इनफ्लो है या आपका आउटफ्लो है, ठीक है सर। सेकंड हमें क्या करना होता है सर, ये आइडेंटिफाई करना होता है कि एक्टिविटी कौन सी है, ऑपरेटिंग एक्टिविटी है, इन्वेस्टिंग एक्टिविटी या फाइनेंसिंग एक्टिविटी, ठीक जी सर। मैं आपको बता दूं सबसे आसान काम है सर आइडेंटिफाई करना इनफ्लो एंड आउटफ्लो, और उससे भी कहीं ज्यादा आसान काम है sir operating, investing and financing activity को आइडेंटिफाई करना। फिर स्टूडेंट से गलती कहाँ पे होती है इस चैप्टर में, मैं आपको बता दूं सर, यहाँ पे स्टूडेंट गलती करता है सर लेजर अकाउंट बनाने में। तो जब मैं आपको बड़े क्वेश्चन कराऊंगा तो लेजर की अच्छे से प्रैक्टिस कराऊंगा, और सर साथ के साथ सर जो भी हम लेजर बनाएंगे ना स्टार्टिंग के क्वेश्चनों में, तो मैं सर उसके कॉन्सेप्ट को भी आपको रिवाइज कराऊंगा, ठीक। चलें, हाँ जी सर, आइए आप आएंगे इलस्ट्रेशन नंबर वन पे। एक बात और मैं आपको बता देता हूँ, इस चैप्टर में ना सर स्टूडेंट को ना बड़ी कंफ्यूजन रहती है कि सर कभी हम डिविडेंड पेड ऐड करते हैं ऑपरेटिंग में, कभी ऐड नहीं करते, कभी प्रोविजन फॉर टैक्स ऐड करते हैं, कभी ऐड नहीं करते। मैं आपको ना बता देता हूँ, बहुत अच्छे से मैं आपको कॉन्सेप्ट क्लियर कराऊंगा इसका, ठीक जी सर। एक बात और सर, CASH FLO STATEMENT में अभी तक की नॉलेज के हिसाब से हम ट्रांजैक्शन में सर क्या देखेंगे, inflow and outflow of cash and cash equivalent देखेंगे, ठीक जी सर। फिर सर वो जो डेप्रिसिएशन है उसका क्या होगा, जब एक बड़ा क्वेश्चन आएगा ना तो मैं आपको एक कॉन्सेप्ट एक्सप्लेन करूंगा कि जो ऑपरेटिंग एक्टिविटी है उसको बनाने के दो मेथड होते हैं, एक डायरेक्ट मेथड और एक इनडायरेक्ट मेथड। सर इन्वेस्टिंग और फाइनेंसिंग में ऐसे कोई मेथड नहीं होते सर, उसका क्या रीजन है, सारी बातें मैं सर जब एक प्रॉपर क्वेश्चन आएगा उससे पहले एक्सप्लेन करूंगा, ठीक। चले हाँ जी सर, आइए। I Limited, a non-financial company, has the following entry in its bank account. It has sought your advice on the treatment of the same for preparing CASH FLOW STATEMENT. ठीक जी सर। सर आपने ए एस थ्री के कंटेक्स्ट में क्या करना, डिस्कस करना है। सबसे पहले लिखता sir, loan and advances given to the following and interest on their own on them. Sir आपने क्या किया, लोन एंड एडवांसेस दिया। देखिए सर अगर हम सप्लायर को लोन एंड एडवांसेस देते हैं तो सर ये अपनी रूटीन की एक्टिविटी है, ऑपरेटिंग एक्टिविटी में आ जाएगा, उसके ऊपर इंटरेस्ट भी, ठीक। सर एम्प्लॉय को अगर हम लोन देते हैं सर ये अपना रूटीन की activity sir principal revenue generating activity है और उसके ऊपर इंटरेस्ट भी सर ऑपरेटिंग एक्टिविटी में आ जाएगा। सर अगर हम सब्सिडरी कंपनी को लोन देते हैं तो सर ये क्या बन जाएगा अपने लिए, सर ये अपने लिए इन्वेस्टिंग एक्टिविटी बन जाएगा, क्योंकि हमने पैसा सर क्या किया, इन्वेस्ट किया, ठीक जी sir. Investment made in subsidiary Smart Limited and dividend received, sir investing activity. Sir dividend paid sir cost of capital है सर आपका financing activity. TDS on interest income earned on investment made, sir ये बेसिकली क्या है, देखिए बात सुनिए ध्यान से ना सर, टीडीएस का कॉन्सेप्ट होता क्या है? जैसे मान लो मैंने सर एक प्रॉपर्टी रेंट पे दे दी, या सर मैंने कहीं पे क्या किया, डिबेंचर ले ली कंपनी, ठीक है जी सर। तो वो कंपनी सर जब मेरे को इंटरेस्ट पे करेगी तो मेरी इनकम के ऊपर टैक्स काट लेगी, ठीक है जी सर। अब सर जैसे मान लो मैंने रेंट रिसीव किया प्रॉपर्टी पे फोर लाख का, सर उस पार्टी ने क्या किया, फोर्टी थाउजेंड का सर टीडीएस काट के थ्री सिक्सटी की पेमेंट मेरे को कर दी, ठीक जी सर। अच्छा, ऐसा भी हो सकता है कि सर जैसे मान लो मैंने क्या किया सर, एक कंपनी के डिबेंचर ले रखे थे, कंपनी ने क्या किया सर, फिफ्टी थाउजेंड मेरे को इंटरेस्ट पे किया और फाइव थाउजेंड का सर क्या किया, टीडीएस काट लिया, ठीक है जी सर। तो सर इसका क्या ट्रीटमेंट होगा CASH FLOW STATEMENT के अंदर? सर ये अपना इनकम है इन्वेस्टमेंट के ऊपर, ठीक। तो सर अपना इन्वेस्टिंग एक्टिविटी में आएगा और हम इसे बेसिकली दिखाते कैसे सर? सर देखिए रियल में अपने पास तो ये कैश फ्लो आए होंगे जी सर, तो हम क्या करते हैं सर, इसको दिखा के इसको माइनस करके दिखा देते हैं, मतलब ऐसे डिस्क्लोज कर सकते हैं, ठीक जी सर। और सर कई बार इंस्टीट्यूट क्या करता है सर, इसे नेट करके भी दिखा देता है, चले जी सर। बट अल्टीमेट से कौन सी एक्टिविटी बोलेंगे हम इसको, इन्वेस्टिंग एक्टिविटी बोलेंगे, ठीक। TDS on interest income earned on investment made sir आपका investing activity. TDS on interest earned on advance given to supplier sir अपना ऑपरेटिंग एक्टिविटी, कौन सी एक्टिविटी आ जाएगी, ऑपरेटिंग एक्टिविटी, ठीक जी sir. Insurance claim received against loss of fixed asset by fire. देखिए सर अगर कोई भी सर एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी आइटम है तो हम उसे CASH FLO STATEMENT में क्या करते हैं सर, अलग से दिखाते हैं, ठीक जी सर। सर अगर इंश्योरेंस क्लेम मिला है against loss of fix asset, तो सर फिक्स असेट के अगेंस्ट अगर हमें क्लेम मिला तो सर फिक्स असेट कौन से असेट है सर, अपने लॉन्ग टर्म असेट है, तो सर ये कौन सी एक्टिविटी आ जाएगी, इन्वेस्टिंग एक्टिविटी। हमें क्या करना है सर, अलग से डिस्क्लोज करना, ठीक जी सर। ये देखिए, ठीक जी सर। अब टीडीएस में सर ये इन्होंने आउटफ्लो क्यों लिख रखा है, देखिए दोस्त इसलिए आउटफ्लो लिख रखा है क्योंकि नेट इनफ्लो सर अपना इतना होता है, तो हम लोग क्या करते हैं सर, फोर लाख माइनस फोर्टी थाउजेंड, तो टीडीएस को सर ऐसे माइनस करके दिखाते हैं, इसलिए सर इन्होंने यहाँ पे आउटफ्लो वर्ड लिख रखा है, कोई हम पे नहीं कर रहे हैं यहाँ पे। चले जी sir, illustration number two, following are the extract of the balance sheet of Ajay limited. Sir ये अजय लिमिटेड की बैलेंस शीट का एक्सट्रैक्ट है, ठीक है साहब। You are required to show the related item in the cash flow statement. Sir आपने क्या करना, related item cash flow statement में दिखाने, ठीक है जी सर। आइए यहाँ पे अगर आप देखेंगे तो सर इसे ना इनडायरेक्ट मेथड के हिसाब से सोल्व किया गया। तो मैं एक काम करता हूँ, आपको ना जो मैंने बोला था ना कि ऑपरेटिंग एक्टिविटीज जो है उसके दो मेथड है, डायरेक्ट और इनडायरेक्ट, उसको मैं एक्सप्लेन करने जा रहा हूँ, ठीक जी सर। मैं सर यहाँ पे थोड़ा टाइम ज़्यादा लगाऊंगा क्योंकि ये कॉन्सेप्ट एक ऐसा कॉन्सेप्ट है सर जिसमें क्लैरिटी बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। स्टूडेंट क्या करते हैं, रट्टा मारते हैं कि करंट असेट अगर इंक्रीज होगी तो माइनस, डिक्रीज होगी तो प्लस, करंट लाइबिलिटी अगर इंक्रीज होगी तो प्लस, करंट लाइबिलिटी अगर डिक्रीज होगी तो माइनस। ये रट्टा सर कई बार एग्जाम में दिक्कत कर देता है।
और मैंने इसको स्टार्टिंग में लिख इसलिए दिया क्योंकि कई बार क्या होता है, जब मैं कॉन्सेप्ट एक्सप्लेन करता हूँ स्टूडेंट बोलते हैं सर आपको शॉर्टकट पता नहीं होगा इसलिए आप इस कॉन्सेप्ट को इतनी डिटेल में एक्सप्लेन कर रहे हो। दोस्त मेरे को शॉर्टकट पता है, लेकिन मैं आपको बता दूं ये शॉर्टकट आपने बिल्कुल भी अप्लाई नहीं करना है। क्या बात कर रहे हो सर? मैं आपको बता दूं दोस्त, कई बार ना कंफ्यूजन हो जाती है। मैं आपको इस कॉन्सेप्ट को, मतलब इस बात को कॉन्सेप्चुअली बताऊंगा, आप देखना सर ये बात कितने आसान तरीके से सर आपको समझ में आएगी। बात समझिए ध्यान से ना, फिर आप इस शॉर्टकट को भूल ही जाओगे। क्योंकि देखिए एग्जाम में सर कोई अगर आप शॉर्टकट से भी क्वेश्चन सोल्व करते हैं, क्वेश्चन ठीक है तो पूरे मार्क्स मिलते हैं, ऐसा कोई दिक्कत नहीं कि शॉर्टकट से हमने, क्योंकि एग्जामिनर को क्या पता कि हमने शॉर्टकट लगाया, कैसे कॉन्सेप्चुअली एक्सप्लेन, मतलब कॉन्सेप्चुअली सर इसको सोच के सर हमने आंसर दिया है। लेकिन सर जब आप क्वेश्चनों की प्रैक्टिस करते हो ना, तो सर आपने कॉन्सेप्चुअली सर प्रैक्टिस करनी है, उससे पता क्या फायदा होगा सर, आपसे कभी गलती होगी नहीं। और मैं आपको सर अब बताऊंगा यहाँ पे ये भी कि ऑपरेटिंग एक्टिविटी में दो मेथड क्यों है। ठीक, चलिए शुरू कर लेते हैं, थोड़ा टाइम लगेगा लेकिन कॉन्सेप्ट सर अच्छे से क्लियर हो जाएगा आपको ना। सर ये स्टेटमेंट पी एंड एल है, ठीक जी सर। सर यहाँ पे सेल है वन लाख से, मैं मान के चल रहा हूं कि सर जो सेल है अपनी कैश में सेल है, ठीक है सर। यहाँ पे सर अपने पास परचेज है, मैं मान के चल रहा हूं कि सर जो हमने परचेज की वो किसमें की है सर, कैश में परचेज की है। सर एट्टी थाउजेंड ज़्यादा हो गया, थोड़ा सा कम कर लेते क्योंकि और भी खर्चे डालेंगे, सेवेंटी थाउजेंड, ठीक जी सर। सर यहाँ पे अपने एक्सपेंसेस है, मान लेते सर अपने एटीन थाउजेंड के, ठीक जी सर। ये भी कैश में है सर, ठीक जी सर। तो सर एक्सपेंडिचर कितने आ गए अपने eighty eight thousand. Sir profit आ गया अपना कितना, twelve thousand. Sir cash flow statement में जो ऑपरेटिंग एक्टिविटी है उसको सर बनाने के दो मेथड है, एक डायरेक्ट मेथड एक इनडायरेक्ट मेथड, ठीक जी सर। सर डायरेक्ट मेथड ये कहता है कि जो भी प्रिंसिपल रेवेन्यू जनरेटिंग एक्टिविटी से आपके पास कैश रिसिप्ट हुआ है वो इनफ्लो है, और जो भी प्रिंसिपल रेवेन्यू जनरेटिंग एक्टिविटी के अगेंस्ट आपने कैश पे किया वो आपके लिए क्या आउटफ्लो है, ठीक जी सर। जब भी मैं वर्ड बोलता हूँ कैश तो आप समझ जाएंगे मैं कैश एंड कैश इक्विवेलेंट दोनों की बात कर रहा हूँ, ठीक जी सर। तो सर अगर मैं डायरेक्ट मेथड की बात करूं, मैं आपको उसके बाद ये भी बताऊंगा कि बाकी एक्टिविटी में सर दो मेथड क्यों नहीं होते। अगर मैं डायरेक्ट मेथड की बात करूं तो मैं क्या बोलूंगा सर, जो सेल है सर या तो वो कैश में हो या फिर कलेक्शन फ्रॉम डेटर, ठीक जी सर। सेल कितने से आ गई सर, वन लाख से। अच्छा पेमेंट टू क्रेडिटर या परचेज सर कितने से, सर सेवेंटी थाउजेंड से, बिल्कुल ठीक है। और सर एक्सपेंसेस कितने से हैं, सर एटीन थाउजेंड से। तो cash flow from operating activity, cash flow from operating activity कितने से आ जाएगा सर? ये ट्वेल्व थाउजेंड से आ जाएगा डायरेक्ट मेथड के अंदर। ठीक जी सर। सर इनडायरेक्ट मेथड में बेसिकली हम लोग क्या करते हैं सर, हम ये मान के चलते हैं कि जो ये प्रॉफिट है ना, ये किससे है? ये ऑपरेटिंग एक्टिविटी और कैश एक्टिविटी से है। मेरी वर्डिंग बड़े ध्यान से सुनना। वी एज्यूम कि ये जो प्रॉफिट है किससे है? ऑपरेटिंग और कैश एक्टिविटी से। इसलिए हम लोग क्या करेंगे, जितनी भी नॉन ऑपरेटिंग और नॉन कैश एक्टिविटी सर उसे एडजस्ट कर देंगे। फिर से मेरी बात सुनना sir, indirect method, indirect method का मतलब क्या है कि हम सर इस प्रॉफिट को बेस लेके सर इसमें क्या करेंगे, नेसेसरी एडजस्टमेंट कर देंगे। अच्छा, इसलिए इसका नाम बन गया indirect method. Sir investing activity और फाइनेंसिंग एक्टिविटी में कोई ऐसा बेस ही नहीं होता, इसलिए सर वहां पे दो मेथड है ही नहीं, वहां पे सिर्फ डायरेक्ट मेथड होता है। अगर आप इन्वेस्टिंग एक्टिविटी में देखें तो नॉन कैश आइटम नहीं आती, फाइनेंसिंग एक्टिविटी में देखेंगे तो सर नॉन कैश आइटम नहीं आती। लेकिन सर ऑपरेटिंग एक्टिविटी के इनडायरेक्ट मेथड में सर नॉन कैश आइटम क्यों आ जाती है? क्योंकि सर we assume कि ये जो प्रॉफिट है किससे, ऑपरेटिंग एक्टिविटी और कैश एक्टिविटी से है। जितनी भी नॉन ऑपरेटिंग और नॉन कैश एक्टिविटी हम क्या करेंगे सर इसके अंदर एडजस्ट कर देंगे। प्लीज इस बात को लिख लें आप ना, we always assume net profit is from operating and cash activity, all non cash and non operating activity shall be adjusted. हम लोग क्या करेंगे सर, नॉन ऑपरेटिंग और नॉन कैश एक्टिविटी को एडजस्ट कर देंगे। ठीक जी सर। आइए अब बात करते हैं cash flow from operating activity, आपका इनडायरेक्ट मेथड। हमने क्या एज्यूम किया है सर? हमने एज्यूम किया है कि जो ये प्रॉफिट है ये ऑपरेटिंग और कैश एक्टिविटी से है। ठीक है, इसमें क्या करेंगे, नॉन ऑपरेटिंग और नॉन कैश एक्टिविटी एडजस्ट कर देंगे। ठीक जी सर। सर यहाँ पे अगर आप देखेंगे तो अपना प्रॉफिट कितने से आ गया, ट्वेल्व थाउजेंड से। मैं फिर से इस बात को बोलूंगा, हम क्या मान के चल रहे हैं कि ये जो ट्वेल्व थाउजेंड का प्रॉफिट है ये ऑपरेटिंग और कैश एक्टिविटी से है। इसके अंदर क्या करेंगे, नॉन ऑपरेटिंग और नॉन कैश एक्टिविटी एडजस्ट कर देंगे। आइए एक एक करके चेक करते हैं। सर सेल सर वन लाख से, कलेक्शन सर वन लाख से, कोई एडजस्टमेंट की नीड नहीं, क्योंकि हमने क्या एज्यूम किया कि ये ऑपरेटिंग और कैश एक्टिविटी से, ये ऑपरेटिंग भी और कैश एक्टिविटी भी। परचेज सर ऑपरेटिंग और कैश एक्टिविटी है, we assume. Sir expenses operating और कैश एक्टिविटी है, वी एज्यूम। ठीक, चले, हाँ जी सर, आइए आगे बढ़ते हैं। सर मान के चलते सर यहाँ पे क्या था, डेप्रीसिएशन था फाइव थाउजेंड से, तो सर ये अमाउंट आपका नाइन्टी थ्री थाउजेंड आ जाएगा और ये अमाउंट सर आपका सेवन थाउजेंड आ जाएगा। ठीक जी सर। पहले चलते सर आपका डायरेक्ट मेथड में। देखिए सेल सर वन लाख से, परचेज सर आपका सेवेंटी थाउजेंड से, एक्सपेंसेस सर एटीन थाउजेंड से, cash flow from operating activity sir कितने से आ गया, ट्वेल्व थाउजेंड से। ठीक जी सर। सर यहाँ पे अगर आप देखेंगे तो प्रॉफिट कितने से है सर, प्रॉफिट है अपना सेवन थाउजेंड से। What we assume, we assume कि सर ये जो प्रॉफिट है किससे, ऑपरेटिंग और कैश एक्टिविटी से। हम इसके अंदर क्या करेंगे, नॉन ऑपरेटिंग और नॉन कैश एक्टिविटी एडजस्ट कर देंगे। सर यहाँ पे देखिए डेप्रिसिएशन सर अगर आप देखें तो रूटीन का खर्चा एक तरीके से, ठीक है, ऑपरेटिंग कह सकते हैं हम इसको, लेकिन सर ये नॉन कैश है, इसलिए हम क्या करेंगे सर ऐड कर देंगे प्लस डेप्रिसिएशन। नॉन ऑपरेटिंग और नॉन कैश एक्टिविटी सर हम क्या करेंगे सर एडजस्ट कर देंगे, ट्वेल्व थाउजेंड आ गया। अच्छा आगे चलते हैं सर, मान के चलते हैं इन्वेस्टमेंट इनकम है सिक्स थाउजेंड से, वन लाख सिक्स थाउजेंड सर ये आपका आ गया थर्टीन थाउजेंड। चलिए, क्या डायरेक्ट मेथड में कोई फर्क पड़ेगा? नहीं सर, क्योंकि इसमें सर हमने क्या कर रखा है, सिर्फ ऑपरेटिंग एक्टिविटी के कैश फ्लो ले रखे हैं, ठीक जी सर। लेकिन सर यहाँ पे इनडायरेक्ट मेथड में अगर आप देखेंगे तो मेरा प्रॉफिट कितने सर, थर्टीन थाउजेंड से। What I assume, I assume कि जो ये प्रॉफिट है किससे है, ऑपरेटिंग और कैश एक्टिविटी से, नॉन ऑपरेटिंग और नॉन कैश एडजस्ट कर देंगे, ठीक। इन्वेस्टमेंट एक्टिविटी सर जो, इन्वेस्टमेंट इनकम सर जो है ऑपरेटिंग एक्टिविटी है non operating, sir non operating है, अच्छा उसे एडजस्ट कर देंगे। एडजस्ट करने का मतलब क्या, उसका इफेक्ट रिवर्स कर देंगे। सर इन्वेस्टमेंट इनकम से सर प्रॉफिट बढ़ गया, लेकिन क्या सर मेरा ऑपरेटिंग कैश बढ़ा है? नहीं सर। क्या कैश बढ़ा? हाँ सर, लेकिन ऑपरेटिंग कैश नहीं बढ़ा। तो हम क्या करेंगे सर, यहाँ पे माइनस आ जाएगा investment income, depreciation sir non cash है, हम क्या करेंगे सर, ऐड कर देंगे। चले जी सर, चलिए आगे बढ़ते हैं। और ये दोनों मेथड में से टैली होगा। सर मान के चलते हैं सेल मेरी क्रेडिट पे है, ठीक जी सर। अगर सेल मेरी क्रेडिट पे है तो सर क्या आया होगा, डेटर का बैलेंस आया होगा जी सर। डेटर सर ओपनिंग और क्लोजिंग, ठीक जी सर। सर ओपनिंग बैलेंस है मान लेते हैं सर आपका सेवन थाउजेंड से, सेवन थाउजेंड का कोई अमाउंट तो नहीं आ रहा पहले, चलो एट थाउजेंड कर देते, और सर क्लोजिंग मान लेते ट्वेल्व थाउजेंड से, ठीक जी सर। मैंने एक स्टूडेंट से पूछा कि बताइए ये जो डेटर में इंक्रीज है इसे क्या करेंगे, स्टूडेंट ने बोला सर माइनस कर देंगे। मैंने कहा क्यों? अब सुनिए कैसे रट्टा मारते कुछ बच्चे ना, और हो सकता है आप में से कुछ बच्चों को ऐसे रट्टा मरवा रखा हो, तो डेटर एट थाउजेंड से बढ़ के ट्वेल्व थाउजेंड का हो गया है। मैंने कहा ठीक है सर, फोर थाउजेंड से डेटर इंक्रीज हो गया। मैंने कहा ठीक है, इसका मतलब सर हमारे पास कैश कम आया। मैंने कहा क्यों? क्योंकि सर डेटर बढ़ गया है। मैंने कहा डेटर बढ़ गया तो कैश कम कैसे आया है? सर बस कम आया क्योंकि डेटर बढ़ गया। अच्छा, आज मेरे को ना फाइव लाख करोड़ का नुकसान हो गया कैश का। सर कितना? फाइव लाख करोड़ का। कैसे? मैं बताऊं, मेरे पास आया ही नहीं तो आउटफ्लो हो गया। सर जो कैश मेरे पास आएगा नहीं वो आउटफ्लो हो गया। आउटफ्लो का मतलब जो मेरी जेब से गया हो सर, और इनफ्लो का मतलब जो मेरी जेब में आया हो। सर अगर मैं ये बोलूं कि क्योंकि मेरे पास कैश ही नहीं आया तो आउटफ्लो हो गया, कैसी बातें कर रहे हैं। अब बात समझिए, फाइव लाख करोड़ मेरे पास कैश नहीं आज आउटफ्लो हो गया। आप बैठे बैठे बोलो सर टेन लाख करोड़ नहीं आया आज आउटफ्लो हो गया। दोस्त एक्चुअली क्या है, ये सिर्फ और सिर्फ रट्टा है। और एग्जाम में होता क्या है मैं बताता हूं आपको ना। हम रट्टा मार के जाते हैं कि करंट असेट अगर इंक्रीज होगी तो माइनस, डिक्रीज होगी तो प्लस। और मान लो एक मिनट के लिए सर कुछ कंफ्यूजन होगी, ये तो पता है कि प्लस या माइनस एक होगा, लेकिन होगा क्या, फिर हम पता क्या करेंगे, एक बार याद आ जाए बस, नहीं याद आ रहा, फिर अगले वाले को ऐसे पेन मारेंगे, भाई भाई क्या है ये बता कि अगर डेटर इंक्रीज है प्लस होगा माइनस होगा, वो जो बोल देगा वो हमें अवतार दिखाई देगा कि भाई इसी को पता बस ना, और एग्जाम में सर गलती हो जाती है। तो सर फिर इसे हम क्या माने, प्लस करें माइनस करें? देखिए दोस्त थोड़ा वेट करते हैं इसके लिए ना, पहले चलते डायरेक्ट मेथड में। देखिए डायरेक्ट मेथड में हम क्या करेंगे सर, अकाउंट बनाएंगे। हम डेटर जब अकाउंट बनाएंगे, ट्रेड रिसीवेबल अकाउंट बनाएंगे, तो ओपनिंग बैलेंस कितने से सर, अपना ओपनिंग बैलेंस है 8000 से, ठीक है, और क्लोजिंग बैलेंस सर 12,000 से। सेल कितनी सर अपना 1 लाख, कलेक्शन कितना हो गया सर 96,000, 1 लाख 8,000, 1 लाख 8,000, ठीक जी सर। तो सर यहाँ पे जो सेल है सर ये नहीं आके कलेक्शन आएगा, बिल्कुल ठीक है सर, क्योंकि डायरेक्ट मेथड में हम क्या करेंगे सर, जो भी ऑपरेटिंग एक्टिविटी से इनफ्लो और आउटफ्लो सर उसी को लिखेंगे, ठीक जी सर। कलेक्शन कितने से आया सर यहाँ पे 96,000 से, ठीक जी सर, 96,000 माइनस 88,000 सर ये अपना आ गया वो, अ, आपका 8,000 का cash flow from operating activity, ठीक जी सर। अब इनडायरेक्ट मेथड में सर मेरे पास सेल अवेलेबल नहीं होती, या होती भी है तो कोई बात नहीं, हम क्या बोलेंगे, देखिए ये जो प्रॉफिट है ये किससे आया है सर, ये प्रॉफिट आया अपना ऑपरेटिंग और कैश एक्टिविटी से। तो what we assume, we assume कि जो भी मेरे पी एंड एल के अंदर आया होगा ना वो सब कैश में है और ऑपरेटिंग है। अगर नॉन कैश या नॉन ऑपरेटिंग होगा तो क्या करना पड़ेगा, एडजस्ट करना पड़ेगा। अब बात सुनिए सर, जो मेरा प्रॉफिट है इसमें इंपैक्ट किसका आया है सर, इसमें इंपैक्ट आया सेल का। अच्छा, what I assume कि सर ये जो प्रॉफिट है इसमें 1 लाख ऑफ सेल का कलेक्शन है, क्योंकि सेल तो ऑपरेटिंग है, नॉन ऑपरेटिंग तो मैं बोल नहीं सकता। लेकिन सर अगर इसमें 1 लाख का ही कलेक्शन होता तो क्या इसमें कोई चेंज होता? नहीं सर, इसमें कोई चेंज नहीं होता। अगर डेटर में मूवमेंट है it means क्या है कि सर जो कलेक्शन है वो सेल के कंपैरिजन में अलग अमाउंट का है, ठीक जी सर। अब सुनिए, अगर डेटर डिक्रीज हुआ है इसका मतलब क्या है कि मेरे पास जो कैश आया इन कंपैरिजन टू सेल ज्यादा आया है, जबकि मेरे पास सर जो पी एंड एल है उसमें सिर्फ सेल का इंपैक्ट आया, तो मेरे को क्या करना पड़ेगा, ऐड करना पड़ेगा, ठीक जी सर। अगर सर डेटर बढ़ गया इसका मतलब क्या है कि मेरे पास जो कलेक्शन आया ना वो सेल के कंपैरिजन में कम आया, जबकि इसमें इंपैक्ट सर मैंने किसका ले लिया, सेल का ले लिया, तो मेरे को क्या करना पड़ेगा सर, क्योंकि सर सेल के कंपैरिजन में कलेक्शन कम आया इसलिए मैं यहाँ पे क्या करूंगा सर, इसे माइनस कर दूंगा, इंक्रीज इन डेटर। सर मैं इसलिए माइनस नहीं कर रहा कि ये आउटफ्लो है, प्लीज ध्यान से बात सुनना, क्योंकि सर इनडायरेक्ट मेथड में तो इनफ्लो आउटफ्लो आता ही नहीं, हमें तो एडजस्टमेंट करना पड़ता है, हैं? हाँ अच्छा, डेप्रिसिएशन क्या इनफ्लो है, कैश का इनफ्लो आ गया, डेप्रिसिएशन ऐड कर दिया, नहीं सर, फिर क्यों ऐड किया सर, इसलिए ऐड किया क्योंकि ये जो प्रॉफिट है ना ये ऑपरेटिंग और कैश एक्टिविटी से है, इसके अंदर नॉन ऑपरेटिंग और नॉन कैश एक्टिविटी एडजस्ट करनी पड़ेगी, क्योंकि सर ये नॉन कैश इसलिए इसके अंदर इफेक्ट ले लिया इसका, ठीक। फिर से बात सुनिए, जो डेटर में इंक्रीज है इसे माइनस क्यों किया? क्योंकि सर यहाँ पे इंपैक्ट सेल का आया था। अगर सेल के बराबर कलेक्शन होता तो डेटर में कोई मूवमेंट ही नहीं होती, ज्यादा होता तो डेटर कम हो जाता, मैं ऐड कर देता। क्योंकि सर यहाँ पे इंपैक्ट सेल का आया है जबकि मेरा कलेक्शन कम हुआ, तो मेरे को क्या करना पड़ेगा सर, सेल का इंपैक्ट लिया है, कलेक्शन कम हुआ तो सर उस इंपैक्ट को रिवर्स करना पड़ेगा। तो सर यहाँ पे कोई आउटफ्लो नहीं, ये रिवर्सल इंपैक्ट है। बड़ी अजीब सी बात है सर, जब ये बोलते हैं ना आउटफ्लो हो गया डेटर, डेटर का आउटफ्लो कैसे हो गया? अगर आपको कोई ऐसे बोले ना इंक्रीज इन डेटर 4000 आउटफ्लो हो गया क्योंकि अपने पास कैश नहीं, आप बोल देना सर 10 लाख करोड़ का आउटफ्लो हो गया, कैसे सर आया ही नहीं। बात समझ आई बेटा? प्लीज मेरी बात को ध्यान से सुनना। अच्छा सर तो हम हर चीज को ऐसे देखेंगे? हाँ आपको हर चीज ऐसे ही देखनी है। चलिए अब मैं आपको एडजस्टमेंट करा रहा हूँ, आपको कॉन्सेप्ट समझ में आ गया। ये क्रेडिटर 3000 से सर कम होके मान लो 1000 हो गया है। बताइए इंपैक्ट किसका आया होगा सर? परचेज का। जितनी परचेज उतना उतनी पेमेंट, कोई इंपैक्ट नहीं सर। जितनी परचेज पेमेंट ज्यादा, सर क्रेडिटर कम हो गया। हमने यहाँ पे इंपैक्ट किसका लिया? परचेज का, लेकिन हमने सर पेमेंट ज्यादा की तो क्या करेंगे, माइनस कर देंगे, ठीक जी सर। सर अब बताओ इसमें तो कैश का फ्लो है ही नहीं, स्टॉक 14,000 और 16,000। अब बताओ मास्टर सुनिए, अगर स्टॉक बढ़ा है इसका मतलब क्या है? अगर सर स्टॉक बढ़ा है इसका मतलब है प्रॉफिट बढ़ गया बट कैश नहीं बढ़ा, कर दो माइनस। सर हमें क्या करना चाहिए? देखिए दोस्त, टिल your exam जब आप CASH FLOW STATEMENT की प्रैक्टिस करते हैं ना तो आपने सर इसी कॉन्सेप्ट के हिसाब से चलना चाहिए, ठीक जी सर। हाँ एग्जाम में सर आप कॉन्सेप्चुअली चलिए, लेकिन अगर मान लो क्वेश्चन लेंथ आ रहा है और आपको शॉर्टकट अच्छे से पता है तो आप शॉर्टकट भी अप्लाई कर सकते हैं, मैं उसके लिए बिल्कुल मना नहीं कर रहा। लेकिन सर जब आप पढ़ाई कर रहे हो ना, आपको चीज़ों का कॉन्सेप्चुअली पता होना चाहिए। मास्टर मैंने कहा हाँ जी, प्रीपेड एक्सपेंसेस बताओ। लो जी 6000 से बढ़ के मान लो 7000 के हो गए। अब सर जो हमने एक्सपेंडिचर चार्ज किया है, अगर मैं उतनी पेमेंट करता था अमाउंट बराबर आता। सर मैंने पेमेंट ज्यादा की होगी तभी तो अमाउंट बढ़ गया। और यहाँ पे इंपैक्ट किसका आया होगा सर? जो मैंने खर्चा किया है, जैसे मान लो सर 18,000 का इंपैक्ट आया है यहाँ पे, लेकिन रियल में आप देखोगे तो 18,000 की पेमेंट होती तो सर ये 6,000 आता, सर पेमेंट ज्यादा होगी तो 1,000 क्या करेंगे, माइनस करते हैं। सर आउटस्टैंडिंग एक्सपेंसेस बढ़ गए, 5,000 से बढ़ के 6,500 हो गए। अब बताओ सर अगर आउटस्टैंडिंग एक्सपेंसेस बढ़े हैं इसका मतलब क्या है सर? जो मैंने पेमेंट कम की है, अगर मैं उतनी पेमेंट करता था बराबर आता, पेमेंट ज्यादा करता था कम हो जाता। सर मैंने पेमेंट कम की, क्योंकि मैंने पेमेंट कम की मेरे पास कैश ज्यादा होगा सर, इसलिए मैं क्या करूंगा सर इसको ऐड कर दूंगा। चलें आगे जी सर, आपने सर ऐसे कॉन्सेप्चुअली चलना, ठीक। चलिए ये क्वेश्चन एक बच्चा सा क्वेश्चन है, जब एक बड़ा कंप्लीट क्वेश्चन आएगा तो मैं आपको प्रोसीजर भी बताऊंगा कि आपको क्वेश्चन सर कैसे हैंडल करना, सो that हमसे गलती ना हो। जैसे मैंने ना फाइनल अकाउंट के चैप्टर में आपको बताया था कि आपने ये प्रोसीजर फॉलो करना, और कई बच्चों का उसके बाद मेरे पास ना व्हाट्सएप आया कि सर बहुत बढ़िया से आपने प्रोसीजर बता दिया, उसके बाद हमसे गलती ही नहीं हो रही। सेम सर मैं आपको CASH FLOW STATEMENT में भी बताऊंगा कि आपको प्रोसीजर क्या फॉलो करना है जब आप क्वेश्चन सोल्व करेंगे, ठीक। चलिए सर एक बात और बता दो, वो जो डिविडेंड पेड कभी ऐड होता है कभी नहीं होता, सही वक्त आने पर उसको बताएंगे, टेंशन क्यों ले रहे हो आप। You are required to show the related item in the CASH FLOW STATEMENT. देखिए सर सबसे पहले हम लोग क्या करेंगे सर, क्वेश्चन पे चलेंगे रिजर्व एंड सरप्लस पे। सर प्रॉफिट कितने से इंक्रीज हो गया सर, फोर्टी थाउजेंड से। फोर्टी थाउजेंड सर अपना आएगा ऑपरेटिंग एक्टिविटी में। क्या मान के चलेंगे ये जो प्रॉफिट है ये किससे है सर, ये ऑपरेटिंग एक्टिविटी से है, ठीक है। और सर ये जितनी भी एक्टिविटी सर ये कैश एक्टिविटी है, इसलिए हम क्या करेंगे सर इसके अंदर नॉन ऑपरेटिंग और नॉन कैश एक्टिविटी एडजस्ट कर देंगे, ठीक। चले हाँ जी सर आइए अब चलते हैं सर असेट साइड में। Intangible asset two lakh five thousand से कम होके वन एट्टी होगी, टू लाख फाइव थाउजेंड से कम होगी सर वन एट्टी होगी। ट्वेंटी फाइव थाउजेंड के हमने गुडविल राइट ऑफ कर दिया। अगर हमने गुडविल राइट ऑफ कर दिया तो क्या कोई कैश का आउटफ्लो हुआ होगा? नहीं सर, लेकिन प्रॉफिट कम हो गया होगा तो हम क्या करेंगे सर, एड बैक कर देंगे। चलिए शेयर कैपिटल सर कोई मूवमेंट नहीं है। Long term borrowing note number three, note two हो गया है, नोट वन हो गया है, note number three sir ten percent debenture five lakh से बढ़ के सेवन फिफ्टी का हो गया, तो टू फिफ्टी का सर क्या है सर, कैश का इनफ्लो है। कौन सी एक्टिविटी सर, फाइनेंसिंग एक्टिविटी, ठीक जी सर। आइए अब यहाँ पे अगर आप देखेंगे सर तो ये डिबेंचर हमने कब इशू किए हैं सर, टू फिफ्टी के नहीं बता रखा क्वेश्चन है, तो हम ईयर के स्टार्टिंग में मानेंगे तो सर सेवेंटी फाइव थाउजेंड इंटरेस्ट आ जाएगा और ईयर के एंड में मानेंगे तो फिफ्टी थाउजेंड इंटरेस्ट आ जाएगा, ठीक जी सर। मान के चलते कि सर हमने क्या किया, ईयर के फर्स्ट डे पे इशू कर दिया तो सेवेंटी फाइव थाउजेंड इंटरेस्ट आ गया जी सर। अब सर फाइव थाउजेंड इंटरेस्ट अनपेड है, इसका मतलब क्या है सर, हम अनपेड इंटरेस्ट का लेजर बना लेते हैं, ओपनिंग बैलेंस, क्लोजिंग बैलेंस, आपका accrue expenditure, payment, sir financing activity में आउटफ्लो, और सर ये आपका पी एंड एल अकाउंट में चार्ज हुआ होगा, इसने मेरा प्रॉफिट कम कर दिया होगा, ये नॉन ऑपरेटिंग एक्टिविटी, तो सर मैं क्या करूंगा इसे एड बैक कर दूंगा। ये देखिए दोस्त, और फाइनेंसिंग में आपने क्या किया, इंटरेस्ट पे कर दिया। चले आगे जी सर, चलिए आगे बढ़ते हैं। From the following information calculate cash flow from operating activity. Sir अगर आपको ना कैश अकाउंट दे रखा तो सारी ट्रांजैक्शन है सर कौन सी आपकी सर कैश की ही ट्रांजैक्शन है, तो यहाँ पे सर डायरेक्ट मेथड ही लगेगा। और मैं आपको बता दूं सर ये रिसिप्ट होगी और ये पेमेंट होगी, तो ये इनफ्लो या आउटफ्लो, ठीक। सिर्फ हमें क्या करना सर यहाँ पे एक्टिविटी को आइडेंटिफाई करना है कि ऑपरेटिंग एक्टिविटी है, इन्वेस्टिंग एक्टिविटी या फाइनेंसिंग एक्टिविटी। आइए sir balance BD, opening cash and cash equivalent, cash sale sir operating activity, trade receivable sir operating activity, inflow sir ये ठीक, trade commission sir operating activity, sale of investment sir आपका investing activity, loan from bank, bank से सर आपने लोन लिया financing activity, interest and dividend receive हुआ सर इन्वेस्टिंग एक्टिविटी, ठीक जी सर। चलिए अच्छा इसने सर ऑपरेटिंग मांग रखी, कोई बात नहीं, हमने तो बाकी भी बता दिया। Sir cash purchase operating, trade payable operating, office and selling expenditure sir operating, income tax sir आपका operating, investment investing, repayment of loan sir financing, interest on loan sir आपका फाइनेंसिंग, ठीक जी सर। चलिए आगे बढ़ते हैं, इलस्ट्रेशन नंबर फोर पढ़ेंगे।
एक काम और करेंगे आप ना, हर इलस्ट्रेशन या क्वेश्चन से पहले ना एक बार ना क्वेश्चन पढ़ने का टाइम ले लेंगे, ठीक, मतलब वीडियो को पॉज करके क्वेश्चन पढ़ेंगे। मैं सर फाइव टू टेन सेकंड के लिए रुक जाया करूंगा ताकि आप एक बार वीडियो को पॉज करके क्वेश्चन पढ़ लें, फिर हम मिलकर क्वेश्चन पढ़ेंगे, क्योंकि पढ़ेगा क्वेश्चन तभी बढ़ेगा क्वेश्चन। चलिए पढ़ेंगे illustration number four. The following summary cash account has been extracted from the company accounting record. Balance at bank opening cash आ गया sir, received from customer sir operating activity, issue of share sir financing activity, sale of fixed sir आपका इन्वेस्टिंग एक्टिविटी, आपका received from customer sir operating, आपका proceeds from sale of fixed sir one twenty eight से था ना जी सर, इन्वेस्टिंग, और इशू ऑफ शेयर सर आपका financing. Payment to supplier sir आपका operating, payment for property plant and equipment sir investing, payment for overhead sir आपका operating, wages and salary sir आपका ऑपरेटिंग, टैक्सेशन सर आपका ऑपरेटिंग, डिविडेंड सर आपका financing, repayment of bank loan sir आपका financing, payment to supplier paid to employ आपका overhead, income tax paid sir ये आपका आ गया purchase of fix asset, bank loan repaid और डिविडेंड पेड। ठीक, चलें जी सर, चलिए, क्योंकि ये भी कैश बुक का क्वेश्चन था ना जी सर, तो डायरेक्ट मेथड ही लगेगा। इलस्ट्रेशन नंबर फाइव पढ़ेंगे, देखिए क्या लिखता है। Prepare cash flow statement of Messrs MNT Limited for the year ended thirty first March X one with the help of the following information. Company sold goods for cash only, ठीक है। GP was thirty percent for the year, GP amounted to sir आपका थ्री एट टू फाइव हंड्रेड है, तो three eight two five hundred divide by thirty percent sir twelve lakh seventy five thousand sir क्या आ जाएगा आपका सर कैश सेल आ गई, operating activity. Opening inventory was lesser than closing inventory sir direct method में इसका कोई रोल नहीं है। वेजेस पेड सर आपका ऑपरेटिंग आ गया। Office and selling expenses paid during the year sir आपका ऑपरेटिंग आ गया। डिविडेंड पेड सर आपका फाइनेंसिंग आ गया, dividend paid sir financing. Bank loan repaid during the year two lakh fifteen thousand included interest sir, sir दोनों फाइनेंसिंग एक्टिविटी है, अलग अलग दिखाएंगे तो ज़्यादा बेटर रहेगा। Trade payable sir thirty first March को एक्सीड था बैलेंस ऑन आपका जो ओपनिंग था, ठीक है। तो सर हम परचेज की इन्फॉर्मेशन निकाल लेंगे आपका इन्वेंट्री के बेस पे और फिर amount pay to trade payable निकाल लेंगे, लेकिन इसने sir direct amount pay to trade payable दे दिया तो सर हमें कुछ भी लेजर नहीं बनाना है यहाँ पे। Tax pay during the year sir sixty five thousand है, प्रोविजन सर इरेलीवेंट है क्योंकि डायरेक्ट मेथड है। एक बड़ा क्वेश्चन आएगा ना, जो बातें मैंने आपको बताई सारी बातें सर मैं आपको अप्लाई करके दिखाऊंगा, ठीक। Investment of seven lakh sold during the year at a profit of twenty thousand. Sir आपने क्या किया, सेवन लाख इन्वेस्टमेंट को ट्वेंटी थाउजेंड के प्रॉफिट में बेच दिया, तो सेवन ट्वेंटी आ जाएगा सर सेल प्रोसीड्स।
Depreciation on fixed asset amount to 85,000, sir कोई ट्रीटमेंट नहीं। प्लांट एंड मशीनरी सर आपने परचेज किए 250 की, सर आउटफ्लो आ जाएगा। Sir opening cash and cash equivalent आ गया, ये क्लोजिंग आ गया। ये देखिए सर सारी चीज़ें यहाँ पे अपनी टिक होगी, ये बाकी बैलेंस आ रहे हैं। चलें जी सर आइए सर, बहुत बढ़िया क्वेश्चन मिल गया क्योंकि ये अपने आप में कंप्लीट क्वेश्चन है और इसमें सर मैं आपको बहुत सारे लेजर बनवाऊंगा, बहुत सारी बातें भी बताऊंगा, ठीक जी सर। मैंने आपको बताया था कि सर मेन सर अपने लेजर होते हैं, एडजस्टमेंट होती है, तो सारी बातें सर बताने का मौका है। आप एक काम करेंगे सर, पढ़ेंगे जल्दी से इलस्ट्रेशन नंबर 6। आइए सर, अगर कंप्लीट एक अच्छा सा क्वेश्चन है तो हमें उसे कैसे हैंडल करना चाहिए वो भी मैं आपके साथ डिस्कस करूंगा, ठीक जी सर। सबसे पहले एक बार क्वेश्चन पढ़ते हैं sir. Rayan Limited provide you the following information at year end March X one. Sale, cost of goods sold आ गया, ऑपरेटिंग एक्सपेंसेस आ गया, इंक्लूडिंग डेप्रिसिएशन एक्सपेंसेस, ठीक है, अदर इनकम ऑब्लिक एक्सपेंसेस आ गया, interest expenses paid, interest income received, gain on sale of investment, loss on sale of plant, ठीक है, इनकम टैक्स आ गया। अब सर अगर पी एंड एल में इनकम टैक्स है तो सर ये प्रोविजन होता है, ये पेड नहीं होता सर। हाँ वो अलग बात है कि सर प्रोविजन और पेड इक्विवेलेंट अमाउंट का हो सकता है, लेकिन सर कॉन्सेप्चुअली सर अगर पी एंड एल में कोई भी आइटम आई है सर वो तो वो आपका एक्रू खर्चा, ठीक, या एक्रू इनकम है। प्लांट आ गया, लेस एक्यूमुलेट डेप्रिसिएशन आ गया, ठीक जी sir. Investment, long term, inventory, trade receivable, cash, prepaid expenses, share capital, reserve and surplus, bond, trade payable, outstanding liability, income tax payable, ठीक जी sir. Analysis of selected account and transaction during the year X zero X one. Sir ये आपका एनालिसिस आ गया ट्रांजैक्शनों का। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे सर, जो भी एडजस्टमेंट है सर उसे रेलिवेंट आइटम के साथ लिखेंगे। Purchase investment for 78,000 sir investment के साथ लिखेंगे। Sold investment for 1,02,000, these investment cost sir 90,000 है। Purchase plant asset for 120, sorry, sold plant asset that cost 10,000 with accumulated depreciation sir 2,000 for 5,000. Issued 1 lakh of the bond at face value in exchange for plant asset on 31st March X1. Sir आपका ईयर एंड पे बॉन्ड इशू कर दिए और प्लांट के बदले में। Repaid 50,000 of the bond at face value at maturity. Issued 15,000 share of rupees 10 each.
Share capital, paid cash dividend of eight thousand. Sir dividend की कोई इन्फॉर्मेशन दे नहीं रखी तो इसको हम सबसे लास्ट में देखेंगे, ठीक जी सर। सर अगर अपने सामने क्वेश्चन आता तो हमें सर क्वेश्चन कैसे स्टार्ट करना चाहिए? मैं एक मिनट के लिए मान रहा हूँ कि इस क्वेश्चन में पी एंड एल नहीं दे रखा, ठीक, अपने पास सर डायरेक्ट बैलेंस शीट का क्वेश्चन है। अब अगर सर डायरेक्ट बैलेंस शीट का क्वेश्चन है तो क्या डायरेक्ट मेथड लग सकता है? सर पॉसिबल ही नहीं है, क्योंकि सर डायरेक्ट मेथड के लिए हमें क्या चाहिएगा? सर डायरेक्ट मेथड के लिए हमें कलेक्शन चाहिएगा ऑपरेटिंग एक्टिविटीज से, वो पॉसिबल ही नहीं सर। तो हम क्या करेंगे सर, इनडायरेक्ट मेथड लगाएंगे, ठीक जी सर। सर क्वेश्चन है सर यहाँ पे क्या क्या रखा है आपने, इनडायरेक्ट मेथड के अकॉर्डिंग कैश फ्लो बनाना। हालांकि इस क्वेश्चन में डायरेक्ट मेथड भी लग सकता है क्योंकि सर यहाँ पे पी एंड एल भी दे रखा है, ठीक जी सर। लेकिन मैं मान के चल रहा हूँ अगर पी एंड एल नहीं होता तो क्या होता, ठीक जी सर। सर हमें सबसे पहले क्वेश्चन कैसे स्टार्ट करना चाहिए? सर सबसे पहले हम लोग क्या करेंगे सर, क्वेश्चन हम पढ़ेंगे, एडजस्टमेंट को सर टिक करेंगे, ठीक जी सर। अब बच्चा सर यहाँ पे क्या गलती करता है, पहले वो ऑपरेटिंग एक्टिविटी को कंप्लीट करता है तो वो हर आइटम सर ऑपरेटिंग के एंगल से देखता है, फिर वो इन्वेस्टिंग एक्टिविटी को कंप्लीट करता है, फिर वो फाइनेंसिंग एक्टिविटी को कंप्लीट करता है। सर क्वेश्चन को कई बार पढ़ा जाता है। और इतना ही नहीं सर, सर एक ही ट्रांजैक्शन के ट्रीटमेंट करने के लिए सर, जैसे आपका ऑपरेटिंग है, इन्वेस्टिंग है या फाइनेंसिंग है सर, उसका अगर एक ही आइटम का सर कई जगह इंपैक्ट है तो सर उस आइटम को बार बार पढ़ा जाता है। और सर ऐसा भी हो सकता है कि सर जब आप क्वेश्चन बार बार पढ़ रहे हो तो कोई आइटम सर दो बार लिखी जाए, कोई आइटम मिस हो जाए, ठीक। हमें सबसे पहले सर क्या करना चाहिए सर, एक प्रोसीजर फॉलो करना चाहिए। पहला प्रोसीजर क्या रहेगा, मतलब पहला स्टेप क्या रहेगा सर, हम पहले फॉर्मेट बनाएंगे, operating activity, investing activity, financing activity, एक इनर कॉलम एक आउटर कॉलम, ठीक जी सर। उसके बाद हम लोग क्या करेंगे सर, सर सबसे पहले उठाएंगे सर पी एंड एल को और रिजर्व एंड सरप्लस को, ठीक जी सर। सर यहाँ पे अगर आप देखेंगे तो ये ओपनिंग है और ये क्लोजिंग है। सर ओपनिंग प्रॉफिट मेरा रिजर्व एंड सरप्लस में वन थर्टी टू का था, क्लोजिंग सर वन फोर्टी का है, तो एट थाउजेंड से हम क्या करेंगे सर, प्रॉफिट लिखेंगे। सबसे पहला स्टेप ये रहेगा सर अपना, सर एट थाउजेंड का हम क्या करेंगे सर, प्रॉफिट लिखेंगे। यहाँ सर आ जाएगा अपना profit for the year. Sir यहाँ पे तो प्रॉफिट कुछ और दे रखा है बेटा, मैं उसको क्रॉस टैली कराऊंगा और फिर आपको बताऊंगा ना कि डिविडेंड कभी हम ऐड करते हैं, कभी ऐड नहीं करते, कभी प्रोविजन फॉर टैक्स ऐड करते, कभी ऐड नहीं करते, वो कॉन्सेप्ट भी बताऊंगा, ठीक जी sir. Profit for the year as per balance sheet eight thousand. Sir ये मेरा सबसे पहला स्टेप रहेगा, ठीक जी सर। मतलब पहले स्टेप में मैं क्या करूँगा, फॉर्मेट बनाऊंगा। सेकंड स्टेप रहेगा सर मैं प्रॉफिट लिखूंगा, ठीक। थर्ड स्टेप में मैं क्या करूँगा सर, असेट साइड से लग जाऊंगा और जो भी सर रिस्पेक्टिव आइटम होगी उसमें सर इनफ्लो आउटफ्लो आइडेंटिफाई करूंगा, या फिर सर अगर इनडायरेक्ट मेथड में कोई एडजस्टमेंट होनी है सर उसे आइडेंटिफाई करूंगा, ठीक जी सर। और अगर सर एडजस्टमेंट दे रखी तो मैं लेजर अकाउंट बनाऊंगा, ठीक जी सर। सर जब भी मैं लेजर अकाउंट बनाऊंगा तो मेरा ना फोकस सिर्फ किस पे रहेगा सर, बैंक पे रहेगा डायरेक्ट मेथड के अंदर, और इनडायरेक्ट मेथड के अंदर सर बैंक और पी एंड एल पे रहेगा कि अगर कोई भी transaction sir P and L में गई है तो फिर वो देखनी पड़ेगी कि नॉन ऑपरेटिंग या नॉन कैश है, तो उसे हमें क्या करना पड़ेगा, एडजस्ट करना पड़ेगा, ठीक जी सर। चलिए तो मैंने प्रॉफिट लिख दिया। अब चलते हैं सर असेट साइड पे। सबसे पहले सर प्लांट आ गया, इक्विपमेंट डेप्रिसिएशन आ गया, ठीक जी सर।
सर देखिए fix asset, property, plant and equipment को मेंटेन करने के दो मेथड होते हैं। एक मेथड का नाम है सर ग्रोस ब्लॉक मेथड, एक मेथड का नाम है नेट ब्लॉक मेथड। ठीक जी sir. Sir gross block method के अंदर हम लोग क्या करते हैं सर, असेट को ना कॉस्ट पे दिखाते हैं। किस पे दिखाते हैं सर असेट को? सर कॉस्ट पे दिखाते हैं। और डेप्रिसिएशन के लिए सर हम क्या करते हैं, एक्यूमुलेटेड डेप्रिसिएशन अकाउंट ओपन करते हैं। ठीक जी सर। सर डेप्रिसिएशन तो एक्यूमुलेटेड डेप्रिसिएशन आ जाता है। ठीक जी सर। सर सबसे पहले सर फिक्स असेट की अगर बात करें तो हमें आइडेंटिफाई करना होता है कि ग्रोस ब्लॉक है नेट ब्लॉक है। सर ग्रोस ब्लॉक में हम क्या करते हैं, असेट को कॉस्ट पे दिखाते हैं और डेप्रिसिएशन सर एक्यूमुलेटेड डेप्रिसिएशन के अंदर लेके जाते हैं। ठीक जी सर। सर नेट ब्लॉक में हम क्या करते हैं, जो डेप्रिसिएशन है असेट के अगेंस्ट चार्ज कर लेते हैं। सर सबसे पहले हम क्या करेंगे, आइडेंटिफाई करेंगे कि ग्रोस ब्लॉक है नेट ब्लॉक है। सर अगर एक्यूमुलेटेड डेप्रिसिएशन का ओपनिंग और क्लोजिंग दोनों बैलेंस दे रखे हैं, अगर एक्यूमुलेटेड डेप्रिसिएशन के ओपनिंग और क्लोजिंग दोनों बैलेंस दे रखे हैं, इसका मतलब सर क्या है, ग्रोस ब्लॉक है। ठीक जी सर। सर यहाँ पे तो नेट ब्लॉक भी है। देखिए दोस्त, अगर क्वेश्चन में ग्रोस ब्लॉक की इन्फॉर्मेशन है तो हमें क्या करना है सर, ग्रोस ब्लॉक के हिसाब से लेजर बनाना है, क्योंकि सर उसने जो अकाउंटिंग एंट्री पास की होगी ग्रोस ब्लॉक के हिसाब से पास की होगी। जहां पे सर ग्रोस ब्लॉक की इन्फॉर्मेशन है सर नेट ब्लॉक तो वहां पे निकल ही जाएगा, क्योंकि कॉस्ट माइनस एक्यूमुलेटेड डेप्रिसिएशन। ठीक, तो सर अगर मान लो यहाँ पे इस क्वेश्चन में सर प्लांट में डायरेक्ट ये इन्फॉर्मेशन दे रखी होती है सिक्स ट्वेल्व और फोर थर्टी सेवन की, तो सर फिर ये आपका नेट ब्लॉक होता है, हम उसके हिसाब से लेजर बनाते हैं। क्योंकि सर ये ग्रोस ब्लॉक है तो हम लोग क्या करें सर, ग्रोस ब्लॉक के हिसाब से लेजर बनाएंगे। ठीक, क्या कोई एडजस्टमेंट दे रखी सर, बड़ी सारी एडजस्टमेंट दे रखी। आइए शुरू करते हैं लेजर बनाना। तो वर्किंग नोट नंबर वन बनेगा सर अपना प्लांट अकाउंट। प्लांट अकाउंट में sir opening balance sir five lakh five thousand से, क्लोजिंग बैलेंस सर सेवन लाख फिफ्टीन थाउजेंड से। अच्छा, accumulated depreciation account sir opening balance है सिक्सटी एट थाउजेंड से और क्लोजिंग बैलेंस सर वन लाख थ्री थाउजेंड से। चलें जी सर, आइए adjustment number three four five, third adjustment sir purchase किया प्लांट असेट वन ट्वेंटी से, तो टू बैंक आ जाएगा सर वन ट्वेंटी। फोर्थ एडजस्टमेंट सर, हमने प्लांट असेट जिसकी कॉस्ट टेन थाउजेंड थी, डेप्रिसिएशन सर आपका टू थाउजेंड था, उसे फाइव थाउजेंड में बेच दिया। देखिए दोस्त, जब हम असेट को बेचते हैं तो एक तो तरीका होता है कि डेप्रिसिएशन को हम प्लांट में एडजस्ट करें, फिर सर बैंक लिखें, फिर प्रॉफिट और लॉस कैलकुलेट करें, ठीक जी सर। एक तरीका और होता है, हम क्या करें sir, asset disposal account open करें। मैं हमेशा सर इस तरीके को अडॉप्ट करता हूँ। जैसे सर मान लो ये असेट की कॉस्ट है, ये बड़ी सारी अपने पास असेट पड़ी हुई, ठीक है जी सर। अच्छा ये सर इसके अगेंस्ट डेप्रिसिएशन चार्ज है। अब यहाँ पे वो ये कह रहा है कि सर अपने पास एक असेट है जिसकी कॉस्ट कितनी टेन थाउजेंड है और डेप्रिसिएशन कितना सर आपका टू थाउजेंड है, उसे हमने फाइव थाउजेंड में बेच दिया। सर अपना जैसे मान लो ये असेट हमने क्या किया सर, बेच दी। तो हम यहाँ पे क्या करेंगे सर, इसे पहले उठा के अलग करेंगे असेट डिस्पोजल के नाम से। तो सर यहाँ पे आएगा बाई असेट डिस्पोजल अकाउंट, कितने से, या पीपीई डिस्पोजल या machine disposal, fix asset disposal, plant disposal, ठीक जी सर, कितने से सर, टेन थाउजेंड से। और यहाँ पे आएगा सर अपना fixed asset disposal to plant account. इसके केस डेप्रिसिएशन कितना है सर, जब हमने असेट को उठाया होगा तो क्या करना पड़ेगा, डेप्रिसिएशन उठाना पड़ेगा। To fixed asset disposal two thousand by accumulated depreciation two thousand. कितने का बेच दिया प्लांट को सर, हमने प्लांट को बेच दिया आपका फाइव थाउजेंड का, तो बाई बैंक आएगा फाइव थाउजेंड से। अब देखिए सर ऑटोमेटिक सर यहाँ पे बैलेंस आ जाएगा थ्री थाउजेंड का सर लॉस ऑन सेल हो गया, P and L account loss on sale balancing figure, ठीक जी सर। आइए आगे बढ़ते हैं, और कोई इन्फॉर्मेशन दे रखी सर? बिल्कुल दे रखी। Adjustment number five, issued one lakh of the bond at face value in exchange for plant asset on thirty first March. तो सर आपने क्या किया, बॉन्ड इशू कर दिए वन लाख के। तो हम यहाँ पे क्या करेंगे सर, वर्किंग नोट नंबर फोर बन जाएगा बॉन्ड अकाउंट। अब यहाँ पे देखिए सर जो बॉन्ड है इसका बैलेंस कितना दे रखा है, ओपनिंग टू फोर्टी फाइव है, क्लोजिंग टू नाइन्टी फाइव, ठीक जी सर। सर वन लाख के बॉन्ड इशू किए प्लांट के अगेंस्ट और फिफ्टी थाउजेंड सर पे कर दिया। नेक्स्ट एडजस्टमेंट में repaid fifty thousand of the bond at the face value maturity, क्योंकि सर यहाँ पे देखिए आपका एडजस्टमेंट नंबर सिक्स भी लिखी हुई थी, ठीक जी सर। तो सर ये टू बैंक आ गया।
आइए अब लेजर क्लोज करते हैं, और कोई एडजस्टमेंट है नहीं सर। डेप्रिसिएशन हालांकि यहाँ पे पी एंड एल अकाउंट में दे रखा है, मैं अभी P and L account time being के लिए इग्नोर कर रहा हूँ, ठीक जी सर। टेन थाउजेंड प्लस आपका seven lakh five thousand, fifteen thousand, आपका सेवन ट्वेंटी फाइव आ गया, five lakh five thousand plus one twenty plus one lakh, sir seven twenty five आ गया। टैली जी सर। डेप्रीसिएशन में अगर आप देखेंगे सर तो one lakh five thousand thirty seven by P and L account depreciation आ गया, ठीक, बाई डेप्रिसिएशन ब्रैकेट में पी एंड एल लिखेंगे, ठीक। चले जी सर, यहाँ पे अगर आप देखेंगे तो थर्टी सेवन थाउजेंड का डेप्रिसिएशन भी दे रखा है, इसे मैं टिक कर देता हूँ। चले हाँ जी सर, ये भी टैली हो गया, ये भी टैली हो गया और ये भी टैली हो गया, three forty five, three forty five. अब हमें क्या करना सर, इन चारों लेजर में ना एक बैंक आइडेंटिफाई करना है, अगर डायरेक्ट मेथड है, अगर इनडायरेक्ट मेथड है तो एक बैंक आइडेंटिफाई करना और एक सर क्या आइडेंटिफाई करना, फिर पी एंड एल का रूट, ठीक जी सर। सर यहाँ पे देखिए आपका वन ट्वेंटी बैंक है और कहीं कोई भी बैंक या पी एंड एल नहीं है, तो वन ट्वेंटी सर आपका आउटफ्लो आ जाएगा इन्वेस्टिंग एक्टिविटी में। चले जी सर, हालांकि इस क्वेश्चन में सर सारी इन्फॉर्मेशन दे रखी, लेकिन कई बार ये चीज़ें बैलेंसिंग फिगर निकलती है, इसलिए मैंने लेजर बनवा दिया, ठीक। एक्यूमुलेटेड डेप्रिसिएशन में सर आपका depreciation P and L account से रूट हुआ होगा और हमने क्या माना होगा कि ये जो अपना एट थाउजेंड का प्रॉफिट है ये ऑपरेटिंग और कैश एक्टिविटी से नॉन कैश और नॉन ऑपरेटिंग इसके अंदर क्या करेंगे, एडजस्ट कर देंगे। थर्टी सेवन थाउजेंड से डेप्रिसिएशन। सर यहाँ पे ट्वेंटी थ्री थाउजेंड प्रॉफिट ले रखा, बेटा करेंगे ना इसके ऊपर चर्चा। आइए उसके बाद सर आपका फिक्स डिस्पोजल है सर, ये आपने असेट बेच दी, ये सर लॉस है, लॉस सर ऑपरेटिंग में ऐड कर देंगे और जो असेट बेची सर उसे इन्वेस्टिंग में दिखा देंगे। चलें जी सर। सर बॉन्ड को रिपे कर दिया सर, जो प्लांट इशू किया है, सॉरी प्लांट एक्वायर किया बॉन्ड इशू करके सर, वहाँ पे नॉन कैश है, ठीक, और ना ही कोई पी एंड एल से रूट है, तो सर हम क्या करेंगे, fifty thousand sir financing activity में आउटफ्लो दिखा देंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं। इसके बाद सर ये हो गया जी सर। सर देखिए हम एक लाइन ऑफ आइटम से लग रहे हैं, सिंपल तीन स्टेप फॉलो करने हैं। पहला स्टेप सर फॉर्मेट बनाएंगे, सेकंड स्टेप सर सबसे पहले प्रॉफिट और लॉस का बैलेंस लिखेंगे, third step sir asset side से लग जाएंगे, जो जो नेसेसरी आइटम आती रहेगी सर उसका ट्रीटमेंट करते चलेंगे, ठीक जी सर। इन्वेस्टमेंट की बात कर लेते हैं, आपका one lakh twenty seven thousand का ओपनिंग है, वन फिफ्टीन का क्लोजिंग है। पॉइंट नंबर वन और टू, इन्वेस्टमेंट परचेज की सेवेंटी एट थाउजेंड से, इन्वेस्टमेंट सर जिसकी कॉस्ट नाइन्टी थाउजेंड थी वन लाख टू थाउजेंड में बेच दिया, तो सर ट्वेल्व थाउजेंड का प्रॉफिट आ गया। ठीक जी सर, सर टू सेवनटीन, टू सेवनटीन, तो हम लोग क्या करेंगे सर, जो वन लाख टू थाउजेंड की इन्वेस्टमेंट बेची सर इसे इन्वेस्टिंग में दिखाएंगे, इन्वेस्टमेंट परचेज की सर इसे इन्वेस्टिंग में आउटफ्लो दिखाएंगे। ठीक जी सर, और जो profit on sale of investment हुआ सर उसे माइनस कर देंगे ऑपरेटिंग से। क्यों? क्योंकि सर जो ये प्रॉफिट है ये किससे, ऑपरेटिंग और कैश से सर, क्योंकि ये नॉन इन्वेस्ट, नॉन ऑपरेटिंग है, इन्वेस्टिंग एक्टिविटी से सर हमने क्या किया सर इसे माइनस कर दिया। चलें जी सर, इन्वेंट्री सर देखिए इन्वेंट्री में इंक्रीज हो गया, इसका मतलब क्या है सर, मेरा प्रॉफिट इंक्रीज हो गया होगा लेकिन कैश इंक्रीज नहीं हुआ होगा। सर क्या करेंगे, माइनस कर देंगे सर। उसके बाद आपका ट्रेड रिसीवेबल सर अपना डिक्रीज हो गया, इट मीन्स क्या है कि सर जितनी सेल थी उसके कंपैरिजन में कलेक्शन अपने पास ज़्यादा आ गया। सर हमने जो इंपैक्ट लिया है, किसका इंपैक्ट लिया सर, ऑपरेटिंग और आपका कैश एक्टिविटी मान के चल रहे हैं, तो नॉन कैश और नॉन ऑपरेटिंग क्या करेंगे, एडजस्ट कर देंगे। तो सर सेल का इंपैक्ट ले जाओ कि कलेक्शन सर ज़्यादा आया, तो हम लोग क्या करेंगे सर ऐड कर देंगे एट थाउजेंड को, डिक्रीज इन ट्रेड रिसीवेबल। ठीक जी sir. Sir cash opening closing दिखा देंगे फिफ्टीन थाउजेंड और आपका forty six thousand. Sir prepaid expenses decrease हो गया, इट मीन्स क्या है, इट मीन्स ये है कि जितना हमने खर्चा चार्ज किया है हमने कंपैरेटिवली पेमेंट कम की है। ठीक, तो हम क्या करेंगे सर इसे एड बैक कर देंगे। शेयर कैपिटल सर आपका एडजस्टमेंट नंबर सेवन है, यहाँ पे अगर आप देखें तो वन फिफ्टी का डिफरेंस है, और सर यहाँ पे एडजस्टमेंट नंबर सेवन ये होगी एडजस्टमेंट ये होगी सर फिफ्टीन थाउजेंड शेयर टेन के हिसाब से इशू किया तो वन फिफ्टी आपका फाइनेंसिंग एक्टिविटी में इनफ्लो आ जाएगा। चलें जी सर, लेजर की नीड नहीं क्योंकि सर जो डिफरेंस आ रहा वही एडजस्टमेंट में दे रखा है। रिजर्व एंड सरप्लस सर हो चुका है आपका, सर जो बॉन्ड है वो हो चुका है। ट्रेड पेबल सर देखिए ट्रेड पेबल इंक्रीज हो गया, इट मीन्स क्या कि सर जो हमने परचेज का खर्चा चार्ज किया था उसके कंपैरिजन में सर अगर पेमेंट बराबर होती तो सर ये बराबर होता, पेमेंट ज़्यादा होती तो सर ये डिक्रीज हो जाता। सर यहाँ पे पेमेंट कम की है तो सर हम क्या करेंगे सर एड बैक कर देंगे क्योंकि हमने परचेज का खर्चा सर ज़्यादा चार्ज कर रखा। ठीक जी sir, increase trade payable. Outstanding liability sir आपका इंक्रीज हो गया, इट मीन्स क्या सर हमने पेमेंट सर कम की है, सर क्या करेंगे एड बैक कर देंगे थ्री थाउजेंड से।
इसके बाद सर आपका इनकम टैक्स पेबल। देखिए कोई भी ऐसी एक्टिविटी जो ऑपरेटिंग है और कैश है बट वो पी एंड एल में नहीं आई, कैसा हो सकता है सर? अगर ऐसा हो गया तो हम क्या करें? तो सर हम उसे क्या करें, फिर उसका इफेक्ट ले लेंगे। सर अभी तक मैंने आपको बताया है कि कोई भी ऐसी एक्टिविटी जो नॉन ऑपरेटिंग और नॉन कैश है हम उसको एडजस्ट कर देंगे, क्योंकि सर हम ये एज्यूम कर रहे हैं कि ये जो प्रॉफिट है किससे, ऑपरेटिंग और कैश एक्टिविटी से, नॉन ऑपरेटिंग और नॉन कैश क्या करेंगे, एडजस्ट कर देंगे। लेकिन सर इसके रिवर्स चलते हैं, अगर कोई भी ऐसी एक्टिविटी जो ऑपरेटिंग और cash activity but P and L में नहीं आई तो हम उसका क्या करेंगे सर, इंपैक्ट ले लेंगे, ठीक जी सर। देखिए सर प्रोविजन फॉर टैक्स की अगर बात करें तो फाइव थाउजेंड का ओपनिंग बैलेंस है, थ्री थाउजेंड का क्लोजिंग बैलेंस है, और सर यहाँ पे जो प्रॉफिट में हमने इनकम टैक्स चार्ज किया सर वो सेवन थाउजेंड चार्ज किया है। अब ये सेवन थाउजेंड देखिए सर है तो ऑपरेटिंग एक्टिविटी बट क्या है सर ये, सर ये नॉन कैश है, इसलिए हम क्या करेंगे सर एड बैक कर देंगे, ठीक जी सर। सर यहाँ पे नाइन थाउजेंड का क्या आ जाएगा, टू बैंक आ जाएगा। अब सर ये जो नाइन थाउजेंड है ये है क्या, ऑपरेटिंग भी और कैश एक्टिविटी, बट इसका इंपैक्ट पी एंड एल में नहीं आया, तो सर इसे हम क्या करेंगे, माइनस कर देंगे, ठीक जी सर। तो seven thousand sir add back और नाइन थाउजेंड सर क्या करेंगे, माइनस कर देंगे, ठीक। चलें आगे, हाँ जी सर आइए आगे बढ़ते हैं। अब चलते हैं पी एंड एल पे। देखिए सेल का इंपैक्ट सर आपका डेटर के थ्रू आ चुका है, कॉस्ट ऑफ गुड्स सोल्ड का इंपैक्ट सर इसमें परचेज भी होगा, इसमें इंक्रीज डिक्रीज इन इन्वेंट्री भी होगी, ठीक जी सर। परचेज का इंपैक्ट सर क्रेडिटर के थ्रू आ चुका है और जो इंक्रीज और डिक्रीज इन इन्वेंट्री सर उसका इंपैक्ट सर आपका इन्वेंट्री के थ्रू आ चुका है, ठीक जी सर। ऑपरेटिंग एक्सपेंसेस अगर आप देखेंगे तो sir out of one forty seven thirty seven sir आपके डेप्रिसिएशन है, तो वन टेन सर आपका अदर देन डेप्रिसिएशन है। अब सर इसमें से ही प्रीपेड एक्सपेंसेस बने होंगे और इसमें सर क्या बने होंगे, आउटस्टैंडिंग एक्सपेंसेस बने होंगे। सर उनका इंपैक्ट हमने क्या किया, प्रीपेड और आउटस्टैंडिंग एक्सपेंसेस के थ्रू ले लिया, ठीक जी सर। चलिए सर ये बैलेंस है, कोई ट्रांजेक्शन नहीं। इंटरेस्ट एक्सपेंसेस पेड सर आइए इस पर डिस्कस करते हैं, बात सुनिए ध्यान से। सर अगर इंटरेस्ट का अमाउंट पी एंड एल में आया है, मैं इस कॉन्सेप्ट को सर थोड़ा डिटेल में बताऊंगा, ठीक। अगर इंटरेस्ट का अमाउंट सर आपका पी एंड एल में आया है, ठीक जी सर, तो सर क्या ये जो अमाउंट होगा ये एक्रू होगा या पेड होगा? सर इससे कोई फर्क नहीं पड़ेगा कि मैं इंटरेस्ट पेड लिख रहा हूँ, इंटरेस्ट एक्सपेंसेस लिख रहा हूँ पी एंड एल में। आप ये बताइए अगर जो इंटरेस्ट का अमाउंट पी एंड एल में आया वो एक्रूड होगा या पेड होगा? सर वो एक्रूड होगा, बिल्कुल ठीक है, वो एक्रू के हिसाब से आया होगा सर, पेड के हिसाब से नहीं आया होगा, बिल्कुल ठीक है, इरिस्पेक्टिव कि हमने पेड लिखा नहीं लिखा, ठीक जी सर। तो सर यहाँ पे जो ट्वेंटी थ्री थाउजेंड है ये कौन सी एक्टिविटी सर, ये फाइनेंसिंग एक्टिविटी, तो मैं क्या करूँगा सर इसे ऑपरेटिंग में ऐड कर दूंगा, ठीक जी सर, क्योंकि सर इसने क्या किया, ऑपरेटिंग प्रॉफिट कम कर दिया है, और मैं क्या मान के चल रहा हूँ कि सर ये जो मेरा प्रॉफिट है किससे, ऑपरेटिंग और कैश एक्टिविटी से, नॉन ऑपरेटिंग और नॉन कैश के अंदर क्या करेंगे, एडजस्ट कर देंगे, ठीक जी सर। चलिए अब सर क्योंकि जो इंटरेस्ट है ये कौन सी एक्टिविटी है सर, ये आपकी फाइनेंसिंग एक्टिविटी, तो मेरे को क्या करना पड़ेगा सर, इसे फाइनेंसिंग एक्टिविटी में माइनस करना पड़ेगा। और फाइनेंसिंग एक्टिविटी में मैं इसे कितना माइनस करूंगा, जितना पी एंड एल में आया, जितना रियल में पे हुआ है।
सर जितना रियल में पे हुआ है, क्योंकि sir P and L account में जो अमाउंट आया होगा सर वो आपका एक्रू बेस पे आया होगा, ठीक जी सर। लेकिन सर यहाँ पे अगर आप देखेंगे तो क्वेश्चन में सर लिखा नहीं कि कितना पे हुआ। सर सर मैंने कहा हाँ जी सर पेड लिखा, मैंने कहा कहाँ लिखा है सर, इंटरेस्ट एक्सपेंस पेड लिखा। बेटा यहाँ पे पेड का मतलब सर ये पेड मानेंगे नहीं, क्योंकि सर ये तो पी एंड एल में तो किसके बेस पे आया हुआ सर, एक्रूअल के बेस पे आया हुआ, ठीक जी सर। तो सर यहाँ पे हमें इंटरेस्ट पेड की इन्फॉर्मेशन नहीं दे रखी, तो हम क्या एज्यूम करेंगे कि ट्वेंटी थ्री थाउजेंड इंटरेस्ट पे कर दिया या हमने रियल में पे किया होगा, जल्दी बताइए। फिर से बोल देता हूँ, ऑपरेटिंग में सर इसे ऐड कर देंगे, ठीक है, क्योंकि सर ये आपका नॉन ऑपरेटिंग एक्टिविटी, ठीक जी सर। लेकिन सर फाइनेंसिंग में सर हम इसे माइनस करेंगे उतने अमाउंट से जितना अमाउंट हमने पे किया होगा, ठीक जी सर। अब हमने कितना अमाउंट पे किया सर, क्या हम सर ये जो ट्वेंटी थ्री थाउजेंड है जो हमने अमाउंट पे किया है, ठीक जी सर, क्या ट्वेंटी थ्री थाउजेंड पे किया, अलग पे किया सर, कुछ दिन रखा तो हम एज्यूम कर लेंगे। मैं आपको बता दूं रियल में हमने सर ट्वेंटी थ्री थाउजेंड पे किया सर, कैसे लिखा तो है नहीं कहीं पर भी। देखिए दोस्त, अगर जितना खर्चा पी एंड एल में आया है, पेड का अमाउंट अलग होगा, कम या ज्यादा होगा, तो सर एक्रू और पेड में अगर डिफरेंस होगा तो सर बैलेंस शीट में आ जाएगा फिर वो ना। अगर आप देखें तो सर इंटरेस्ट के नाम से बैलेंस शीट में कुछ भी नहीं आ रहा, it means क्या है, जितना एक्रू है सर पूरा पे हो गया, ठीक जी सर। चलिए ट्वेंटी थ्री थाउजेंड सर हम लोग क्या करेंगे, फाइनेंसिंग एक्टिविटी से माइनस कर देंगे, ठीक जी सर। तो मेरा यहाँ पे बताने का ऑब्जेक्टिव ये था कि ये हमने एज्यूम नहीं किया कितना अमाउंट पे हो गया, बल्कि रियल में पे हो गया सर, क्योंकि अगर अमाउंट अलग होता तो सर बैलेंस शीट में आ रहा होता, ठीक। आगे बढ़ते हैं sir, interest income received, sir ये एक्टिविटी अपनी इन्वेस्टिंग एक्टिविटी है, हम क्या करेंगे ऑपरेटिंग में से इसे माइनस कर देंगे, क्योंकि ऑपरेटिंग प्रॉफिट बढ़ गया बट सर ऑपरेटिंग कैश नहीं बढ़ा, ठीक है जी सर। और हम क्या मान के चल रहे हैं कि ये जो प्रॉफिट है ये ऑपरेटिंग और कैश एक्टिविटी से, ठीक जी sir, non operating non cash क्या करेंगे एडजस्ट कर देंगे, ठीक जी सर। सर अब ये किसमें जाएगा, इन्वेस्टिंग एक्टिविटी में कितने अमाउंट से, जितना अमाउंट रिसीव हुआ होगा सर, क्या सेम अमाउंट रिसीव होगा सर? बिल्कुल, क्यों? क्योंकि अगर सेम अमाउंट रिसीव नहीं होता तो सर आपका डिफरेंस होता बैलेंस शीट में आता, तो बैलेंस शीट में सर कोई अमाउंट नहीं है, ठीक। चले हाँ जी सर आइए, तो इन्वेस्टिंग एक्टिविटी ये आ गया, आगे बढ़ते हैं। इसके बाद सर क्वेश्चन ने हमें इंफॉर्मेशन दी है gain on sale of investment sir already treat हो चुका है, loss on sale of plant sir already treat हो चुका है, ठीक जी सर। इनकम टैक्स का प्रोविजन सर ऑलरेडी ट्रीट हो चुका है, ठीक जी सर। चलिए अब एक बार एडजस्टमेंट चेक कर लेते हैं। सर डिविडेंड पेड है एट थाउजेंड से, सर फाइनेंसिंग एक्टिविटी में माइनस कर देंगे और ऑपरेटिंग में ऐड कर देंगे, क्यों? क्योंकि सर ये फाइनेंसिंग एक्टिविटी और वी एज्यूम कि ऑपरेटिंग और कैश एक्टिविटी है, तो नॉन कैश नॉन ऑपरेटिंग क्या करेंगे एडजस्ट कर देंगे। सर ये अमाउंट आपका sixteen plus seven twenty three thousand का अमाउंट आ गया, ये आ गया सर आपका पी बी टी, ठीक जी सर। हमने कैसे कैलकुलेट किया, eight thousand profit increase as per balance sheet plus eight thousand का sir dividend paid sixteen thousand plus sir provision for tax sir आपका सेवन थाउजेंड ट्वेंटी थ्री थाउजेंड आ गया, ठीक जी सर। सर अब ये बताइए कि आपने ये वर्किंग ऐसे करके दिखाई है, इंस्टीट्यूट ने डायरेक्ट लिख रखा, क्या बेटर रहेगा? आइए मैं इस बात को डिस्कस करूंगा कि क्या बेटर रहेगा। उससे पहले सर एक कॉन्सेप्ट आपके साथ डिस्कस करना चाहता हूँ, ठीक।
Sir P and L account बना रहा हूं मैं यहाँ पे, ठीक जी सर। देखिए P and L appropriation sir कोई अकाउंट नहीं होता। रिजर्व एंड सरप्लस में हम क्या करते हैं सर, डिविडेंड को सर रिजर्व एंड सरप्लस के अंदर सर हम क्या करते हैं, डिविडेंड को माइनस करके दिखाते हैं, ठीक जी सर। लेकिन सर मैं कॉन्सेप्ट समझाने के लिए P and L appropriation account भी यहीं बना दूंगा, ठीक जी सर। सर बाई पीबीटी है टेन लैक्स है, टू प्रोविजन फॉर टैक्सेशन है सर थ्री लैक्स है, टू नेट प्रॉफिट सीडी है सर अपना सेवन लैक्स। बाय नेट प्रॉफिट बीडी है सर अपना सेवन लैक्स है, ठीक जी सर। अच्छा सर हमने क्या किया, जर्नलिज्म में ट्रांसफर किया वन फिफ्टी। सर हमने क्या किया सर, इक्विटी डिविडेंड पे किया फोर लाख का, सर इसे वन एटी करते थे, ठीक जी sir. Net profit carried down into balance sheet. सबसे इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट आपको मैं यहाँ पे कराने जा रहा हूँ क्योंकि स्टूडेंट यहाँ पे गलती कर देता है। Seven lakh, seven lakh, one eighty plus forty, sorry four lakh plus one twenty, seven lakh आ गया, ठीक जी सर। आइए अब हम बनाते हैं sir cash flow from operating activity. तो सर मैं यहाँ पे क्या करूँगा sir, net profit as per balance sheet, जिसे हम बोलते हैं इंक्रीज इन प्रॉफिट, ठीक, कितने से सर अपना आ गया वन ट्वेंटी से। इसके अंदर सर मैं क्या क्या ऐड करूंगा सर, इक्विटी डिविडेंड, क्यों, क्योंकि सर ये फाइनेंसिंग एक्टिविटी है, ठीक है साहब। सर आपका ट्रांसफर इनटू जनरल रिजर्व, क्यों, क्योंकि सर नॉन कैश है वन एटी से। प्रोविजन फॉर टैक्स, क्योंकि सर ये भी नॉन कैश है, हाँ जो टैक्स पे करेंगे सर उसे हम क्या करेंगे सर, उसे हम सर माइनस कर देंगे, ठीक जी सर। तो टेन लाख आ गया cash flow from operating activity, ठीक जी सर। अब सर देखिए अगर क्वेश्चन मेरे को पी एंड एल के बेस पे दे रखा है तो मैं क्या करूंगा सर, सर बल्कि ऐसे बोलता हूं पहले ना, अगर क्वेश्चन मेरे को बैलेंस शीट के बेस पे दे रखा है, क्योंकि मैंने अभी आपको बैलेंस शीट के हिसाब से कराया है, अगर क्वेश्चन मेरे को बैलेंस शीट के हिसाब से दे रखा सर, सिर्फ बैलेंस शीट दे रखी है, तो मैं क्या करूँगा सर, ये प्रॉफिट उठाऊंगा, इंक्रीज डिक्रीज के नाम से होगा सर ये बैलेंस शीट में, जैसे सर ऐसे होगा 3 लाख का ओपनिंग है, क्लोजिंग सर आपका 420 ऐसे होगा सर, ठीक जी सर। या सर ये 6 लाख का मान लो और ये आपका 720 ऐसे होगा, ठीक। तो सर मैं क्या करूँगा, बैलेंस शीट से प्रॉफिट उठाऊंगा और इसमें सर सारी चीज़ें एडजस्ट कर दूंगा, सारी चीज़ें, क्यों? क्योंकि सर इसमें सबका इफेक्ट आ चुका है। लेकिन मान लो सर अगर मैं नेट प्रॉफिट उठाता हूँ, cash flow from operating activity कितने से सर, अपना 7 लाख से, तो क्या मैं इसके अंदर equity dividend general reserve add करूंगा? हाँ सर। क्यों सर हमेशा ऐड करते हैं? मेरे भाई बड़े आराम से मेरी बात सुने, मैं यहाँ पे ऐड नहीं करूंगा। क्यों? क्योंकि सर ये जो प्रॉफिट है किसका है, ऑपरेटिंग और कैश एक्टिविटी का, तो नॉन ऑपरेटिंग और नॉन कैश इसके अंदर क्या करेंगे, एडजस्ट कर देंगे। सर यहाँ पे अगर आप देखेंगे तो इसका इफेक्ट आया ही नहीं इसके अंदर, तो मैं एडजस्ट कैसे कर दूं? अच्छा हाँ जी, यहाँ पे अगर आप देखेंगे तो यहाँ पे सर क्योंकि इनका इंपैक्ट आ चुका है इसलिए सर मैंने क्या किया, एडजस्ट कर दिया, ठीक जी सर। तो सर अगर मान लो मेरा क्वेश्चन जो है वो स्टार्ट होता है नेट प्रॉफिट से, नेट प्रॉफिट का मतलब क्या है सर, प्रॉफिट आपका after tax before any kind of appropriation. तो सर फिर मैं पता क्या करूँ, सिर्फ प्रोविजन फॉर टैक्स ऐड करूँगा। और सर अगर मान लो मेरा क्वेश्चन क्या है सर, पीबीटी से स्टार्ट होता है सर, मैं इसमें कुछ भी एडजस्ट नहीं करूँगा। क्यों? क्योंकि सर इसमें इफेक्ट ही नहीं आया। हम सर कोई यहाँ पे प्लस माइनस नहीं खेल रहे कि हाँ ये ऐड कर दो ये माइनस कर दो, सर हमें ये देखना पड़ेगा कि जो प्रॉफिट हमने लिया उसमें इफेक्ट आया नहीं आया। सर मान लो एक मिनट के लिए आइटम का इफेक्ट ही नहीं आया इसके अंदर, और नॉन ऑपरेटिंग और नॉन कैश भी है, सर हम इसमें एडजस्ट करेंगे नहीं। सर एक मिनट के लिए मान लो कि क्वेश्चन में एक एरर है, इंटरेस्ट का एक्सपेंडिचर रिकॉर्ड करना भूल गए वो, तो सर हम ऐड करेंगे नहीं। क्यों? क्योंकि सर उसका इफेक्ट आया ही नहीं। तो सर हम यहाँ पे प्लस माइनस क्यों करते हैं, क्योंकि हम एज्यूम करते हैं कि जो प्रॉफिट है वो ऑपरेटिंग और कैश से है, नॉन ऑपरेटिंग और नॉन कैश नेचर की वजह से सर हम उसे क्या करते हैं, एडजस्ट करते हैं, ठीक जी सर। सर अब यहाँ पे अगर आप देखेंगे तो इस क्वेश्चन ने सर क्या किया है, सर डायरेक्ट प्रॉफिट उठा लिया है पीबीटी, और जब सर अपने पास पीबीटी अवेलेबल है तो सर हमने क्या किया, पीबीटी उठा लिया और इसमें कुछ भी एडजस्ट नहीं किया। जबकि सर मैंने क्या किया था, मैंने प्रॉफिट सर बैलेंस शीट से उठाया था और उसमें सर सब कुछ एडजस्ट कर दिया था। सर अब हमें एग्जाम में क्या करना चाहिए, देखिए अगर क्वेश्चन आपका बैलेंस शीट का है तो सर आपके पास जो प्रॉफिट होगा सर वो सब कुछ एडजस्ट होने के बाद होगा, इसलिए हम क्या करेंगे उसमें सब कुछ एडजस्ट कर देंगे, ठीक जी सर। लेकिन अगर आपका क्वेश्चन पी एंड एल का, तो आपको क्या करना चाहिए सर, ये देखना चाहिए कि प्रॉफिट सर पीबीटी लिया है, पीएटी लिया है, या सर आपका प्रॉफिट जो है वो बैलेंस शीट से लिया है। अगर आपने पीबीटी लिया सर उसमें आप कुछ भी एडजस्ट नहीं करेंगे, फिर ये रिटर्न ही मारेंगे कि इसमें ये चीज़ें क्यों नहीं आई, दूसरे क्वेश्चन में तो आई थी सर, दूसरे क्वेश्चन में सर आपने जो प्रॉफिट लिया होगा वो बैलेंस शीट से लिया होगा। बात समझ में आई जी सर। तो सर ये कुछ बातें हैं जहाँ पे स्टूडेंट गलती करता है और मेरे को पूरा विश्वास है कि अब आप इस पर कभी भी गलती नहीं करेंगे। हाँ मैं हाईली रिकमेंड ये करूंगा एग्जाम में, अगर पी एंड एल और बैलेंस शीट दोनों क्वेश्चन है ना, मतलब क्वेश्चन में दोनों है, पी एंड एल भी और बैलेंस शीट भी, सर आप बैलेंस शीट से प्रॉफिट उठाओ और सब कुछ एडजस्ट कर दो, सेफ चलो, ठीक जी सर। और अगर सर, सर बैलेंस शीट नहीं है, सिर्फ पी एंड एल है, तो सर जहां पे आपने प्रॉफिट उठाया सर उसमें हम लोग क्या करेंगे सर, जो चीजें उससे पहले सर वो एडजस्ट करेंगे, उसके बाद की चीजें एडजस्ट नहीं करेंगे, क्योंकि बाद की चीजों का इफेक्ट उसके अंदर नहीं आया होगा। चलिए आगे बढ़ते हैं, इलस्ट्रेशन नंबर 7।
Prepare a cash flow statement for the year end, ठीक जी सर। सर अब ये क्वेश्चन देखिए, शेयर होल्डर फंड आ गया, share capital reserve and surplus, ठीक है, trade payable, other current liability, short term provision, provision for tax आ गया, नॉन करंट असेट में सर पीपी आ गया, करंट इन्वेस्टमेंट आ गया, इन्वेंट्री आ गई, ठीक जी सर, ट्रेड रिसीवेबल आ गया, कैश एंड कैश इक्विवेलेंट आ गया, ठीक जी सर। ये नोट्स अकाउंट दे दिए। अब यहाँ पे देखिए सर, हमें सबसे पहले क्वेश्चन में क्या करना चाहिए सर, फॉर्मेट बनाना चाहिए, हमने फॉर्मेट बना लिया, ठीक जी सर। उसके बाद सर हमें क्या करना चाहिए सर, उसके बाद सर यहाँ पे एडजस्टमेंट देखेंगे तो आपका एक फिक्स असेट से रिलेटेड है और ये प्रॉफिट की समरी दे रखी है सर पी एंड एल स्टेटमेंट की, ठीक जी सर। सर सेकंड स्टेप पे हमें क्या करना चाहिए सर, प्रॉफिट लिखना चाहिए, ठीक जी सर। सर मैं फिर से ही बोलूँगा क्योंकि ये क्वेश्चन सर बैलेंस शीट का है, तो रिजर्व एंड सरप्लस पे चलते हैं एक बार। पी एंड एल है सर आपका फोर थाउजेंड से बढ़ के फाइव थाउजेंड का हो गया, तो मैं बोलूँगा सर आप वन थाउजेंड का प्रॉफिट लिख लो, ठीक जी सर। इसमें सब कुछ एडजस्ट कर देना। मैं इस क्वेश्चन में फिर से कंपैरिजन करा दूँगा कि अगर आप प्रॉफिट सर कहाँ से लेते हैं, सर पीबीटी लेते हैं ये वाला, तो सर फिर हम इसमें पीबीटी के बाद के आइटम एडजस्ट नहीं करेंगे, ठीक जी सर। चलिए अब असेट साइड से चलते हैं। देखिए सर सबसे पहले क्वेश्चन ने दिया है नॉन करंट असेट की इंफॉर्मेशन, ठीक, property plant and equipment, note number four पे चलते हैं। सर बिल्डिंग टेन थाउजेंड टेन थाउजेंड है, fixture sir eleven thousand seventeen thousand है, व्हीकल सर एट थाउजेंड ट्वेल्व थाउजेंड फाइव हंड्रेड है। यहाँ पे सर अगर आप देखेंगे तो डेप्रिसिएशन सर फिक्चर्स और व्हीकल पे दे रखा, सर बिल्डिंग में कोई डेप्रिसिएशन नहीं है, कोई मूवमेंट नहीं है, तो सर कैश फ्लो में कोई भी इंपैक्ट नहीं आएगा, ठीक। फिक्चर्स की अगर बात करें तो सर लेजर बना लेते हैं, इलेवन थाउजेंड सर ओपनिंग बैलेंस है, क्लोजिंग बैलेंस सर आपका सेवनटीन थाउजेंड है, प्लीज़ ध्यान देना ओपनिंग क्लोजिंग ऐसे दे रखे हैं, हाँ जी सर। चलिए अब यहाँ पे सर ये है आपका फिक्चर्स, और फिक्चर्स में सिर्फ एक इन्फॉर्मेशन दे रखी है, डेप्रिसिएशन दे रखा है, क्योंकि सर ये नेट ब्लॉक है तो आपने डायरेक्ट डेप्रिसिएशन कहाँ चार्ज किया होगा सर, सर असेट में, तो सर ये आपका सेवन थाउजेंड की सर परचेज आ गई और वन थाउजेंड सर ऑपरेटिंग में हम क्या करेंगे ऐड कर देंगे, ठीक जी sir. Sir depreciation one thousand sir operating में ऐड कर देंगे, और सर इन्वेस्टिंग में सर क्या करेंगे, purchase of fixture sir seven thousand minus कर देंगे, ठीक जी सर। चलिए इसके बाद सर व्हीकल की इंफॉर्मेशन दे रखी एट थाउजेंड और ट्वेल्व थाउजेंड फाइव हंड्रेड, व्हीकल एट थाउजेंड ट्वेल्व थाउजेंड फाइव हंड्रेड, ठीक जी सर। सर डेप्रिसिएशन है ट्वेंटी फाइव हंड्रेड से, ठीक है सर।
उसके बाद सर आपने डिस्पोज कर दिया, प्रोसीड्स आई है सेवनटीन हंड्रेड की, सर रिटर्न डाउन है वन थाउजेंड से, प्रॉफिट है सर सेवन हंड्रेड से। हालांकि आप सारी चीज़ें कैलकुलेट करके दे रखी, लेकिन मैं तब भी ये सजेस्ट करूंगा कि आप क्या करें सर, डिस्पोजल अकाउंट ओपन करें। Vehicle disposal account sir one thousand का कैरिंग अमाउंट है, आपने सर उसे सेवनटीन हंड्रेड का बेच दिया है और सेवन हंड्रेड का सर आपको क्या हो गया, प्रॉफिट हो गया है। तो सर यहाँ पे सेवनटीन हंड्रेड आ गया, सेवन हंड्रेड का सर प्रॉफिट आ गया, ठीक जी सर। तो हम इसे क्या करेंगे सर, ऑपरेटिंग एक्टिविटी में से माइनस कर देंगे, ठीक जी सर। चलिए अब यहाँ पे अगर आप देखेंगे तो सर व्हीकल का ओपनिंग बैलेंस एट थाउजेंड है सर, ट्वेंटी फाइव हंड्रेड का डेप्रिसिएशन है, वन थाउजेंड सर असेट डिस्पोजल है, twelve thousand five hundred sir आपका क्लोजिंग बैलेंस है, minus eight thousand sir, eight thousand से व्हीकल क्या आ गया, परचेज आ गया, ठीक जी सर। तो इसे माइनस करेंगे सर किसके अंदर, एक सेकेंड सर, इसे माइनस करेंगे सर आपका इन्वेस्टिंग, डेप्रिसिएशन को सर ऑपरेटिंग में ऐड कर देंगे और सर सेवन हंड्रेड प्रॉफिट हुआ है सर, इसे सर ऑपरेटिंग में से माइनस कर देंगे, ठीक जी सर। तो depreciation twenty five hundred, thirty five hundred का डेप्रिसिएशन आ गया, ठीक जी sir. Profit on sale of vehicle sir minus कर देंगे और आपका सेल ऑफ व्हीकल आ गया सर, ठीक है, और परचेज ऑफ व्हीकल आ गया, ठीक जी सर। ये देखिए सर सेल ऑफ व्हीकल आपका इनफ्लो आ गया। चलें आगे जी सर, आइए इसके बाद सर क्वेश्चन में आगे चलते हैं। सर करंट असेट में करंट इन्वेस्टमेंट दे दी वन थाउजेंड से बढ़ के टू थाउजेंड होगी, ठीक जी सर। क्या हम करंट इन्वेस्टमेंट को sir cash and cash equivalent का पार्ट मान के चलेंगे? नहीं sir, cash and cash equivalent में सर आएगा short term highly liquid investment, मतलब क्वेश्चन सर स्पेसिफाई करेगा कहीं ना कहीं कि ये शॉर्ट टर्म है, हाईली लिक्विड इन्वेस्टमेंट है। देखिए सर करंट असेट जो होती है ना वो ट्वेल्व मंथ तक की होती है, लेकिन sir cash and cash equivalent में सर जो short term highly liquid investment होती है सर, जिसमें इनसिग्निफिकेंट चेंज होता है वैल्यू में, ठीक सर, वो आपका सर थ्री मंथ तक होती है डेट ऑफ एक्विजिशन से। तो सर अगर क्वेश्चन में करंट इन्वेस्टमेंट दे रखी है और कुछ भी नहीं कह रखा तो सर हम क्या मान के चलते हैं उसे, सर इन्वेस्टिंग एक्टिविटी मान के चलते हैं, ठीक जी सर, क्योंकि कोई भी इन्वेस्टमेंट सर जो कैश एंड कैश इक्विवेलेंट नहीं वो इन्वेस्टिंग एक्टिविटी के अंदर आ जाएगा। वन थाउजेंड से सर हमने एडिशन किया है तो सर माइनस कर देंगे इन्वेस्टिंग एक्टिविटी में। चले जी सर, इन्वेंट्री सर बढ़ गई है, प्रॉफिट बढ़ गया होगा बट कैश नहीं बढ़ा होगा, माइनस। ट्रेड रिसीवेबल सर बढ़ गया, मतलब सर सेल का इंपैक्ट आएगा प्रॉफिट में, बट सर कलेक्शन अपने पास कम आया है, तो हमें क्या करना सर, माइनस आ जाएगा टू थाउजेंड से, increase in inventory. Sir cash and cash equivalent bifurcation नहीं दे रखा, अगर दे भी रखा तो कोई दिक्कत नहीं, तभी हम इसे इकट्ठा लिखते हैं एट्टी फाइव हंड्रेड और सर आपका फोर थाउजेंड, ये देखिए। चलें, हाँ एक बात बता दूं आपको जी सर, अगर यहाँ बाइफर्केशन दे रखा होता तो फिर हम लोग सर इसका बाइफर्केशन नोट्स अकाउंट में डिस्क्लोज कर देते, ठीक जी सर। यहाँ सर कोई इंपैक्ट नहीं लेते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं।
सर आपका इक्विटी एंड लायबिलिटी साइड में share capital ten thousand sir capital बढ़ गई, आपका फाइनेंसिंग एक्टिविटी में इनफ्लो, रिजर्व एंड सरप्लस हो गया है, ट्रेड पेबल सर अपना बढ़ गया है। इसका मतलब क्या सर, ट्रेड पेबल बढ़ने का मतलब क्या है कि सर हमने पेमेंट कम की होगी, ठीक, परचेज का इंपैक्ट ज़्यादा आया होगा तो एड बैक कर देंगे fifteen hundred. Other current liability note number three, sir dividend payable दे रखा, ओपनिंग कितने से आपका वन थाउजेंड से, ठीक है, क्लोजिंग जीरो है। और क्वेश्चन ने सर हमें बताया है कि डिविडेंड डिक्लेयर किया है टू थाउजेंड, ठीक है, तो सर पी एन एल अकाउंट में इसे चार्ज किया होगा, इसका मतलब सर क्लोजिंग बैलेंस नील है, तो थ्री थाउजेंड सर हमने क्या किया, पे कर दिया। अब सर जब इसे पी एन एल अकाउंट में चार्ज किया होगा तो हम प्रॉफिट सर बैलेंस शीट से लेके चल रहे थे, हम क्या करेंगे सर टू थाउजेंड डिविडेंड पेड इसके अंदर ऐड कर देंगे और three thousand sir dividend paid, मतलब ये डिविडेंड डिक्लेयर है सॉरी, टू थाउजेंड इसे ऐड कर देंगे और डिविडेंड जो पेड है सर इसे क्या करेंगे माइनस कर देंगे किसमें से, फाइनेंसिंग एक्टिविटी से। सर ये सिंपल प्रोसीजर सर आपने हर क्वेश्चन में अप्लाई करना, आप देखना कभी गलती होगी ही नहीं, क्योंकि सर हम स्टेप वाइज चल रहे हैं, कोई चीज़ मिस करके चल ही नहीं रहे। आगे देखते हैं, short term provision, provision for tax sir ledger बना लेते हैं। One thousand sir opening balance है, क्लोजिंग सर फिफ्टीन हंड्रेड है, आपका सर जो करंट टैक्स है सर वो फिफ्टीन हंड्रेड है, इसका मतलब सर वन थाउजेंड हमने क्या किया टैक्स पे किया है। ये ऑपरेटिंग और कैश एक्टिविटी बट पीएनएल में नहीं है तो इसका इफेक्ट ले लेंगे, ठीक। ये देखिए सर आपका टैक्स पेड आ गया, ये सर आपका प्रोविजन फॉर टैक्स हम यहाँ पे ऐड कर देंगे फोर्टी फाइव हंड्रेड। अगर हम डायरेक्ट फोर्टी फाइव हंड्रेड लेते सर यहाँ पे तो सर हमने पीबीटी लिया है तो ना तो सर टैक्स का इंपैक्ट लेते ना डिविडेंड का इंपैक्ट लेते, ठीक। चलें जी सर आइए, ये आपका बैलेंस है, ये ऑपरेटिंग एक्टिविटी, इन्वेस्टिंग एक्टिविटी और आपका financing activity, net cash flow आ गया। चलिए आगे बढ़ते हैं। Illustration number eight, Messrs Jyoti of Star Oil Limited has collected the following information for the preparation of the cash flow statement for the year ended. ठीक सर, यहाँ पे अगर आप देखेंगे तो आपने CASH FLOW STATEMENT बनाना है और क्वेश्चन में सर कोई एडजस्टमेंट नहीं दे रखी, ठीक जी सर। नेट प्रॉफिट सर आपका ऑपरेटिंग एक्टिविटी में आ जाएगा। सर डिविडेंड पेड सर ये आपका आएगा फाइनेंसिंग एक्टिविटी में। सर क्या ये जो डिविडेंड पेड है ये यहाँ पे ऐड होगा या नहीं होगा, अभी चर्चा करेंगे सर, एक मिनट होल्ड करते हैं इस बात को। पहले फाइनेंसिंग से सर माइनस कर देते हैं।
8535, ठीक जी सर। सर आगे लिखा हुआ provision for income tax 5000 से, ठीक जी सर। सर देखिए जनरली क्या होता है, नेट प्रॉफिट का मतलब होता है profit after tax before any kind of appropriation, ठीक जी सर। क्या मतलब होता है? Profit after tax before any kind of appropriation. इसका मतलब क्या है सर? इसका मतलब ये है कि जो ये पी एंड एल है, प्रॉफिट आफ्टर टैक्स होगा 25,000 से, ठीक जी सर। प्रोविजन फॉर टैक्स होगा सर अपना 5,000 से, तो पीबीटी कितने से आएगा? 30,000 से, ठीक जी सर। अब यहाँ पे स्टूडेंट की क्वेरी आती है कि सर एक बात बताइए, इस क्वेश्चन में ना प्रोविजन फॉर टैक्स तो आपने जोड़ दिया, मैंने कहा बिल्कुल जोड़ दिया। क्यों जोड़ा सर? क्योंकि सर इसमें से घटा हुआ था, क्योंकि नेट प्रॉफिट का मतलब होता है profit after tax before any kind of appropriation, ठीक जी सर। फिर सेकंड क्वेरी स्टूडेंट क्या आती है, सर डिविडेंड पेड क्यों नहीं ऐड किया? और पता क्या करते हैं, ये इस क्वेश्चन का फोटो भेजेंगे सर डिविडेंड पेड सर इस क्वेश्चन में तो ऐड नहीं किया और बाकी में ऐड कर रखा है। अब सर आप ये क्वेरी कभी भी नहीं पूछेंगे क्योंकि आपकी क्वेरी पूरी तरह से रिजोल्व हो गई है, क्योंकि सर ये जो प्रॉफिट है ना सर, ये after tax before any kind of appropriation है, इसमें से डिविडेंड घटा ही नहीं। तो हमें सर ये देखना पड़ेगा कि अगर क्वेश्चन बैलेंस शीट का नहीं है तो हमने जो प्रॉफिट लिया सर वो किस स्टेज का लिया है, उस स्टेज से पहले के आइटम एडजस्ट करेंगे, उसके बाद के आइटम एडजस्ट नहीं करेंगे सर, क्योंकि ये पी ए टी है और ये पी ए टी के बाद के एडजस्टमेंट, तो सर इसे इसका इफेक्ट नहीं लेंगे, ठीक। चलिए 8535 चलें जी sir. Income tax paid sir operating है और कैश एक्टिविटी बट पीएनएल में नहीं आई होगी तो सर क्या करेंगे, इसका इफेक्ट ले लेंगे, एडजस्ट नहीं करेंगे, इसका इफेक्ट ले लेंगे, ठीक जी sir. Loss on sale of asset, sir जब आपने असेट बेची तो उसके ऊपर क्या हुआ, लॉस हुआ, तो सर आपने क्या किया होगा सर पीएनएल अकाउंट में चार्ज किया होगा, तो क्या करेंगे सर उसे सर एड बैक कर देंगे, ठीक है, ऑपरेटिंग में। और book value of the asset sold कितनी सर 185, लॉस 40 का हुआ, 145 सर प्रोसीड से इन्वेस्टिंग एक्टिविटी में सर आपका इनफ्लो आ जाएगा, ये देखिए। चलें जी सर आइए आगे बढ़ते हैं। Depreciation charge to the statement of P and L sir non cash है जी सर, ऑपरेटिंग में ऐड कर देंगे। Profit on sale of investment sir operating में से माइनस कर देंगे। Carrying on to the investment sold sir आपका जो प्रोसीड्स आया इसका मतलब कितने से आया 27865 सर, इसे इन्वेस्टिंग में ऐड कर देंगे, ठीक जी सर। ये देखिए सर प्रॉफिट माइनस कर दिया, डेप्रिसिएशन ऐड कर दिया और इन्वेस्टिंग एक्टिविटी में सर इनफ्लो आएगा आपका सेल ऑफ इन्वेस्टमेंट के नाम से। चलिए आगे बढ़ते हैं। Sir interest income received on investment, sir investment के ऊपर आपको इंटरेस्ट इनकम रिसीव हुई है तो हम लोग क्या करेंगे सर इन्वेस्टिंग में इनफ्लो आ जाएगा और सर ऑपरेटिंग में से इसे क्या करेंगे माइनस कर देंगे, क्यों? क्योंकि सर अपना प्रॉफिट बढ़ गया होगा, बट ये सर अपना नॉन ऑपरेटिंग है, ठीक। और हम क्या मान के चल रहे हैं कि सर ये जो प्रॉफिट है ये किससे है, ऑपरेटिंग और कैश एक्टिविटी से, नॉन ऑपरेटिंग और नॉन कैश क्या करेंगे सर इसके अंदर एडजस्ट कर देंगे, ठीक जी सर। चलिए आगे बढ़ते हैं।
Interest expenses sir operating में ऐड कर देंगे, इंटरेस्ट पेड सर फाइनेंसिंग में माइनस कर देंगे, ठीक जी सर। टेन थाउजेंड फाइनेंसिंग में माइनस कर देंगे। चलिए increase in working capital sir, अगर वर्किंग कैपिटल बढ़ती है इसका मतलब क्या होता है सर, या तो करंट असेट बढ़ती है या करंट लायबिलिटी सर आपका रिड्यूस होती है, ठीक जी सर। अगर करंट लायबिलिटी रिड्यूस होगी तो हमने पेमेंट की होगी, करंट असेट सर अगर बढ़ गई इसका मतलब क्या है सर कि जो पी एंड एल में सेल वगैरह आई होगी सर उसके कंपेरिजन सर अपने पास क्या है कलेक्शन कम आया, तो सर इसे हम क्या करेंगे सर, इसे हम माइनस कर देंगे, other than excluding cash and bank balance sir, क्योंकि अगर इंक्लूडिंग होते तो सर फिर हमें क्या करना पड़ता है, cash and bank balance sir यहाँ से हटाने पड़ते हैं, ठीक जी सर, क्योंकि उसे हम अलग से रिप्रेजेंट करते हैं। परचेज ऑफ फिक्स्ड सर आपका investing outflow, investment in joint venture sir investing outflow, expenditure on construction W I P sir investing outflow, ठीक जी sir. Proceeds from calls in arrear sir आपका financing inflow, financing inflow, fix asset joint venture W I P. चलिए receipt of grant for capital project, देखिए सर अगर कैपिटल प्रोजेक्ट के लिए हमें ग्रांट मिलती है तो इसके बारे में सर ए एस थ्री भी साइलेंट है और ए एस ट्वेल्व भी साइलेंट है, लेकिन सर इंस्टीट्यूट की एक्सपर्ट एडवाइजरी कमेटी ने ओपिनियन दी थी इंड एस के कंटेक्स्ट में, इंड एस ट्वेंटी के कंटेक्स्ट में कि अगर गवर्नमेंट से हमें ग्रांट मिलती है सर आपका कैपिटल प्रोजेक्ट के लिए तो हम उसे क्या करेंगे sir as a investing activity में इनफ्लो दिखाएँगे, ठीक जी सर। तो सेम सर इंस्टीट्यूट सर क्या करता है ए एस थ्री में भी सेम अप्रोच फॉलो करता है, ठीक। तो हम क्या करेंगे सर इसे इनफ्लो दिखा देंगे इन्वेस्टिंग में। ये देखिए Ind AS twenty sir government grant का है आपका इंड एस के हिसाब से, ठीक जी सर। चलिए proceeds from long term borrowing sir आपका financing, proceeds from short term borrowing sir आपका फाइनेंसिंग, ठीक, इनफ्लो है दोनों क्योंकि पैसे आए हैं। Opening closing cash and cash equivalent आ जाएगा sir. Interest income on investment ये अच्छा ये आपका इन्वेस्टिंग आ जाएगा, ऑपरेटिंग में से माइनस कर दिया था, ठीक जी सर, ये ठीक होने से रहेगा था सर, ये नेट कैश फ्लो आ गया अपने। चलिए इलस्ट्रेशन नंबर नाइन सर बहुत ज़्यादा आसान, आप खुद से करेंगे। इलस्ट्रेशन नंबर टेन सर बहुत ज़्यादा आसान है, लेकिन मैं तब भी कराऊँगा सर क्योंकि इसमें ना सर आपका डायरेक्ट मेथड और इनडायरेक्ट मेथड में आपको और क्लैरिटी आ जाएगी, ठीक है जी सर। चलिए illustration number ten, given below are the relevant extract of the balance sheet and statement of profit and loss of ABC Limited along with additional information.
Extract of balance sheet दे दिया sir, statement of P and L आ गया, कुछ एप्रोप्रिएशन आ गए, नोट्स टू अकाउंट आ गए। Compute cash flow from operating activity under both direct and indirect method. Sir पहले डायरेक्ट मेथड की बात करेंगे, ठीक, फिर इनडायरेक्ट मेथड की। देखिए सर मैंने आपको बताया था इनडायरेक्ट मेथड में हम लोग क्या करते हैं सर, प्रॉफिट एंड लॉस से अपना क्वेश्चन स्टार्ट करते हैं, लेकिन मैं आपको बता दूँ डायरेक्ट मेथड में हम क्या करेंगे सर, बैलेंस शीट की असेट साइड से लग जाएंगे, ठीक जी सर। एक प्यारी सी बात और सर, देखिए डायरेक्ट मेथड में हमें कलेक्शन फ्रॉम डेटर चाहिए होता है, इसलिए हम डेटर अकाउंट बनाते हैं। पेमेंट टू क्रेडिटर चाहिए होता है सर, इसलिए हम क्रेडिटर अकाउंट बनाते हैं, ठीक जी सर। सर कभी कभी क्या होता है क्वेश्चन में ना कॉस्ट ऑफ सेल की इन्फॉर्मेशन होती है सर, परचेज की इन्फॉर्मेशन नहीं होती, तो उस केस में हमें क्या करना पड़ता है सर, इन्वेंट्री अकाउंट बना के पहले परचेज की इन्फॉर्मेशन कैलकुलेट करनी पड़ती है, फिर सर हमें क्या करना पड़ता है सर, आपका पेमेंट टू क्रेडिटर निकालना पड़ता है, ठीक जी सर। तो सर यहाँ पे अगर आप देखें तो इस क्वेश्चन में सर आपका परचेज डायरेक्ट दे दिया है, तो सर आप यहाँ पे इन्वेंट्री का लेजर ना भी बनाओगे तो भी आपका काम चल जाएगा, ठीक जी सर। चलिए तो असेट साइड से लग जाते हैं। सबसे पहले सर इन्वेंट्री, सर देखिए डायरेक्ट मेथड में इन्वेंट्री का कोई रोल नहीं है सिवाय परचेज का अमाउंट कैलकुलेट करने का, और सर परचेज का अमाउंट सर यहाँ पे दे रखा है, इसलिए सर यहाँ पे इसका कोई रोल नहीं, ठीक जी सर। ट्रेड रिसीवेबल, हालांकि मैं हमेशा स्टूडेंट को ये बोलता हूँ कि आप इन्वेंट्री का लेजर बना लो, बनाने में कोई बुराई नहीं है, ठीक, क्योंकि सर डेटर, क्रेडिटर और इन्वेंट्री हम जनरली क्या करते हैं तीनों लेजर एक साथ बनाते हैं, ठीक। ट्रेड रिसीवेबल की अगर बात करें तो सर ओपनिंग है अपना 250 से, क्लोजिंग है सर अपना 400 से, revenue from operation sir 4150, तो trade receivable to sale by bank आ जाएगा सर आपका 250 प्लस 4150 माइनस सर 400, सर 4000 से बाई बैंक आ जाएगा। तो कलेक्शन फ्रॉम डेटर सर आपका 4000 से। चलिए इसके बाद सर अदर करंट असेट पे चलते हैं। नोट नंबर थर्ड है एडवांस टैक्स है। देखिए सर हम advance tax provision for tax का लेजर सर एक साथ बनाते हैं। Provision for tax, advance tax, एक बार बैलेंस लिखते हैं फिर देखते हैं सर क्वेश्चन क्या कहते हैं। सर आपका एडवांस टैक्स का जो बैलेंस है 180 और 195 दे रखा है, ठीक जी सर। 180 सर ओपनिंग है, 195 सर अपना क्लोजिंग है, लिखेंगे। और प्रोविजन फॉर टैक्स का बैलेंस कैसे दे रखा है सर, नोट नंबर 1 में है 180 और 200, सर प्रोविजन फॉर टैक्स दे रखा करंट ईयर का, पी एंड एल में मिलेगा सर, सर 200 से। अब इसका मतलब क्या है सर, देखिए आपका ओपनिंग प्रोविजन 180 था, क्लोजिंग प्रोविजन 200 है और प्रोविजन आपने 200 क्रिएट किया, इसका मतलब सर 180 सर क्या है अपनी टैक्स लाइबिलिटी फाइनल होगी। सर अगर टैक्स लाइबिलिटी अपनी फाइनल होगी तो sir by provision for taxation 180 से आएगा, और सर एडवांस टैक्स इसके अगेंस्ट हमने 180 पे कर रखा तो टैक्स लाइबिलिटी 180 चला जाएगा सर, ये क्रॉस हो गया 195 का सर टैक्स पे हो गया, ठीक जी सर। तो सर 195 से ऑपरेटिंग एक्टिविटी में क्या करेंगे सर, हम लोग माइनस करके दिखा देंगे, ठीक, एडवांस टैक्स पे, ठीक जी सर। चलिए आगे बढ़ते हैं। असेट साइड के बाद सर लाइबिलिटी साइड में सर ट्रेड पेबल लेजर बनाएँगे 230 250, और सर जो परचेज की इंफॉर्मेशन है वो है पी एंड एल में सर 2400 से, तो 2380 की सर क्या होगी, पेमेंट होगी 2380। शॉर्ट टर्म प्रोविजन में सर प्रोविजन फॉर टैक्स था, हो गया। अदर करंट लाइबिलिटी में चलते हैं। Second note sir outstanding wages outstanding expenses दे रखा, ठीक जी सर। तो वेजेज एम्प्लॉय बेनिफिट में है और आउटस्टैंडिंग एक्सपेंसेस सर आपका अदर एक्सपेंसेस में, ठीक जी सर। तो आइए दोनों लेजर बनाते हैं। पहले कौन सा लेजर बनाएँगे सर, आउटस्टैंडिंग वेजेस का 40 और 50। हमने सर एम्प्लॉय बेनिफिट में कितना खर्चा रिकॉर्ड किया सर, 800। सर पेमेंट आ जाएगी आपकी 790 से, तो पेमेंट ऑफ वेजेस सर आपका 790 है। Other expenses outstanding expenses sir 10 और 20। सर यहाँ पे अदर एक्सपेंसेस सर हमने रिकॉर्ड किया है 200, तो सर 190 की पेमेंट है। आगे बढ़ते हैं सर, अपना बैलेंस शीट होगी, अब पी एंड एल में चलते हैं। सर जो रेवेन्यू फ्रॉम ऑपरेशन है इसका इम्पैक्ट सर हमने कलेक्शन फ्रॉम डेटर से ले लिया। अदर इनकम की बात करते हैं सर, अदर इनकम में सर आपका नोट नंबर 4 है, इंटरेस्ट एंड डिविडेंड है सर। तो सर यहाँ पे अगर आप देखेंगे तो interest and dividend sir operating activity नहीं है तो डायरेक्ट मेथड में नहीं आएगा। आपका परचेज का इम्पैक्ट सर हमने मतलब पेमेंट टू क्रेडिटर ले लिया, ठीक जी sir. Change in inventory sir need नहीं है, एम्प्लॉय बेनिफिट आ गया, डेप्रिसिएशन सर नॉन कैश है, फाइनेंस कॉस्ट सर आपका फाइनेंसिंग एक्टिविटी है, अदर एक्सपेंसेस का इम्पैक्ट ले लिया, ठीक जी सर। चलिए तो डायरेक्ट मेथड में सर अगर आप देखेंगे तो ये आपका cash flow from operating activity आ गया, ठीक। आइए अब बात करते हैं इनडायरेक्ट मेथड की। मैं एक काम करता हूँ, एक बार इस क्वेश्चन पे सर जो जो चीज़ें मैंने लेजर वगैरह बनाए हैं वो सारी चीज़ें हटा देता हूँ।
और क्वेश्चन को सर ऐसे पढ़ेंगे जैसे हम शुरू से क्वेश्चन पढ़ते हैं, ठीक। आइए शुरू से चलते हैं क्वेश्चन पे। Given below are the relevant extract of the balance sheet and the statement of profit and loss of ABC along with additional information, ठीक। सर अब क्वेश्चन में हम कौन सा मेथड अप्लाई करेंगे सर? इनडायरेक्ट मेथड। देखिए इनडायरेक्ट मेथड में सबसे पहले हमें क्या चाहिए सर? पी एंड एल चाहिए, ठीक जी सर। अब सर यहाँ पे अगर आप देखेंगे तो पी एंड एल सर हमें बैलेंस शीट में दे ही नहीं रखा, ठीक। तो हम सर क्या करेंगे, पी एंड एल यहाँ से ले लेंगे, ठीक, और डायरेक्ट सर पीबीटी उठा लेंगे, इसमें कुछ भी एडजस्टमेंट नहीं करेंगे। इन रिगार्ड टू सर आपका डिविडेंड है, ये आपका सर टैक्स का एक्सपेंडिचर, ठीक जी सर। तो 710 का सर अपना प्रॉफिट आ जाएगा। आइए सेम अप्रोच फॉलो करेंगे, पहले सर असेट साइड से लग जाते हैं, ठीक। सर इन्वेंट्री में इंक्रीज है, इसका मतलब सर क्या है कि अपना प्रॉफिट बढ़ गया होगा बट कैश नहीं बढ़ा होगा। हम लोग क्या करेंगे सर, माइनस कर देंगे 20 से। चले जी सर, आइए ट्रेड रिसीवेबल बढ़ गया सर, इसका मतलब क्या है सर कि जितना सर सेल का इंपैक्ट आया है कलेक्शन सर उसके कंपैरिजन में कम आया था, हम क्या करेंगे सर माइनस कर देंगे। अदर करंट असेट में चलते सर, आपका एडवांस टैक्स और प्रोविजन फॉर टैक्स का सर अकाउंट बनाएंगे और फिर सर देखेंगे टैक्स पेड कितना है सर, वो जो मैंने अभी तीन लेजर बनवाए थे सेम लेजर बन जाएंगे, तो 195 का सर आपका टैक्स पेड आ जाएगा, टैक्स पेड, ठीक जी सर। चलिए, हालांकि टैक्स पेड लास्ट में लेना होता, इन्होंने पहले लिख रखा है यहाँ पे। ट्रेड पेबल सर इंक्रीज हो गया, इसका मतलब क्या है कि सर जो परचेज का इंपैक्ट था उसके कंपैरिजन में सर हमने पेमेंट कम की है, तो सर एड बैक कर देंगे 20 को। शॉर्ट टर्म प्रोविजन सर हो चुका है, प्रोविजन फॉर टैक्स, ठीक जी सर। अदर करंट लाइबिलिटी में सर, चलिए अदर करंट लाइबिलिटी में चलते हैं सर। आउटस्टैंडिंग वेजेस बढ़ गई है, मतलब हमने सर जो खर्चा चार्ज किया उसके कंपेरिजन में पेमेंट कम की, ऐड कर देंगे। आउटस्टैंडिंग एक्सपेंसेस सर जो हमने सर एक्सपेंडिचर चार्ज किया सर उसके अगेंस्ट पेमेंट कम की है, तो ऐड कर देंगे 10 से और 10 से। चलें बिल्कुल चलते हैं सर, आइए अब चलते हैं पी एंड एल पे। Sir revenue from operation impact किस में आ गया सर? इसका इंपैक्ट अपना इंक्रीज डिक्रीज इन डेटर में आ गया। अदर इनकम पे चलते हैं सर, अदर इनकम से क्या हुआ होगा, हमारा प्रॉफिट बढ़ गया होगा बट कैश नहीं बढ़ा होगा। क्या करेंगे सर? नहीं सर, चाहे कैश भी बढ़ गया होगा प्रॉफिट बढ़ गया होगा, लेकिन सर वो ऑपरेटिंग कैश नहीं बढ़ा होगा। और हम क्या मान के चलते हैं कि ऑपरेटिंग और कैश एक्टिविटी का प्रॉफिट है, नॉन ऑपरेटिंग की वजह से सर हम क्या करेंगे सर, इसे माइनस कर देंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं। <clears throat> सर परचेज का इम्पैक्ट हमने सर अपना क्रेडिटर इंक्रीज डिक्रीज के थ्रू ले लिया, इंक्रीज डिक्रीज इन इन्वेंट्री का इफेक्ट ले लिया, एम्प्लॉय बेनिफिट्स आउटस्टैंडिंग एक्सपेंसेस के थ्रू इंपैक्ट ले लिया, depreciation sir non cash add back कर देंगे, फाइनेंस को सर नॉन आपका ऑपरेटिंग है क्या करेंगे ऐड कर देंगे, ठीक जी सर। और इसके बाद सर अगर आप देखेंगे तो अदर एक्सपेंसेस सर हमने क्या किया आउटस्टैंडिंग के थ्रू इसका इंपैक्ट ले लिया, ठीक जी सर। सर एप्रोप्रिएशन ये सब है, हमने इसे कंसिडर किया ही नहीं था। चलिए तो यहाँ पे सर आपका ये दोनों एड बैक हो जाएंगे और सर ये अपना फाइनली आंसर आ जाएगा। दोनों मेथड में सर अपना आंसर सेम होगा, ठीक जी सर। इलस्ट्रेशन नंबर 11 पे चलते हैं, आसान सा इलस्ट्रेशन है, देखिए क्या लिखता है। Prepare cash flow for Gamma Limited for the year ending 31st March X1 from the following information. Sir हमें क्वेश्चन ने बोला है आपने कैश फ्लो बनाना है, ठीक है जी सर, और डायरेक्ट एडजस्टमेंट दे दी, कोई बैलेंस शीट पीएनएल अकाउंट नहीं दिया, ठीक। Sale for the year amounted to 135 crore out of which 60% was cash sale. तो सर आपका कैश सेल आ जाएगा डायरेक्ट ऑपरेटिंग एक्टिविटी में 135 इंटू 60% सर 81, और सर जो बैलेंस है अपना सर वो क्रेडिट सेल है डेटर के लेजर में सर उसका इफेक्ट लेना पड़ेगा, ठीक जी sir. Purchase for the year amounted to 55 crore but out of which credit purchase sir आपका 44 है, तो 11 के सर पेमेंट आ जाएगी as a cash purchase, cash purchase cash sale, ठीक जी सर। चलिए administrative and selling expenses amounting to 18 crore and salary paid amounted to 22 crore. Sir आपका ऑपरेटिंग एक्टिविटी में 18 और 22 माइनस कर देंगे। चले हाँ जी सर आइए आगे बढ़ते हैं। The company redeemed debenture of 20 crore at a premium of 10%, ठीक है। Debenture holder were issued equity share of 15 crore toward redemption and balance was paid in cash. Sir यहाँ पे देखिए 22 की पेमेंट हुई है, लेकिन सर 15 करोड़ के हमने क्या किया सर इक्विटी शेयर इशू कर दिया, तो 7 करोड़ आ जाएगा सर आपका आउटफ्लो, और डिबेंचर इंटरेस्ट सर आपका 1.5, 7 रिडम्पशन ऑफ डिबेंचर और आपका 1.5, 22 कैसे आया 20 प्लस 10% इक्वल टू 22, ठीक। चलिए आगे बढ़ते हैं। Sir dividend paid during the year sir आपका 11.7 करोड़ आ गया, फाइनेंसिंग एक्टिविटी है। Investment costing 12 crore were sold at a profit of 2.4 crore. Sir आपने इन्वेस्टमेंट जिसकी कॉस्ट 12 करोड़ थी उसे 2.4 करोड़ के प्रॉफिट पे बेच दिया, मतलब 14.4 करोड़ आ गया सर आपका सेल ऑफ इन्वेस्टमेंट। चलिए आगे बढ़ेंगे। Rupees 8 crore was paid toward income tax paid, sir आपका ऑपरेटिंग में माइनस कर देंगे।
A new plant costing rupees twenty one crore was purchased in part exchange of an old plant, ठीक है सर, हमने एक न्यू प्लांट 21 करोड़ का परचेज किया, उसके बदले में सर क्या किया, ओल्ड प्लांट दे दिया, ठीक। The book value of the old plant was 12 crore, ठीक है, but the vendor to cover the old plant at a value of 10 crore only. Sir यहाँ पे जो 2 करोड़ का हमें लॉस हुआ है हम उसे क्या करेंगे सर, ऑपरेटिंग में ऐड कर देंगे इनडायरेक्ट मेथड में, लेकिन यहाँ पे डायरेक्ट मेथड से तो इसका कोई ट्रीटमेंट नहीं होगा। और 21 करोड़ का प्लांट परचेज किया, 10 करोड़ का सर वो हमारा प्लांट लेके गया, तो 11 करोड़ सर इन्वेस्टिंग में आउटफ्लो आ जाएगा। सर डेटर का लेजर बनाते हैं, ओपनिंग है सर 45 से, क्लोजिंग है 50 से, सर सेल है सर आपका क्रेडिट 54 से, तो 45 प्लस 54 माइनस 50 सर 49 से आपका कलेक्शन फ्रॉम डेटर आ जाएगा। सर क्रेडिटर का लेजर बनाते हैं 21 23, और जो गुड्स हमने परचेज किए सर 44 करोड़ के क्रेडिट पे परचेज किए, तो 21 प्लस 44 माइनस 20 42 के सर पेमेंट टू क्रेडिटर आ जाएगा। चलें जी सर, सर ये बैलेंस आ गया, ये final operating activity, investing activity, sir आपका फाइनेंसिंग एक्टिविटी, सर ये नेट कैश फ्लो आ गया, ये बिगिनिंग आ गया, और सर ये आपका एट द एंड आ गया। चलिए इलस्ट्रेशन नंबर 12, बहुत बढ़िया इलस्ट्रेशन है, मेरी बात बड़े ध्यान से सुनना सर। सर प्रोपराइटर के बिजनेस के केस में ना सर, प्रोपराइटर अगर ड्राइंग्स करता है या सर वो पैसा बिजनेस में लगाता है सर, हम उसे as a financing activity treat करते हैं। क्या ट्रीट करते हैं sir? As a financing activity, ठीक जी सर। एक प्यारा सा पॉइंट और है इस क्वेश्चन में, क्वेश्चन मैं आपको कंप्लीट कराऊँगा, ठीक, और उस प्यारे से पॉइंट को अलग से स्पेशली डिस्कस करूँगा। देखिए क्या लिखता है, from the following information of mister Jain prepare a cash flow statement as per A S three, ठीक सर, आपने क्या करना, CASH FLOW STATEMENT बनाना, ठीक है सर। जो प्रोपराइटर है उसने पैसा विड्रॉ किया या सर उसने पैसा लगाया सर, उसके लिए हम क्या करेंगे सर, कैपिटल अकाउंट बनाएँगे। कौन सा अकाउंट बनाएँगे? Capital account, B D C D net profit. Difference sir आपका ड्रॉइंग्स आ सकता है, कैपिटल इंट्रोड्यूस आ सकता है, या क्वेश्चन खुद इन्फॉर्मेशन दे सकता है, ठीक sir. Ledger balance of mister Z as of X zero and X one, sir Z की कैपिटल दे दी, ट्रेड पेबल आ गया, मिसी जेड लोन आ गया, लोन फ्रॉम बैंक आ गया सर, लैंड है, प्लांट एंड मशीनरी है, नेट ब्लॉक है, ठीक जी सर, इन्वेंट्री है, ट्रेड रिसीवेबल है, कैश है। और अगर इस क्वेश्चन में सर ये ना नेट ब्लॉक ना भी लिखता तो भी नेट ब्लॉक ही रहता, क्योंकि सर जो आपका नेट ब्लॉक है ना सर, उसमें कॉस्ट माइनस डेप्रिसिएशन होता है, और सर क्वेश्चन में कॉस्ट डेप्रिसिएशन की इन्फॉर्मेशन सर यहाँ पे नहीं दे रखी, तो सर ये नेट ब्लॉक ही है, ठीक। Additional information, a machine costing eighty thousand, accumulated depreciation sir आपका twenty four thousand, was sold forty thousand, provision for depreciation दे दिया सर, आपको नेट प्रॉफिट दे दिया, ठीक जी सर। आपने CASH FLOW STATEMENT बनाना, ठीक। आइए क्वेश्चन स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले सर किससे स्टार्ट करेंगे सर? प्रॉफिट से। सर यहाँ पे अगर आप देखेंगे तो प्रॉफिट सर आपको थ्री सिक्सटी का दे रखा है, ठीक है जी सर। सर यहाँ पे प्रॉफिट के अलग से हेड नहीं दे रखा, लेकिन कैपिटल दे रखी है, ठीक है जी सर। तो ओपनिंग कैपिटल कितने से सर आपका टेन लाख से, closing capital sir twelve lakh twenty four thousand से। सर नेट प्रॉफिट कितना कमाया सर? थ्री सिक्सटी, तो सर इसे तो हम ऑपरेटिंग में दिखा देंगे थ्री सिक्सटी को, ठीक है सर। और क्या मानेंगे ये ऑपरेटिंग और कैश एक्टिविटी से, नॉन कैश और नॉन ऑपरेटिंग सर इसके अंदर हम क्या करेंगे सर एडजस्ट करते हैं, ठीक जी sir. Sir ten lakh plus three sixty minus sir twelve lakh twenty four thousand, sir one lakh thirty six thousand का सर क्या आपका सर आपने पैसा यहाँ पे विड्रॉ कर लिया, तो फाइनेंसिंग एक्टिविटी में सर क्या करेंगे माइनस करके दिखा देंगे ड्रॉइंग्स। चलें जी सर आइए अब हम क्या करेंगे सर असेट साइड से लग जाएंगे। सबसे पहले इन्फॉर्मेशन सर अपने को दे रखी है सर, लैंड की इन्फॉर्मेशन है सिक्स लाख से एट एटी होगी सर, टू एटी की सर क्या आ जाएगी सर लैंड परचेज आ जाएगी, आउटफ्लो है इन्वेस्टिंग एक्टिविटी, ठीक जी सर। आइए अब मैं एक प्यारा सा कॉन्सेप्ट डिस्कस करके सर नेक्स्ट एडजस्टमेंट आपको कराऊंगा, बड़े आराम से मेरी बात सुनेंगे सर। ये बैलेंस शीट है टी फॉर्म में है सर। यहाँ पे अगर आप देखेंगे तो टू ईयर का डेटा दे रखा, ठीक जी सर। सर यहाँ पे एक साइड असेट होगी, एक साइड सर लाइबिलिटी होगी। सर पीपी है हंड्रेड से वन ट्वेंटी से, ठीक है जी सर। सर एक्यूमुलेटेड डेप्रीसिएशन है सर आपका थर्टी से और फोर्टी से। सर बैलेंस आ गया आपका सेवेंटी और एटी, ठीक जी सर। बताइए ये ग्रॉस ब्लॉक है नेट ब्लॉक है सर? ग्रॉस ब्लॉक है, ठीक जी सर। अच्छा मैं एक बात और पूछूं जी सर, एक्यूमुलेटेड डेप्रिसिएशन सर जो है क्या इसका कोई बैलेंस है सर? बिल्कुल बैलेंस सामने दिख रहा है सर। बैलेंस शीट में कोई भी आइटम कैसे जाती है सर? देखिए सबसे पहले ट्रांजैक्शन होती है, इवेंट होता है सर, फिर उसकी एंट्री पास होती है, फिर उसका लेजर बनता है, फिर ट्रायल बैलेंस बनता है, फिर ट्रायल बैलेंस सर वो फाइनल अकाउंट में चीजें चली जाती है, ठीक जी सर। इसका मतलब क्या होता है सर? इसका मतलब बैलेंस शीट में सर कोई भी आइटम डायरेक्ट नहीं लिख सकते हम, वो डबल एंट्री के थ्रू रूट होके आती है। वो कैसे आती है सर? डबल एंट्री के थ्रू रूट होके आती है, ठीक जी सर। सर अब मेरे को एक क्वेश्चन दिया सर, क्या क्वेश्चन दिया, ये बैलेंस शीट दे दी और सर यहाँ पे अपने को पीपी का बैलेंस दे दिया, ठीक जी सर। और सर जो पीपी का बैलेंस दिया ना उसमें कॉस्ट और डेप्रिसिएशन ना देके सर डायरेक्ट पीपी का बैलेंस लिख के दे दिया, ठीक जी सर। अगर सर यहाँ पे डायरेक्ट पीपी का बैलेंस लिखा है आपका 70 और 80, तो बताइए ये ग्रोस ब्लॉक है नेट ब्लॉक है? सर ये अपना है नेट ब्लॉक। कैसे पता लगा सर? डेप्रिसिएशन का लेजर नहीं खुला हुआ, ठीक जी सर। और सर क्वेश्चन ने क्या किया, इन्फॉर्मेशन दे दी हमें, adjustment balance of accumulated depreciation as opening and closing are rupees 30 and rupees 40 respectively. ये हमें इंफॉर्मेशन दे रखी है। अब बताइए जो प्रॉपर्टी प्लांट एंड इक्विपमेंट है ये अपनी ग्रोस ब्लॉक पे नेट ब्लॉक पे, आराम से सोच के बताइए। जो प्रॉपर्टी प्लांट एंड इक्विपमेंट है ये सर ग्रोस ब्लॉक पे है या नेट ब्लॉक पे है? सर ये है नेट ब्लॉक पे। अब कुछ स्टूडेंट कहते हैं सर ग्रोस ब्लॉक पे, मैंने कहा क्यों सर? ये देखिए यहाँ पे अपने को बैलेंस दे रखा है ओपनिंग क्लोजिंग। दोस्त ओपनिंग क्लोजिंग बैलेंस बाहर दे रखा है, अगर आप देखेंगे तो लेजर में नहीं दे रखा, ठीक जी सर। तो सर ऐसे केस में अगर क्वेश्चन ऐसे इन्फॉर्मेशन देता है तो हम सर पीपी का जो अकाउंट बनाएँगे नेट पे बनाएँगे ग्रोस पे बनाएँगे? देखिए सर आप चाहो तो नेट पे बना सकते हो, चाहो तो ग्रोस पे बना सकते हो। सर बेटर ग्रोस पे रहता है क्योंकि सर क्वेश्चन में जो इन्फॉर्मेशन है ना ग्रोस के हिसाब से दे रखी होती है। जैसे सर डेप्रिसिएशन आपका करंट ईयर का तो आपका नेट पे और ग्रोस पे दोनों पे एडजस्ट हो जाएगा। लेकिन अगर क्वेश्चन ने सर ऐसे इन्फॉर्मेशन दे दी कि करंट ईयर का डेप्रिसिएशन गायब कर दिया, अच्छा अगर करंट ईयर का डेप्रिसिएशन गायब कर दिया तो वो कैसे निकलेगा सर? वो तो फिर ये लेजर बना के निकलेगा, रेट ऑफ डेप्रिसिएशन भी नहीं दिया तो फिर क्या करना पड़ेगा सर? ये लेजर बनाना पड़ेगा। तो सर ऐसे केस में हम पता क्या करते हैं सर, पीपी को ना ग्रोस ब्लॉक पे ले आते हैं और एक्टिव डेप्रिसिएशन का अकाउंट ओपन कर लेते हैं। सर देखिए मेरी बात फिर से सुनिए ध्यान से, अगर क्वेश्चन में सर हमें नेट ब्लॉक की इन्फॉर्मेशन दे रखी है, ठीक है, और सर डेप्रिसिएशन का एक्यूमुलेटेड ओपनिंग और क्लोजिंग सर एडजस्टमेंट में दे रखा है, तो सर उस केस में ना हमारे पास सर जो असेट है वो नेट ब्लॉक पे है, लेकिन हम सर उसे मेंटेन करेंगे ग्रोस ब्लॉक पे, क्योंकि सर जो डेप्रिसिएशन वगैरह है ना वो सर एक्यूमुलेटेड डेप्रिसिएशन के लेजर से आएगा। और एक्यूमुलेटेड डेप्रिसिएशन का अगर मैं लेजर ओपन करूँ तो सर यहाँ पे कितना बैलेंस है सर? 30 ओपनिंग है ही नहीं, नील है, क्योंकि सर बैलेंस ना एडजस्टमेंट से नहीं लिए जाते, बैलेंस बैलेंस शीट से लिए जाएँगे या ट्रायल बैलेंस से, ठीक। ट्रायल बैलेंस या बैलेंस शीट में सर अपने को कोई इन्फॉर्मेशन दे नहीं रखी तो सर बैलेंस कितने हैं, नील है। और सर अगर मैं बात करूँ सर पीपी का बैलेंस कितने से है सर, बीडी है 70 से और सर सी डी कितने से? सर 80 से। तो पता हम यहाँ पे क्या करेंगे सर, यहाँ पे ना अगर अपने को ओपनिंग क्लोजिंग के बैलेंस अलग से दे रखे तो हम इसे सर, सर इसे बैलेंस शीट में मर्ज कर देंगे। कैसे मर्ज करेंगे सर, हम एंट्री पास करेंगे PP account debit to accumulated depreciation, क्योंकि सर आपका डबल एंट्री है तो 100, और सर जैसे मैं 100 लिखूंगा तो सर मेरे को यहाँ पे 30 का बैलेंस मिल जाएगा, और सर जैसे मैं यहाँ पे 40 लिखूंगा तो सर यहाँ पे क्या होगा, 40 का बैलेंस मिल जाएगा, 120 आ गया। बात समझ में आई? जी सर। सर मैं इसके तरह उसे क्रिएट कर लूंगा, ठीक जी सर। आइए यहाँ पे अगर आप देखेंगे तो सर क्वेश्चन ने अपने को इन्फॉर्मेशन दी प्लांट एंड मशीनरी के नेट ब्लॉक की, लेकिन सर आगे लिखता है a machinery costing 80,000 accumulated depreciation sir आपका 24,000 है, वाज सोल्ड फॉर 40,000, ठीक है। The provision for depreciation sir opening दे दिया और क्लोजिंग दे दिया। सर अब यहाँ पे जो डेप्रिसिएशन है करंट ईयर का सर वो तो दिया नहीं सर, वो कैसे कर, निकलेगा सर? एक्यूमुलेटेड डेप्रिसिएशन का लेजर बनाना पड़ेगा। लेकिन सर अगर आप यहाँ पे देखें तो एक्यूमुलेटेड डेप्रिसिएशन, डेप्रिसिएशन सर जो है सर वो अपने को सर एडजस्टमेंट में दे रखा, तो हम लोग क्या करेंगे सर इसकी एंट्री पास कर लेंगे, और जब हम एंट्री पास करें डबल इफेक्ट आ जाएगा, एक सर आपका पीपी के अकाउंट में आ जाएगा और एक इंपैक्ट सर किसमें आ जाएगा आपका डेप्रिसिएशन में आ जाएगा, ठीक जी सर, एक्यूमुलेटेड डेप्रिसिएशन के नाम से। आइए तो यहाँ पे हम बनाएंगे प्लांट एंड मशीनरी अकाउंट और दूसरा आएगा सर आपका एक्यूमुलेटेड डेप्रिसिएशन अकाउंट। अगर मैं प्लांट एंड मशीनरी के बैलेंस की बात करूं तो सर 640 ओपनिंग है और 440 अपना क्लोजिंग है, 640 440। एक्यूमुलेटेड डेप्रिसिएशन सर अपना 2 लाख और 320 है, तो सर 2 लाख से हमने एक तरीके से एंट्री पास कर दी 840 320, ठीक जी सर। चलिए एक मशीन है कॉस्टिंग 80,000 है, डेप्रिसिएशन 24,000 है, हमने उसे 40,000 में बेच दिया। तो सर मशीन है 80,000, ठीक है, डेप्रिसिएशन कितना सर उसके ऊपर सर है आपका 24,000, तो असेट डिस्पोजल अकाउंट ओपन हो जाएगा 80,000 सर मशीन की कॉस्ट है, डेप्रिसिएशन सर आपका 24,000 है, ठीक जी सर। सर हमने उसे कितने का बेच दिया सर 40,000 पे, ठीक है सर, तो 16,000 का सर लॉस ऑन सेल आ गया, ठीक जी सर। ऐड कर देंगे ऑपरेटिंग एक्टिविटी में और सर ये आपका इन्वेस्टिंग एक्टिविटी में आ जाएगा।
ऑपरेटिंग इन्वेस्टिंग, ठीक जी सर। सर डेप्रिसिएशन में अगर आप देखेंगे तो ट्वेंटी फोर थाउजेंड प्लस सर आपका थ्री ट्वेंटी माइनस सर आपका टू लाख, वन फोर्टी फोर से सर आपका करंट ईयर का डेप्रिसिएशन आ जाएगा। ये देखिए सर। और सर अगर आप यहाँ पे देखेंगे तो एट फोर्टी डेबिट साइड है और eighty thousand plus seven sixty sir आपका क्रेडिट साइड भी सेम है सर, कोई भी एडजस्टमेंट इसमें और नहीं आएगी, ठीक जी सर। चलिए आगे बढ़ते हैं। इसके बाद सर अपने को जो इन्फॉर्मेशन दिए क्वेश्चन है वो दिए सर इन्वेंट्री की, ठीक जी सर। देखिए सर इन्वेंट्री एटी थाउजेंड से इंक्रीज होगी, टू लाख से बढ़ के, नहीं सर डिक्रीज होगी, क्योंकि यहाँ पे ना ओपनिंग पहले दे रखे, क्लोजिंग बाद में दे रखे, बिल्कुल ठीक है। इस बात का हम हमेशा ध्यान रखेंगे कि ओपनिंग क्लोजिंग कैसे दे रखे हैं, पहले ओपनिंग फिर क्लोजिंग है। सर एट्टी थाउजेंड से सर इन्वेंट्री डिक्रीज होगी, इसका मतलब सर क्या है कि प्रॉफिट डिक्रीज हुआ होगा बट सर कैश डिक्रीज नहीं हुआ होगा, तो इसे क्या करेंगे सर एड बैक कर देंगे, ठीक जी sir. Sir trade receivable sir बढ़ गए हैं, इसका मतलब सर क्या है कि in comparison to sale collection कमाया होगा सर, क्या करेंगे माइनस कर देंगे। सर कैश ओपनिंग क्लोजिंग लिख लेंगे एट्टी थाउजेंड और आपका फिफ्टी सिक्स थाउजेंड, ठीक जी सर। सर कैपिटल की बात हो चुकी थी। ट्रेड पेबल सर अपना थ्री ट्वेंटी से बढ़ के सर क्या हो गया है सर थ्री फिफ्टी टू हो गया है, मतलब सर हमने पेमेंटें क्या की होगी सर कम की होगी, तो सर एड बैक कर देंगे थर्टी टू थाउजेंड से। जैसे ट्रेड रिसीवेबल बढ़ता है हम उसे माइनस क्यों करते हैं सर, क्योंकि सेल के कंपेरिजन में कलेक्शन कमाया बट हमने इंपैक्ट सेल का ले रखा है। अगर ट्रेड पेबल बढ़ता है तो सर हमने परचेज का इंपैक्ट ले रखा, लेकिन सर हमने पेमेंटें कम की तो एड बैक कर देंगे, ठीक सर। मिसिस जेड का लोन हमने रीपे कर दिया तो सर फाइनेंसिंग एक्टिविटी में आ जाएगा, loan from bank sir eighty thousand से बढ़ जाएगा। चलें जी सर, चलिए आगे बढ़ते हैं सर। नेक्स्ट इलस्ट्रेशन है नहीं, अब चलते सर क्वेश्चन पे, ठीक जी सर। क्वेश्चन नंबर एट जल्दी निकालेंगे, पेज नंबर इलेवन पॉइंट वन वन फाइव है। Classify the following activity as operating, investing, financing, cash equivalent with reference to A S three. Sir brokerage paid on purchase of investment. Sir अगर हम इन्वेस्टमेंट को परचेज करते हैं उसके ऊपर सर ब्रोकरेज पे करते हैं सर वो इन्वेस्टमेंट की कॉस्ट में ऐड हो जाता है, इन्वेस्टिंग एक्टिविटी। अंडरराइटिंग कमीशन, देखिए सर क्या होता है जब कंपनी ना फंड अरेंज करती है, जैसे मान लो शेयर कैपिटल इशू किए, डिबेंचर इशू किए, तो सर वो ना अंडरराइटर अपॉइंट करती है, तो सर अंडरराइटर को जो कमीशन जाता है वो फाइनेंसिंग एक्टिविटी माना जाता है। ट्रेडिंग, क्योंकि सर वो फाइनेंस अरेंज करने के लिए सर एक्टिविटी की गई, ठीक जी sir. Trading commission received sir operating activity. Proceeds from sale of investment sir आपका investing activity.
Purchase of goodwill sir investing activity, redemption of preference share sir financing activity, rent received from property as held as investment sir आपका investing activity, interest paid on long term borrowing sir आपका financing activity, marketable security having risk of change in value. देखिए सर अगर मार्केटेबल सिक्योरिटी और उसमें सर रिस्क है चेंज इन वैल्यू में, तो सर उसे इन्वेस्टिंग एक्टिविटी माना जाता है। लेकिन सर यहाँ पे ना कैश इक्विवेलेंट वर्ड लिखा तो हम यहाँ पे लिख देंगे नोट ए कैश इक्विवेलेंट। और सर अगर कोई भी इन्वेस्टमेंट है जो नोट ए कैश इक्विवेलेंट है वो इन्वेस्टिंग एक्टिविटी में आ जाता है, ठीक। Refund of income tax received sir आपका ऑपरेटिंग एक्टिविटी। सर ये देखिए इसका आंसर दे रखा नोट ए कैश इक्विवेलेंट, और साथ में आप लिखना चाहो तो लिख सकते हैं it is considered as investing activity, ठीक। चले हाँ जी सर आइए क्वेश्चन नंबर 9, बहुत प्यारा क्वेश्चन है, आइए डिस्कस करते हैं। How will you disclose following item while preparing cash flow statement of Gagan Limited as per AS 9 for the year ended? Sir आप इन आइटमों को सर कैसे दिखाएँगे CASH FLOW STATEMENT में? 10% डिबेंचर इशूड, एक बार सर लास्ट में देख लेते हैं, कुछ स्पेशल तो नहीं लिख रखा, नहीं सर। सर 10% डिबेंचर इशूड है सर, आपका ओपनिंग है 110 से, क्लोजिंग है सर आपका 77,000 से। इसका मतलब सर क्या है कि हमने 33,000 के सर डिबेंचर जो है वो रिडीम कर दिए, तो सर फाइनेंसिंग एक्टिविटी में माइनस हो जाएगा 33,000, 33,000, ठीक जी सर। आगे देखिए क्या लिखता है, debenture were redeemed at 5% premium at the end of the year. अच्छा हमने जो रिडीम किया सर 5% प्रीमियम पे किए, तो 33,000 इंटू 5% सर 1650 फाइनेंसिंग एक्टिविटी माइनस हो जाएगा। Premium was charge to profit and loss account. Sir देखिए अगर हमने प्रीमियम पी एंड एल अकाउंट में चार्ज कर दिया, फाइनेंसिंग एक्टिविटी है, हम क्या मान के चलते हैं कि जो प्रॉफिट ऑपरेटिंग और कैश से sir non operating non cash adjust कर देंगे, तो सर ऐड कर देंगे 1650 ऑपरेटिंग एक्टिविटी में, ये देखिए, और यहाँ पे सर प्लस 1650, 34650। चलिए unpaid interest on debenture, sir year end पे हमने रिडीम किया तो हमें इंटरेस्ट सर किसके ऊपर पे करना पड़ेगा सर 110 के ऊपर पे करना पड़ेगा, ठीक जी सर। और यहाँ पे सर हमें जो इन्फॉर्मेशन दे रखी है एक्रूड इंटरेस्ट की सर 275 सर ओपनिंग है, क्लोजिंग 1175 है, एक्रूड सर आपका 11,000 आ जाएगा। तो सर जो पे हुआ वो कितना हो गया सर, पे हुआ 10,100। सर इसे हम फाइनेंसिंग एक्टिविटी माइनस कर देंगे, इसे ऑपरेटिंग एक्टिविटी में ऐड कर देंगे, फाइनेंसिंग एक्टिविटी ऑपरेटिंग एक्टिविटी।
चलिए, debtor of 36,000 were written off against the provision for doubtful debts. देखिए सर, अगर हम डाउटफुल डेट्स के अगेंस्ट सर आपका डेटर को राइट ऑफ करते हैं तो सर हम इसका कोई भी ट्रीटमेंट नहीं करते कैश फ्लो में, क्योंकि सर जो भी आपका बैड डेट है वो हमने प्रोविजन के अगेंस्ट एडजस्ट कर दिया, तो प्रोविजन का सर जो इंक्रीज डिक्रीज है उसका इंपैक्ट लेते हैं। मैं इस कॉन्सेप्ट को ना एक क्वेश्चन के थ्रू सर अलग से डिटेल में डिस्कस करूँगा, ठीक है जी सर। इसका यहाँ पे कोई ट्रीटमेंट नहीं। 10% बॉन्ड है सर आपका, ओपनिंग क्लोजिंग सेम है। एक्रू इंटरेस्ट सर क्लोजिंग 10,500 है, इसका मतलब सर क्या है 350 इंटू आपका 10% सर 35,000 से इनकम पीएनएल में गई होगी, माइनस कर देंगे, और सर जो रिसिप्ट है इन्वेस्टिंग एक्टिविटी में सर आपका 24,500 आ जाएगा, ये माइनस कर देंगे, ठीक जी सर। चलिए क्वेश्चन नंबर 10 सर आपका एक बार देखेंगे सर। ये जो क्वेश्चन है इस क्वेश्चन में सर कोई भी पॉइंट ऐसा नहीं है जो कोई नया पॉइंट हो, तो ये क्वेश्चन सर आप अपने आप करेंगे, ठीक जी सर। चलिए क्वेश्चन 11 की अगर बात करें, एक बड़ा क्वेश्चन है, कुछ एडजस्टमेंट सर इसमें नहीं है, कुछ रिपीटेड है। मैं इस क्वेश्चन को कंप्लीट करा दूँगा, ठीक जी सर, ताकि सर कैश फ्लो में और क्लैरिटी आए। आइए एडजस्टमेंट पढ़ते हैं। Additional information, a piece of land has been sold out for 150, cost sir 120 and the balance land was revalued. Capital reserve sir जो कंसिस्ट है वो profit on revaluation of land है, ठीक जी सर। इसका अनुसार जो असेट को बेचने प्रॉफिट हुआ उसे हमने पी एंड एल अकाउंट में कंसिडर किया होगा। तो एक काम करते हैं सर, एक तो कैपिटल रिजर्व सर इसी से रिलेटेड है, टिक कर लेते हैं, एडजस्टमेंट नंबर 1 कैपिटल रिजर्व, और एक सर अपना प्रॉपर्टी प्लांट एंड इक्विपमेंट में नोट नंबर 5 है लैंड एंड बिल्डिंग, ठीक जी सर। चलिए, on first April ex year plant was sold, debenture worth rupees 1 lakh were issued at a as at par as part of the consideration. Sir second जो पॉइंट अपना प्लांट एंड मशीनरी और डिबेंचर से रिलेटेड है। चले जी सर, चलिए part of the investment cost 50,000 was sold for 70,000। Sir investment से रिलेटेड है। Pre acquisition dividend received 5,000 was adjusted against cost of the investment. Sir pre acquisition dividend sir आपका इन्वेस्टमेंट से रिलेटेड है, करेंगे इसके ऊपर भी चर्चा। Interim dividend was declared and paid 15% during the current year. Sir dividend अगर दे रखा तो उसके साथ सर इसे कोरिलेट कर लेते हैं। Income tax liability for the current year was estimated at 135। Sir आपका प्रोविजन फॉर टैक्स दे रखा होगा।
जी सर, शॉर्ट टर्म प्रोविजन आ गया। Depreciation at the rate 15% has been charged on plant and machinery, but no depreciation has been charged on building. ठीक, बिल्डिंग के ऊपर सर कोई भी डेप्रिसिएशन नहीं है, लिख लेते हैं। और प्लांट एंड मशीनरी के ऊपर सर आपका डेप्रिसिएशन है 15% के हिसाब से। ठीक जी सर, चलिए शुरू करते हैं क्वेश्चन। सबसे पहला स्टेप क्या रहेगा सर, हम फॉर्मेट बनाएंगे। सेकंड स्टेप में सर हम क्या करेंगे, रिजर्व एंड सरप्लस में पी एंड एल अकाउंट के बैलेंस पे जाएंगे। Sir P and L account का अगर आप यहाँ पे बैलेंस देखेंगे सर तो 50,000 से बढ़ के 1 लाख का हो गया है। ठीक जी सर, तो 50,000 का सर हम क्या करेंगे, पी एंड एल का बैलेंस लिख लेंगे। क्वेश्चन नंबर सर अपना 11 है, 11 के आंसर पे चलते हैं। ये सर अपना 50,000 का बैलेंस आ जाएगा प्रॉफिट फॉर द ईयर। ठीक, चले हाँ जी सर आइए अब बैलेंस शीट के एसेट साइड से लग जाते हैं सर। सबसे पहले क्या आ गया, property plant and equipment. Sir property plant and equipment में सर सबसे पहले सर प्लांट एंड मशीनरी है। आइए प्लांट एंड मशीनरी की बात करते हैं सर। नेट ब्लॉक है, ग्रोस ब्लॉक है? सर नेट ब्लॉक है। सर ओपनिंग बैलेंस कितने से? सर अपना 5 लाख से है। क्लोजिंग बैलेंस सर अपना 765 से। ठीक जी सर। नोट नंबर 2 और 7 है। नोट नंबर 2 में लिखता है on first April X zero a plant was sold for 90,000। ठीक है, ओरिजिनल कॉस्ट सर 70,000 थी, डब्ल्यू डी वी सर कितने से? 50,000 से। ठीक जी सर। सर हमने एक प्लांट बेचा 90,000 पे। अब यहाँ पे ये देखिए सर, जो ये प्रॉपर्टी प्लांट एंड इक्विपमेंट है सर, ये ग्रोस ब्लॉक पे, नेट ब्लॉक पे? सर नेट ब्लॉक पे। इसका मतलब सर यहाँ पे जो अमाउंट इंक्लूड होगा वो कॉस्ट होगा W D V sir, W D V. ठीक, प्लीज इस बात का ध्यान रखें, कई बार बच्चे यहाँ पे क्या गलती करते हैं, कॉस्ट माइनस कर देते हैं। सर यहाँ पे आपका डब्ल्यू डी वी माइनस होगी, क्यों? क्योंकि सर जो अमाउंट यहाँ पे इंक्लूड है ना वो सर आपका डब्ल्यू डी वी पे है। ठीक सर, आपने एक क्वेश्चन कराया था, मैंने कहा चलते हैं उस क्वेश्चन पे, बताइए क्या विचार है। सर उस क्वेश्चन में आपने ग्रोस ब्लॉक में से, मतलब उस क्वेश्चन में सर आपने कॉस्ट हटाई थी जबकि नेट ब्लॉक दे रखा था। ये देखिए सर नेट ब्लॉक है और आपने यहाँ पे सर कॉस्ट हटा दी थी। मैं आपको बता दूं सर ये नो डाउट नेट ब्लॉक था, लेकिन हमने इसे ग्रोस ब्लॉक में कन्वर्ट कर लिया था, इसलिए सर हमने यहाँ पे क्या किया, कॉस्ट हटाई है। ठीक सर, यहाँ पे अगर आप देखेंगे तो नेट ब्लॉक है, तो सर नेट ब्लॉक में से हम क्या करेंगे सर, डब्ल्यू डी वी ही हटाएंगे। ठीक, चलिए सर ऐसा क्यों? ऐसा इसलिए क्योंकि यहाँ पे डब्ल्यू डी वी है, यहाँ पे सर कॉस्ट है ही नहीं। तो सर 50,000 आपका डब्ल्यू डी वी, 90,000 पे सर आपने बेच दिया प्लांट एंड मशीनरी डिस्पोजल।
नाइन्टी थाउजेंड पे बेच दिया, फोर्टी थाउजेंड का सर प्रॉफिट आ गया। चलें जी सर, आइए आगे बढ़ते हैं। और कोई एडजस्टमेंट? हाँ जी सर, सेकंड एडजस्टमेंट में एक बात लिखिए, debenture worth rupees one lakh were issued as at par as part consideration for the plant of 4.5 lakh acquired. Sir आपने ना प्लांट एक्वायर किया 4.5 लाख का, जिसमें सर 1 लाख आपने क्या किए, डिबेंचर इशू कर दिए। तो सर 1 लाख के डिबेंचर आ गए और 350 सर आपका टू बैंक आ गया। चलें जी सर, आइए यहाँ पे सर हम लोग क्या करेंगे, डिबेंचर अकाउंट ओपन करेंगे, 9% डिबेंचर। सर अपना ओपनिंग बैलेंस नील है, क्लोजिंग बैलेंस सर अपना 2 लाख है। 1 लाख का सर हमने क्या किया, प्लांट एंड मशीनरी एक्वायर करके डिबेंचर इशू कर दिए, ठीक। चले हाँ जी सर, आइए अब कुछ प्यारी प्यारी सी बातें आपके साथ डिस्कस करनी। देखिए अगर मैं किसी असेट को ड्यूरिंग द ईयर बेचता हूँ तो सर डेप्रिसिएशन उसके ऊपर मैं कब तक का चार्ज करूंगा? सर जिस डेट पे मैंने उसे बेचा उस डेट तक का, बिल्कुल ठीक है। अगर सर मैं किसी भी असेट को परचेज करता हूँ ड्यूरिंग द ईयर तो मैं डेप्रिसिएशन कैसे चार्ज करूंगा? सर डेट ऑफ परचेज से लेके ईयर एंड तक मैं डेप्रिसिएशन कैलकुलेट करूंगा, उसके ऊपर चार्ज करूंगा, ठीक जी सर। दोबारा मेरी बात सुनिए, अगर मैं असेट को सर सेल करता हूं तो first day of the year से लेकर sir up to date of sale, ठीक जी सर। अगर मैं सर किसी असेट को परचेज करता हूं तो सर क्या आएगा, sir from date of purchase से लेकर सर आपका ईयर एंड तक, ठीक जी सर। अगर मैं किसी असेट को सर पूरे साल यूज करता हूं तो उसके ऊपर डेप्रिसिएशन कैसे आएगा सर, पूरे साल का आएगा, ठीक जी सर। अब बात सुनिए, अगर मैं असेट को पहले दिन ही बेच देता हूं और एक असेट को पहले दिन ही परचेज कर लेता हूं, एक असेट को मैंने क्या किया, पहले दिन सेल कर दिया, ठीक है। एक असेट को सर मैंने क्या किया, पहले दिन ही सर क्या किया, परचेज कर लिया, ठीक जी सर। और सर अपने पास और भी असेट है तो मैं डेप्रिसिएशन कैसे कैलकुलेट करूंगा सर, जो परचेज असेट है की है मैंने उस पर पूरे साल का, जो बाकी असेट है सर उस पर पूरे साल का, और जो मैंने असेट बेच दी सर, क्योंकि वो मैंने पहले दिन बेच दी सर, उसके ऊपर डेप्रिसिएशन फिर मैं चार्ज नहीं करूंगा, ठीक जी सर। मैं एक काम करता हूँ सर, ये कॉन्सेप्ट मैंने अभी तक एक्सप्लेन नहीं किया तो मैं एक बार आपको सारी बातें दोबारा बता देता हूँ। देखिए अगर मैं असेट परचेज करता हूँ तो डेट ऑफ परचेज से लेकर ईयर एंड तक का डेप्रिसिएशन कैलकुलेट करूंगा, ठीक है। अगर मैं असेट को सेल करता हूं तो सर आपका फर्स्ट डे से लेकर up to the date of sale sir मैं डेप्रिसिएशन कैलकुलेट करूंगा, बिल्कुल ठीक है। सर अगर असेट पूरे साल यूज होती है तो पूरे साल का डेप्रिसिएशन आएगा, ठीक जी सर। सर अब बात सुनिए, मेरे पास सर ओपनिंग 4 असेट है, ठीक जी सर। मैंने क्या किया सर, एक असेट और पहले दिन ही परचेज कर ली, ठीक है। इसके ऊपर डेप्रिसिएशन कब आएगा सर, पूरे साल का। ये सर मैंने पहले दिन ही बेच दी, अब डेप्रिसिएशन कैसे आएगा सर, इन तीनों सेट के ऊपर पूरे साल का, इसके ऊपर सर पूरे साल का, ठीक जी सर। तो सर जो अपने पास क्लोजिंग बैलेंस बचेगा सर वो कैसे बचेगा सर, इसके ऊपर पूरे साल का डेप्रिसिएशन लगा होगा, इनके ऊपर पूरे साल का डेप्रिसिएशन लगा होगा सर, ये हमने सर स्टार्टिंग में हटा दी होगी, ठीक जी सर। तो यहाँ पे अगर आप देखेंगे सर क्वेश्चन में, क्या लिखते हैं, on first April. Sir first April को हमने क्या किया, एक प्लांट बेच दिया, ठीक है, और सर उसी दिन हमने क्या किया सर, प्लांट एक्वायर कर लिया, ठीक जी सर। तो सर अगर आप यहाँ पे देखेंगे तो सर जो ये क्लोजिंग बैलेंस होगा ये कैसे होगा सर, ये होगा opening minus asset sale plus asset purchase minus पूरे साल का डेप्रिसिएशन, ठीक जी सर। तो ये किसके बराबर होगा सर, सर ये होगा हंड्रेड माइनस डेप्रिसिएशन के बराबर, ठीक जी sir. Depreciation at the rate fifteen percent have been charge on plant and machinery but no depreciation has been charge on building, ठीक जी सर। तो सर हम यहाँ पे क्या करेंगे, जो 765 का ये बैलेंस है ये सर आपका 85 के बराबर है, तो 15 वैल्यू कितनी आएगी, 765 डिवाइड बाई 85% सर इंटू 15%, सर ये पूरे साल का डेप्रिसिएशन आ गया, ठीक जी सर। चलें, हाँ जी आइए, तो 50,000 प्लस आपका 135 प्लस आपका 765 माइनस fifty thousand sorry five lakh minus sir आपका 1 लाख माइनस 350, टैली हो गया सर ये, ठीक जी सर। तो 5 लाख प्लस 1 लाख प्लस 950 सर आपका, सॉरी प्लस 350 950 का अमाउंट आ गया, ये लेजर टैली, ठीक जी सर। डिबेंचर के लेजर के बारे में अभी बात करूँगा, पहले एक बार इनकी पोस्टिंग कर लेते हैं, ठीक जी सर। सर देखिए हमने जो डिबेंचर इशू करके सर प्लांट एक्वायर किया है सर, नॉन कैश है, कहीं पे भी नहीं आएगा। इन्वेस्टिंग एक्टिविटी में आउटफ्लो सर आपका ऑपरेटिंग में ऐड कर देंगे, इन्वेस्टिंग में इनफ्लो, ऑपरेटिंग में माइनस कर देंगे, ठीक जी सर। चलिए प्लांट एंड मशीनरी अकाउंट की बात होगी है आपका, यहाँ पे आइए सर। सर इन्वेस्टिंग में देखिए प्लांट बेच दिया, प्लांट परचेज कर लिया सर, डेप्रिसिएशन ऑन प्लांट आ जाएगा 135 से, और सर जो profit on sale of plant है उसे हम क्या करेंगे, माइनस कर देंगे, ठीक जी सर। अब चलते हैं डिबेंचर पे। सर डिबेंचर जो है अपने पास क्लोजिंग कितने के हैं सर, 2 लाख के, और ओपनिंग कितने के sir, 0। Sir first day of the year पे हमने क्या किया सर, 1 लाख का प्लांट एंड मशीनरी एक्वायर करके डिबेंचर इशू कर दिए, तो बाकी 1 लाख सर हमने क्या किया, डिबेंचर सर वैसे इशू किए होंगे बैंक के बदले में, ठीक जी सर। तो सर अब 1 लाख तो सर क्या आ जाएगा अपना फाइनेंसिंग एक्टिविटी में आपका इनफ्लो आ जाएगा, ठीक जी सर। सर अब हमें इसके ऊपर क्या करना पड़ेगा सर, इंटरेस्ट पे करना पड़ेगा, बिल्कुल सर। अब क्या इंटरेस्ट कोई आउटस्टैंडिंग दे रखा है, एक बार चेक कर लेते सर, अदर करंट लायबिलिटी में नहीं सर कोई इंटरेस्ट आउटस्टैंडिंग नहीं, इसका मतलब क्या है कि सर जो इंटरेस्ट अपना बनेगा हमने वो पूरा पे कर दिया। अब इंटरेस्ट कितना बनेगा सर, देखिए 1 लाख पे तो पूरे साल का आ जाएगा, बिल्कुल ठीक है। इस 1 लाख पे सर हमें देखना पड़ेगा सर हमने इन्हें कब इशू किया। अगर ये sir first day of the year पे इशू है तो सर पूरे साल का इंटरेस्ट आ जाएगा, अगर ईयर एंड पे इशू है तो सर इनके ऊपर इंटरेस्ट नहीं आएगा। सर यहाँ पे अगर आप देखेंगे तो sir date of issue debenture के बारे में कुछ भी नहीं दे रखा, तो वी एज्यूम कि सर फर्स्ट डे पे हमने क्या क्या इशू किया, तो 2 लाख पे सर आपका 9% 18,000 हमने क्या किया होगा सर इंटरेस्ट चार्ज किया होगा, उसे सर क्या करेंगे ऑपरेटिंग में सर ऐड कर देंगे, और सर फाइनेंसिंग में से क्या करेंगे, माइनस कर देंगे, ठीक जी सर। ये देखिए, और 1 लाख के सर हमने डिबेंचर इशू किए, ठीक। चले हाँ जी सर आइए, इस क्वेश्चन में बहुत सारे बातें सर नहीं हैं, जैसे प्रेफरेंस शेयर को लेकर भी एक दो बातें हैं, आपका प्री एक्विजिशन डिविडेंड को लेकर एक दो बातें, सारी बातें सर मैं आपके साथ डिस्कस करूंगा, ठीक जी सर। चलिए क्वेश्चन को सर कंटिन्यू बढ़ाते हैं। एक सेकंड एक सेकंड एक सेकंड, ये 2 लाख के डिबेंचर यहाँ नहीं है, इस क्वेश्चन में है। तो सर अपना हिसाब किताब सिर्फ अभी किसका हुआ है सर, प्लांट एंड मशीनरी का और अपना डिबेंचर का, ठीक जी सर। चलिए आगे बढ़ते हैं। Sir land and building, sir depreciation charge नहीं करेंगे। ओपनिंग कितने से है सर, अपना ओपनिंग है सर 2 लाख से और क्लोजिंग है सर अपना 150 से। देखिए जो पॉइंट नंबर सर अपना 7 है सर, डेप्रिसिएशन से मना कर रखा उसने, ठीक जी sir. Point number 1, a piece of land has been sold for 150, cost sir 120। Sir 120 की कॉस्ट का हमने क्या किया सर, एक लैंड बेची तो असेट डिस्पोजल खोलेंगे सर, यहाँ पे 120 आ गया, कितने की बेच दी सर, 150 की, ठीक जी सर। सर 30,000 का सर यहाँ पे आपको प्रॉफिट होगा, जिसे हम क्या कर रहे हैं सर, पी एंड एल अकाउंट में लेकर चले गए हैं, ठीक जी सर। सर यहाँ पे कुछ नहीं लिखा तो ऑटोमेटिक पी एंड एल अकाउंट में जाता सर एज पर एस टेन, ठीक जी सर। लेकिन सर वो कह रहा है कि कैपिटल रिजर्व जो है वो आपका profit on revaluation of land से बना, ठीक जी सर। कैपिटल रिजर्व पे चलते हैं, 70,000 का क्लोजिंग बैलेंस है, ओपनिंग सर 0 है। तो सर यहाँ पे अगर आप देखेंगे तो हमने क्या किया सर, लैंड को रिवैल्यू किया तो land account debit to capital reserve आ गया। चले जी सर आइए एक एक करके पोस्टिंग करते हैं। सर ये आपका इन्वेस्टिंग में आ जाएगा, बिल्कुल ठीक है सर। इसे ऑपरेटिंग में से माइनस कर दें जी सर। सर यहाँ पे हम कोई भी ट्रीटमेंट नहीं करेंगे 70,000 का, क्यों? क्योंकि सर ना तो ये पी एंड एल अकाउंट से रूट हुआ ना सर बैंक से रूट हुआ, ठीक जी सर। चलिए तो सेल ऑफ आपका लैंड सर 150 से और profit on sale of land sir आपका 30,000 से, ठीक जी सर। कैपिटल रिजर्व पे टिक कर देते हैं, लैंड एंड बिल्डिंग खत्म, ठीक। चलिए आगे बढ़ते हैं। इसके बाद सर अपना नॉन करंट इन्वेस्टमेंट है। देखिए सर, सर जब हम किसी भी कंपनी के शेयर एक्वायर करते हैं और वो कंपनी सर जिस डेट पे हमने शेयर एक्वायर किए हैं अगर उससे पहले के प्रॉफिट में से डिविडेंड दे दिए हैं तो सर अपने लिए क्या बन जाएगा, प्री एक्विजिशन डिविडेंड, ठीक है। हम कॉस्ट ऑफ इन्वेस्टमेंट को रिड्यूस कर देते हैं। और सर अगर डेट ऑफ एक्विजिशन के बाद के प्रॉफिट में से डिविडेंड मिलता है तो सर वो अपने लिए बनता है पोस्ट एक्विजिशन, उसे हम क्या करते हैं सर पी एंड एल अकाउंट में क्रेडिट करते हैं, ठीक। मैं दोबारा बोल देता हूँ, जिस डेट पे सर हमने शेयर एक्वायर किया अगर उससे पहले के प्रॉफिट से सर डिविडेंड मिलता है तो वो प्री एक्विजिशन डिविडेंड होता है, उसे हम क्या करते हैं कॉस्ट ऑफ इन्वेस्टमेंट में एडजस्ट कर देते हैं, ठीक जी सर।
सर बाद के प्रॉफिट में से अगर कंपनी डिविडेंड देती है तो सर वो अपने लिए क्या बनता है, पोस्ट एक्विजिशन डिविडेंड। सर उसे हम क्या करते हैं, पीएनएल अकाउंट में एज इनकम कंसीडर करते हैं, ठीक जी सर। कैश फ्लो में क्या ट्रीटमेंट होगा, देखिए सर प्री एक्विजिशन डिविडेंड को हम क्या करेंगे सर, कॉस्ट ऑफ इन्वेस्टमेंट के साथ एडजस्ट करेंगे और इन्वेस्टिंग एक्टिविटी दिखाएंगे एज ए इनफ्लो, ठीक जी सर। पोस्ट एक्विजिशन डिविडेंड को सर हम एज ए इन्वेस्टिंग एक्टिविटी दिखाएंगे इनफ्लो, ठीक जी सर। और अगर हम इनडायरेक्ट मेथड फॉलो कर रहे हैं तो सर हमने उसे प्रॉफिट में कंसिडर किया होगा तो हम क्या करेंगे सर, सर ऑपरेटिंग में से माइनस करके दिखा देंगे, ठीक। चलिए non current investment sir balance है एट्टी थाउजेंड और आपका फिफ्टी थाउजेंड, लेजर बनाते हैं एट्टी थाउजेंड और अपना फिफ्टी थाउजेंड। देखिए क्वेश्चन क्या कह रहा है, ये हो गया, ये हो गया, part of the investment fifty thousand sir आपने क्या किया सेवेंटी थाउजेंड में बेच दी, ठीक जी सर। सर अगर हमने सेवेंटी थाउजेंड में इन्वेस्टमेंट बेच दी, कॉस्ट सर उसकी फिफ्टी थाउजेंड है, तो सर ट्वेंटी थाउजेंड का क्या हो गया अपने को प्रॉफिट हो गया, ठीक जी सर। तो सर लेजर में बाई बैंक आएगा सेवेंटी थाउजेंड। सर क्या हम इन्वेस्टमेंट डिस्पोजल अकाउंट ओपन कर सकते हैं? बिल्कुल कर सकते हैं सर, कोई प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन क्योंकि सर इन्वेस्टमेंट में ज़्यादा एडजस्टमेंट नहीं होती इसलिए सर हम डायरेक्ट ट्रीट कर लेते हैं, ठीक जी सर। चलिए ट्वेंटी का सर अपने को प्रॉफिट हो गया। प्री एक्विजिशन डिविडेंड सर अपने को फाइव थाउजेंड मिला, जो कि हमने क्या किया इन्वेस्टमेंट की कॉस्ट के साथ एडजस्ट कर दिया, ठीक जी सर। तो फाइव थाउजेंड सर अपना आएगा इन्वेस्टमेंट में क्रेडिट हो जाएगा और इन्वेस्टिंग एक्टिविटी दिखा देंगे, ठीक जी सर। सर यहाँ पे वन ट्वेंटी फाइव है तो ट्वेंटी फाइव थाउजेंड के सर इन्वेस्टमेंट परचेज आ गई, ठीक जी sir. Sir inflow inflow investing activity में, आउटफ्लो इन्वेस्टिंग एक्टिविटी में सर माइनस कर देंगे आपका ऑपरेटिंग एक्टिविटी से, ठीक जी sir. Inflow inflow outflow twenty thousand sir minus कर देंगे ऑपरेटिंग एक्टिविटी से, ठीक जी सर। चलिए आगे बढ़ते हैं। इन्वेंट्री सर इंक्रीज होगी, क्या करेंगे सर माइनस कर देंगे क्योंकि प्रॉफिट बढ़ गया होगा, कैश नहीं बढ़ा होगा, ठीक जी sir. Trade receivable sir increase हो गया sir, in comparison to sale collection कमाया होगा, माइनस कर देंगे, ठीक जी sir. Cash and cash equivalent आ जाएगा सर। अदर करंट असेट में सर यहाँ पे कोई इंफॉर्मेशन नहीं दे रखी, तो we assume कि सर हमने कोई बिजनेस के अंदर short term loan and advances दिया होगा, ऑपरेटिंग एक्टिविटी में सर क्या करेंगे सर बढ़ गया ये। देखिए सर कोई भी ऐसी एक्टिविटी जो ऑपरेटिंग और कैश एक्टिविटी सर उसे हम क्या करेंगे सर, अगर उसका इंपैक्ट पीएनएल में नहीं आया तो सर उसका इंपैक्ट कैश फ्लो में ले लेंगे, तो thirty five thousand sir minus कर देंगे। Five thousand increase in inventory, increase in trade receivable, increase in other current asset, ठीक जी सर। चलिए लाइबिलिटी साइड पे चलते हैं। शेयर कैपिटल में sir equity share capital sir five lakh से बढ़ के कितनी होगी सर? सिक्स लाख होगी, ठीक जी सर, कोई एडजस्टमेंट नहीं, तो वन लाख की सर क्या आ जाएगी अपना इक्विटी शेयर कैपिटल में सर आपका इनफ्लो आ जाएगा, ठीक। फाइनेंसिंग एक्टिविटी के अंदर आइए आगे बढ़ते हैं सर। देखिए प्रेफरेंस शेयर कैपिटल को यहाँ पे रिडीम किया गया, मेरी बात बड़े ध्यान से सुनेंगे सर। सर जब भी कंपनी प्रेफरेंस शेयर कैपिटल को रिडीम करती है ना, तो उतनी फेस वैल्यू के या तो नए प्रेफरेंस शेयर इशू करती है या sir capital redemption reserve create करती है बाय यूजिंग फ्री रिजर्व, ठीक जी सर। हालाँकि सर ये जो लीगल रिक्वायरमेंट है हम CASH FLOW STATEMENT के चैप्टर में चेक नहीं करते, जो भी क्वेश्चन कर रखा सर हम चलने देते हैं, ठीक जी सर। लेकिन सर मैंने आपको बता दिया कि ऐसा होता, ठीक जी सर। अब बात करते हैं sir capital redemption reserve sir कैसे क्रिएट होगा। सर सबसे पहले जनरल रिजर्व यूज करेंगे, फिर पी एंड एल अकाउंट, ठीक जी सर। देखिए सर टू लाख की प्रेफरेंस शेयर कैपिटल रिडीम होगी तो क्या करेंगे सर? सर आउटफ्लो आ जाएगा फाइनेंसिंग एक्टिविटी में, ठीक जी सर। अच्छा अब सर ये जो सीआरआर क्रिएट हुआ है ये किससे क्रिएट हुआ होगा सर? सबसे पहले जनरल रिजर्व यूज करेंगे, ठीक जी सर। देखिए सर सीआरआर की अगर मैं बात करूं, आपका ओपनिंग जीरो क्लोजिंग वन लाख से, ठीक जी सर। अगर सर मैं जनरल रिजर्व की बात करूं, आपका जनरल रिजर्व, एक सेकेंड, और क्लोजिंग कितने से सर? क्लोजिंग वन फिफ्टी से। तो हमने क्या एंट्री पास की होगी सर? हमने एंट्री पास की होगी general reserve account debit to CRR, तो बाय जनरल रिजर्व आ गया और सर टू यहाँ पे सीआरआर आ गया। सर ये दोनों लेजर टैली हो गए, कोई डिफरेंस नहीं। और सर यहाँ पे कुछ भी सर पी एंड एल अकाउंट से रूट नहीं हुआ, इसलिए सर हम लोग क्या करेंगे सर, इसका इंपैक्ट कैश फ्लो में नहीं लेंगे, ठीक जी सर। चलिए अब मेरी बात बड़े ध्यान से सुनेंगे सर। देखिए टू लाख के हमने प्रेफरेंस कैपिटल रिडीम किए, वन लाख का फ्रेश इशू कर दिया और वन लाख का सर सीआरआर क्रिएट कर दिया, ठीक है। ये मैंने आपकी नॉलेज के लिए आपको बता दिया। हालाँकि हम इसे क्रॉस टैलिंग करेंगे, अपने लिए काम की बात इतनी है कि जो सीआरआर क्रिएट होगा पहले किससे क्रिएट होगा सर आपका? सर पहले सीआरआर क्रिएट होगा अपना जनरल रिजर्व से, और बैलेंस सर कहाँ से क्रिएट होगा अपना पी एंड एल स्टेटमेंट से, पी एंड एल अकाउंट से, ठीक जी सर। आइए एक प्यारी सी बात अब मैं आपके साथ डिस्कस करने जा रहा हूँ। देखिए सर इस क्वेश्चन में सर प्रेफरेंस शेयर कैपिटल को रिडीम किया गया है। अब कब रिडीम किया गया क्वेश्चन ने नहीं बताया। अगर सर इसे हम मानते हैं कि हमने ईयर के एंड में रिडीम किया तो फिर हमें पता क्या करना पड़ेगा, ट्वेंटी थाउजेंड का sir preference dividend sir financing activity से माइनस करना पड़ेगा और ऑपरेटिंग में ऐड करना पड़ेगा। इंस्टीट्यूट ने सर इसका कोई भी ट्रीटमेंट यहाँ पे नहीं दे रखा। तो सर इन्होंने क्या एज्यूम किया है कि जो प्रेफरेंस शेयर कैपिटल है वो आपने ईयर के फर्स्ट डे पे रिडीम कर दिया है, ठीक जी सर। चलिए तो आप एक एग्जाम में नोट दे के आ जाएँगे कि हमने जो प्रेफरेंस शेयर कैपिटल रिडीम की वो ईयर के फर्स्ट डे पे रिडीम कर दी, ठीक जी सर।
आगे बढ़ते हैं सर। यहाँ पे अगर आप देखेंगे तो असेट साइड कंप्लीट होगी, लाइबिलिटी साइड में सर शेयर कैपिटल कंप्लीट होगी, रिजर्व एंड सरप्लस में सर अगर आप देखेंगे तो sir C R R, capital reserve, general reserve, P and L account sir सारे हो चुके हैं, ठीक जी सर। लॉन्ग टर्म बोरिंग में सर डिबेंचर है, हो चुका, ठीक जी सर। सर ट्रेड पेबल की अगर बात करें तो सर ट्रेड पेबल आपका इंक्रीज हो गया। इसका मतलब क्या है कि सर जो ट्रेड पेबल है ना सर वो अपना इंक्रीज हो गया, मतलब परचेज के कंपैरिजन में सर पेमेंटें कम हुई है सर, क्योंकि खर्चा ज़्यादा चार्ज हो गया और पेमेंटें कम हुई तो हमें क्या करना पड़ेगा सर, एड बैक करना पड़ेगा। फाइव थाउजेंड सर हम क्या करेंगे सर, उसे ऐड कर देंगे। ये देखिए increase in trade payable five thousand से हमने क्या किया सर, उसे ऐड कर दिया। चलिए आगे बढ़ते हैं। अदर करंट लाइबिलिटी में सर नोट नंबर अपने को फोर दे रखा है। अदर करंट लाइबिलिटी में सर डिविडेंड पेबल का लेजर बनाते हैं। सर ओपनिंग कितने से है सर, सिक्सटी थाउजेंड से, और क्लोजिंग सर जीरो है। अब सर यहाँ पे क्वेश्चन ने हमें बोला है कि आपने क्या करना है सर, इंटरिम डिविडेंड फिफ्टीन परसेंट पे करना है ड्यूरिंग द करंट ईयर, ठीक जी सर। अब सर ये जो फिफ्टीन परसेंट डिविडेंड है सर ये किस पे आएगा सर, फाइव लाख पे भी आ सकता है, सिक्स लाख पे भी आ सकता है, ठीक जी सर। सर कैसे, अगर सर हमने कैपिटल इशू किया है ईयर के फर्स्ट डे पे तो सर सिक्स लाख पे आएगा, और सर अगर ईयर के एंड पे सर हमने क्या किया सर, ये कैपिटल इशू किया है तो सर फिर क्या आएगा सर, फिर फाइव लाख पे आएगा, ठीक जी सर। सर अगर आप यहाँ पे देखें ना तो इंस्टीट्यूट ने पता क्या कर रखा सर, इंस्टीट्यूट ने ना सर सिक्स लाख पे से कंसिडर कर रखा है, इसका मतलब उन्होंने माना कि उन्होंने फर्स्ट डे पे इसे इशू कर दिया, ठीक जी सर। मैं आपको बता दूं सर इस क्वेश्चन में ना इंस्टीट्यूट को ना इसके ऊपर सर डिविडेंड का ट्रीटमेंट करके दिखाना चाहिए, क्योंकि अगर आप फर्स्ट डे पे सर इसे इशू कर रहे हैं ना तो सर जनरली हम क्या करते हैं सर सेम डे पे रिडीम कर देते हैं, लेकिन हालांकि ऐसा कोई फिक्स नहीं है, उसके लिए सर एक प्रॉपर टाइम पीरियड होता है एज पर कंपनी लॉ, ठीक जी सर। लेकिन ज़्यादा बेटर रहता सर डिविडेंड का ट्रीटमेंट कर देते प्रेफरेंस का भी। मैं इसलिए कह रहा हूँ ये बात क्योंकि सर नेक्स्ट क्वेश्चन में ना सर इंस्टीट्यूट ने ना प्रेफरेंस डिविडेंड का ट्रीटमेंट नहीं कर रखा, लेकिन वहां पे सर आपका ओपनिंग क्लोजिंग में कुछ बैलेंस आ रहे हैं, मतलब वहां पे सर नील इंपैक्ट आ ही नहीं सकता, ठीक। तो मेरे को ऐसा लगता है सर इंस्टीट्यूट से ना ये मिस हो गया है, बट आप एग्जाम में सर इसके ऊपर नोट डाल देना कि हमने एज्यूम किया कि हमने रिडीम कब किया ईयर एंड पर, ठीक, सेफ रहना सर क्वेश्चन में। चलिए तो सर नाइन्टी थाउजेंड का सर हमने क्या किया सर डिविडेंड सर यहाँ पे इंटरिम पे किया है, तो सर वन फिफ्टी पेड आ जाएगा, ये सर आपका पी एंड एल में आ जाएगा, इसे हम ऑपरेटिंग एक्टिविटी में सर ऐड कर देंगे और वन फिफ्टी सर फाइनेंसिंग में माइनस कर देंगे, ठीक जी सर। सर ये देखिए हमने ऐड कर दिया नाइन्टी और डिविडेंड पेड सर यहाँ पे हमने क्या किया माइनस कर दिया। चलिए आगे बढ़ते हैं।
उसके बाद सर अपना अदर करंट लाइबिलिटी चल रहा था। अदर करंट लाइबिलिटी में सर आपका liability for expenses sir increase हो गया। इसका मतलब सर क्या है कि हमने जो खर्चा चार्ज किया उसके कंपेरिजन में पेमेंटें कम की है, तो सर एड बैक कर देंगे, increase in outstanding expenses, liability for expenses, ठीक जी सर। चलिए इसके बाद सर क्वेश्चन इन्फॉर्मेशन दी है शॉर्ट टर्म प्रोविजन की। सर प्रोविजन फॉर टैक्स का अकाउंट बनाएंगे, ओपनिंग 60 है, क्लोजिंग सर 95,000 है। और क्वेश्चन है सर कोई एडजस्टमेंट दे रखी है, हाँ सर 135 का वो कह रहा है कि एस्टिमेट है करंट ईयर का, ठीक जी सर। तो 135 सर आपका पी एंड एल में ऐड हो जाएगा और बैलेंस सर आपका टैक्स पेड का अमाउंट आ जाएगा। ये देखिए sir opening closing P and L sir ये आपका ऑपरेटिंग में माइनस हो जाएगा, ठीक 135 और 1 लाख सर आपका माइनस हो जाएगा। अब सर फाइनली जो अपना यहाँ पे अमाउंट आ गया सर 275 आ गया, ठीक जी सर। तो 275 sir net profit before tax आ जाएगा सर। बाकी देखेंगे तो सारी चीज़ें ठीक हो चुकी है, तो अपना क्वेश्चन सर कंप्लीट हो गया। चले जी सर आइए देखिए एक बात हमेशा याद रखना सर, कोई भी चैप्टर हो, अगर चैप्टर में कोई भी एरर या ओमिशन है तो सबसे पहले हम लोग क्या करेंगे सर, रेक्टिफिकेशन करेंगे। सर क्या करेंगे, रेक्टिफिकेशन। उसके बाद सर फिर क्या करेंगे, आगे सर नेसेसरी स्टेप लेंगे, ठीक जी सर। सर इलस्ट्रेशन या मतलब क्वेश्चन नंबर जो 12 है इसमें दो बातें मैंने आपके साथ डिस्कस करनी, बाकी सर क्वेश्चन आप खुद से कंप्लीट कर लेंगे, ठीक जी सर। आइए एक काम करते हैं सर, जो दो बातें डिस्कस करनी डायरेक्ट उन्हीं पे चलते हैं। पॉइंट नंबर 6 पढ़ेंगे। Company decided to value inventory at cost. Sir company ने डिसाइड किया कि वो इन्वेंट्री को कॉस्ट पे वैल्यू करेगी, ठीक। Whereas previously the practice was to value inventory at cost less 10%। पहले से प्रैक्टिस क्या फॉलो होती थी, इन्वेंट्री को 10% सर कॉस्ट से कम पे वैल्यू किया जाता, ठीक जी sir. The inventory according to book on 31 March X zero was 216, मतलब ये 90% पे वैल्यू थी, लेकिन करंट ईयर की सर इन्वेंट्री को करेक्टली वैल्यू कर लिया, ठीक जी सर। देखिए इन्वेंट्री और प्रॉफिट का सर कैसा रिलेशन होता है, ये है सर पी एंड एल अकाउंट, ठीक जी सर। सर देखिए मान के चलते सर अपना जो क्लोजिंग स्टॉक था वो 1 लाख का है और जो सर अपना नेट प्रॉफिट है वो मान लेते 350 का, ठीक जी सर। सर अगर क्लोजिंग स्टॉक 110 हो गया, इसका मतलब क्या सर 10,000 से प्रॉफिट बढ़ जाएगा। क्लोजिंग स्टॉक सर 90 हो गया तो सर प्रॉफिट कितने से हो जाएगा सर 340 से हो जाएगा। मतलब सर क्लोजिंग स्टॉक के साथ इन्वेंट्री का डायरेक्ट रिलेशन होता है, ठीक जी सर।
अगर ओपनिंग स्टॉक की बात करें सर, सर ओपनिंग स्टॉक के साथ 36 का आंकड़ा होता है। जैसे मान लेते सर अपना ओपनिंग स्टॉक जो था 70,000 था, प्रॉफिट सर 350 था, सर ओपनिंग स्टॉक बढ़ के 80 हो गया, खर्चा बढ़ गया 340। सर अपना 60,000 का सर ओपनिंग स्टॉक हो गया सर, तो प्रॉफिट बढ़ के 360 का हो जाएगा। चले जी सर, तो यहाँ पे वो ये कह रहा है कि सर लास्ट ईयर जो था क्लोजिंग इन्वेंट्री को सर 216 पे वैल्यू किया गया था, जो कि कॉस्ट लेस 10% थी, ठीक। अगर सर हम इसे 100% पे वैल्यू करते तो सर इन्वेंट्री क्लोजिंग कितनी आती सर 240 आती, मतलब 24,000 से सर हमने क्लोजिंग इन्वेंट्री को कम कर रखा था लास्ट ईयर। तो सर लास्ट ईयर का प्रॉफिट भी क्या हुआ होगा, 24,000 से कम हुआ होगा। तो हम लोग क्या करेंगे सर, ओपनिंग इन्वेंट्री को 24,000 से बढ़-, बढ़-, बढ़ा देंगे और ओपनिंग प्रॉफिट को 24,000 से बढ़ा देंगे, क्योंकि सर ओपनिंग इन्वेंट्री मतलब लास्ट ईयर की क्लोजिंग इन्वेंट्री, क्लोजिंग इन्वेंट्री मतलब सर लास्ट ईयर का क्लोजिंग प्रॉफिट, ठीक जी सर। तो यहाँ पे अगर आप देखेंगे तो रिजर्व एंड सरप्लस में चलते हैं। ओपनिंग प्रॉफिट सर 240 है, ये आपका 264 हो जाएगा। 24,000 इसका 10% नहीं है, बल्कि क्या हुआ होगा 216 90%, 240 माइनस 216, 24,000 से इन्वेंट्री की वैल्यू बढ़ गई तो प्रॉफिट बढ़ गया लास्ट ईयर का। इन्वेंट्री की अगर बात करें तो सर यहाँ पे करंट असेट में सर इन्वेंट्री है, तो सर ये अपना अमाउंट आ जाएगा 1110 प्लस 24,000, 11,34,000 से। चले जी सर आइए। अब यहाँ पे अगर आप देखेंगे सर तो जब आप प्रॉफिट में इंक्रीज डिक्रीज लेंगे सर तो इसके हिसाब से इंक्रीज डिक्रीज लेंगे, 76,000 का तो प्रॉफिट आ जाएगा आपका। क्वेश्चन नंबर 12, ये देखिए 340 माइनस 240 प्लस 24,000, ठीक जी सर। और सर जो आपकी करंट असेट में इंक्रीज है या डिक्रीज है सर, उसमें हम क्या करेंगे सर, 1135, 1134 कंसिडर करेंगे, तो 1150 माइनस 1134, 16,000 सर आपका, क्योंकि यहाँ पे ओपनिंग पहले दे रखा ना, तो सर इंक्रीज है सर, उसे क्या करेंगे माइनस कर देंगे। ये देखिए, तो एक तो सर हमने इस एरर को रेक्टिफाई करना, ठीक। आई मीन टू से सबसे पहले हम लोग क्या करेंगे सर, एरर को रेक्टिफाई करेंगे, फिर अपना क्वेश्चन स्टार्ट करेंगे। तो हमने पहले क्या किया सर, 24,000 को यहाँ पे सर रेक्टिफाई कर दिया, बल्कि एक काम करेंगे एक एंट्री पास कर लेंगे, working note number 1, opening stock account debit, To opening P and L account. चलें जी सर। और सर इस एंट्री के बाद सर हम क्या करेंगे सर, अपना क्वेश्चन नॉर्मली जैसे सोल्व करते हैं ऐसे सोल्व करेंगे, ठीक। सर एक बात और इस क्वेश्चन में डिस्कस करनी थी, अगर आप यहाँ पे देखेंगे तो sir ten percent preference share capital दे रखी, ओपनिंग कितने सर फोर लाख से, क्लोजिंग सर कितने से टू एट्टी से। अब सर वन ट्वेंटी का रिडम्पशन है, अब रिडम्पशन कब है सर, क्वेश्चन ने कोई डेट नहीं दे रखी। तो सर यहाँ पे सर दो व्यू बन सकते हैं, एक अगर हम मान के चलते हैं कि सर हमने इसे रिडीम किया ईयर एंड पे, तो हम क्या करेंगे सर फोर्टी थाउजेंड का प्रेफरेंस डिविडेंड सर कंसिडर करेंगे, ऑपरेटिंग में ऐड कर देंगे और फाइनेंसिंग में सर क्या करेंगे माइनस कर देंगे, ठीक। इंस्टीट्यूट ने सर इसे इग्नोर कर रखा, आप सर प्लीज इसका ट्रीटमेंट जरूर करके आना और नोट दे के आना कि हमने एज्यूम किया है कि जो प्रेफरेंस शेयर है उसे हमने ईयर एंड पे रिडीम किया, ठीक जी सर। अगर first day of the year पे रिडीम किया सर फिर आपका ट्वेंटी एट थाउजेंड आ जाएगा, बट इंस्टीट्यूट ने सर कोई इंपैक्ट नहीं रखा, आप इंपैक्ट जरूर लें इस क्वेश्चन में, ठीक। चले जी सर, ऑपरेटिंग में सर ऐड होगा, फाइनेंसिंग में सर माइनस हो जाएगा। चलिए सर क्वेश्चन नंबर जो थर्टीन है, ये क्वेश्चन सर बिल्कुल आसान सा क्वेश्चन, इसमें कुछ भी नहीं है, लेकिन एक बात सर मैंने आपके साथ डिस्कस करनी है प्रोविजन फॉर डाउटफुल डेट्स के बारे में और बैड डेट के बारे में, ठीक जी सर। देखिए पहले बात कर लेते हैं कि कोई बैड डेट नहीं है। अगर कोई बैड डेट नहीं तो हम लोग क्या करेंगे सर, दो अल्टरनेटिव होते हैं। पहला अल्टरनेटिव सर ट्रेड रिसीवेबल में इंक्रीज डिक्रीज अलग से सर एडजस्ट कर लो और प्रोविजन फॉर डाउटफुल डेट्स में सर इंक्रीज डिक्रीज अलग से ट्रीट कर लो, ठीक जी सर। दूसरा अल्टरनेटिव सर, जो भी आपका trade receivable sir net of provision for tax है सर उसे इंक्रीज डिक्रीज को कंसिडर कर लो सर, सेम आंसर आएगा, ठीक जी सर। सर अगर बैड डेट है तो उस केस में सर क्या होगा सर, एक तरीका बैड डेट को इग्नोर करके और जो आपका नेट ट्रेड रिसीवेबल है सर उसका इंक्रीज डिक्रीज ले लो, ठीक जी सर। जैसे सर इस क्वेश्चन में चलते हैं, यहाँ पे अगर आप क्वेश्चन में देखेंगे सर तो ट्रेड रिसीवेबल के ऊपर सर कोई नोट दे रखा है, जी सर नोट नंबर फोर पे चलते हैं सर। ये देखिए आपका opening debtor, closing debtor, opening doubtful debts का provision, closing sir doubtful debts का प्रोविजन और नेट बैलेंस, ठीक जी sir. Sir trade receivable two thirty were determined to be worthless and were written off against the provision for doubtful debts account during the year, ठीक सर। एक अल्टरनेटिव पता क्या है, इसको इग्नोर कर दो अपना डायरेक्ट सर ये इंपैक्ट ले लो फोर लाख। हमने एक क्वेश्चन किया था थोड़ी देर पहले, मैंने आपको कहा था ना इस पॉइंट को मैं अलग से डिस्कस करूँगा, अभी आप इग्नोर कर दो, हमने सर वहाँ पे इग्नोर कर दिया, ठीक जी सर। मतलब क्योंकि sir bad debt P and L account में जा, जा नहीं रहा, आपने एक तो सर डेटर कम किए होंगे और एक सर आपने प्रोविजन फॉर डाउटफुल डेट्स कम किया होगा, ठीक जी सर। तो दोनों जगह सर इंपैक्ट हटने की वजह से क्या हुआ, नेट इंपैक्ट नील हो गया। फोर लाख से सर अगर आपके डेटर इंक्रीज हो गए <coughs> तो क्या करेंगे सर, माइनस करेंगे ऑपरेटिंग एक्टिविटी में। सर सिक्स सेवेंटी सर इन्होंने यहाँ पे लेस कर रखा है, ये देखिए। और सर डाउटफुल डेट्स का जो प्रोविजन है सर इन्होंने क्या कर रखा है, वो दूसरा तरीका सर, मैं सिर्फ आपको अमाउंट क्रॉस टैली करा रहा हूँ अभी ना। सर ये देखिए 270 सर इन्होंने यहाँ पे ले रखा है इंक्रीज, तो 4 लाख का नेट माइनस आ जाएगा, ठीक जी सर। तो एक तो तरीका क्या है सर कि आप 4 लाख को डायरेक्ट कंसिडर कर लो, ठीक। दूसरा तरीका पता क्या है सर, आपने बैड डेट को क्या किया, प्रोविजन के अगेंस्ट एडजस्ट किया है, तो आप सर प्रोविजन का अमाउंट बढ़ा दो और क्लोजिंग डेटर का अमाउंट बढ़ा दो। सर जब डेटर इंक्रीज होगा तो आप क्या करेंगे, माइनस करेंगे, 3060 माइनस 2390, सर 670 से सर आप क्या करेंगे सर, उसे माइनस कर देंगे, ठीक जी सर। और सर जब आपने प्रोविजन इंक्रीज किया होगा तो सर पी एन एल अकाउंट में चार्ज किया होगा कितने से सर, ये आपका 270 से, क्योंकि सर ये नॉन कैश है बट आपका प्रॉफिट कम हो गया होगा, तो हम क्या करेंगे सर, इसे एड बैक कर देंगे। ये देखिए, चलें जी सर। सर क्वेश्चन नंबर 14 बिल्कुल आसान सा क्वेश्चन, आप खुद से करेंगे। चलिए MCQ पे चलते हैं। देखिए क्या लिखता है, while preparing cash flow statement conversion of debt to equity. Sir जब आप CASH FLOW STATEMENT बनाएंगे तो सर उस केस में जब आप डेट से इक्विटी में कन्वर्ट करेंगे, ठीक जी sir, should be shown as financing activity. Sir ये एक नॉन कैश ट्रांजैक्शन है सर, इसे कहीं पे भी शो नहीं करेंगे। Which of the following would be considered as a cash flow item from an investing activity. Sir इसमें से आप किसे सर इन्वेस्टिंग एक्टिविटी मानेंगे, ठीक। Cash outflow to the government for payment of tax, cash outflow to purchase bond issued by another company, sir आपका इन्वेस्टिंग एक्टिविटी में आ जाएगा, ठीक जी सर। एक बात मैं आपको बता दूं सर, जो हम ना इनकम टैक्स पे करते हैं सर, उसे हम ऑपरेटिंग एक्टिविटी मान के चलते हैं, एक्सेप्ट इन ए केस सर जहाँ पे हम उसे आइडेंटिफाई कर पाते हैं। जैसे मान लो सर हमने क्या किया सर, इन्वेस्टमेंट भेजी, उसके ऊपर सर कैपिटल गेन लग गया, तो सर फिर वो आपका इन्वेस्टिंग एक्टिविटी में आएगा, ठीक। मैं दोबारा बोल दूँ, हाँ जी सर, क्योंकि सर एक क्वेश्चन है जो आपका चैप्टर 4 में दे रखा है। इनकम टैक्स पेड सर आपका ऑपरेटिंग एक्टिविटी माना जाएगा, एक्सेप्ट इन केस सर जहाँ पे हम उसे अलग से आइडेंटिफाई कर पा रहे हैं। जैसे मान लो सर हमने क्या किया सर, कोई इन्वेस्टमेंट भेज दी, उसके ऊपर कैपिटल गेन है सर, तो सर कैपिटल गेन जो हमने टैक्स पे किया सर वो आपका इन्वेस्टिंग में आएगा, ठीक। आगे लिखता है all of the following would be included in company operating activity except. Sir हम इन सबको ऑपरेटिंग एक्टिविटी में लेके चलेंगे except sir income tax payment sir operating, collection from customer और cash payment to supplier sir आपका ऑपरेटिंग, डिविडेंड पेड सर आपका इसको छोड़कर, ठीक। Hari Uttam a stock broking firm received 150 as a premium for forward contract entered for purchase of equity share, ठीक है। How will you classify this amount in the cash flow. Sir आप अगर देखेंगे तो यहाँ पे फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट में सर उसने इक्विटी शेयर परचेज किया, मतलब सर ब्रोकरिंग फर्म है, तो अगर ब्रोकिंग फर्म है तो सर उसका काम ही सर क्या है आपका purchase sale of forward contract है, ठीक जी सर, तो सर ऑपरेटिंग एक्टिविटी में आ जाएगा, ठीक जी सर। चलिए As per AS3 on cash flow statement, cash received by a manufacturing company from sale of share of ABC company should be classified as investing activity. आइए आगे बढ़ते हैं। अब हम चलेंगे सर चैप्टर नंबर 4 पे, यूनिट नंबर 2 पे। सर आप आएँगे इलस्ट्रेशन 1, बिल्कुल आसान से इलस्ट्रेशन है सर, सिर्फ एक्टिविटी आइडेंटिफाई करनी है, ठीक जी sir. Illustration 2, X limited purchase debenture of 10 lakh of Y limited which are redeemable within 3 month, ठीक है। How will you show the item as per AS3 while preparing cash flow? Sir ये आपका कैश इक्विवेलेंट का पार्ट बन जाएगा, ठीक है जी sir. As per AS3 on cash flow statement, cash and cash equivalent consist of cash in hand, balance with bank and short term highly liquid investment. If investment of 10 lakh made in debenture is for short term, then it is an item of cash equivalent, ठीक जी सर। हालाँकि इसने सर आगे प्यारी सी बात और लिखी, however if investment of 10 lakh made in debenture is for long term, तो सर फिर ये आपका इन्वेस्टिंग एक्टिविटी बन जाएगा, ठीक। चले जी सर, चलिए इलस्ट्रेशन 3 सर आप अपने आप कर लेना, कुछ है नहीं इसमें एज सच। इलस्ट्रेशन 4 सर आपका सर बिल्कुल आसान सा इलस्ट्रेशन है। इलस्ट्रेशन 5 ये मैं आपको करा देता हूँ, अच्छा इलस्ट्रेशन है और एग्जाम के लिए सर ये आपका मोस्ट इंपॉर्टेंट की लिस्ट में आता है। Prepare cash flow from investing activity of Messrs Creative Furnishing Limited for the year ended. Sir हमें यहाँ पे इस क्वेश्चन में ना इन्वेस्टिंग एक्टिविटी का कैश फ्लो बनाना, ठीक जी sir. Plant acquired by the issue of 8% debenture, sir कोई फ्लो नहीं है। Claim received for loss of plant in fire, sir हम यहाँ पे क्या करेंगे सर, इसे इनफ्लो दिखाएँगे इन्वेस्टिंग एक्टिविटी में, लेकिन as a extraordinary item, extraordinary claim, ठीक जी sir. Unsecured loan given to subsidiary, sir आपका outflow. Interest on loan received from subsidiary company, sir आपका inflow. Pre acquisition dividend received on investment made, sir आपका inflow. Debenture interest paid sir financing activity. Term loan repaid sir financing activity. Interest received on investment sir 68,000 है सर। इसमें से कह रहा टीडीएस ऑलरेडी डिडक्ट हो चुका है, TDS of 8200 was deducted on the above interest, तो 68,000 प्लस आपका 8200 सर 76,200 आ जाएगा और माइनस करके दिखा दें सर 8200, ठीक जी सर।
Book value of the plant sold sir आपका लॉस इनकर्ड दिस वन है, तो 84,000 माइनस सर आपका 9600, सेल वैल्यू प्लांट सर आपका 74,400, ठीक जी सर, आपका ये नेट कैश फ्लो आ गया, ठीक। चले हाँ जी सर, इसके बाद अगर आप देखेंगे तो सर जितने भी इलस्ट्रेशन या क्वेश्चन है सर वो सारे डुप्लीकेट है, क्योंकि हमने सर इससे पहले ऑलरेडी चैप्टर में सारे डिस्कस कर लिए हैं। एक सर फॉरेन एक्सचेंज डिफरेंस वाला बड़ा प्यारा सा कॉन्सेप्ट है, वो मैं आपके साथ यहाँ पे डिस्कस करूँगा। बात सुनिए ध्यान से। सर ए एस इलेवन ये कहता है कि जितने भी फॉरेन करेंसी मॉनेटरी आइटम है आप उसे क्या करेंगे, ईयर एंड पे रीस्टेट करेंगे, ठीक जी सर। मैं एक काम करता हूँ सर, एक एग्जाम्पल ले लेता हूँ और क्रेडिटर का एग्जाम्पल ले लेता हूँ, ठीक जी सर। देखिए मान लेते हैं सर हमने क्या किया, टेन थाउजेंड डॉलर के गुड्स परचेज किए, ठीक जी sir, first day of the year पे, ठीक, या मिडिल ऑफ द ईयर में जब भी सर हमने परचेज किए, ठीक जी सर, उस दिन मान लो रेट सर अपना 90 था। अब टेन थाउजेंड डॉलर के अगर हमने गुड्स परचेज किए, बल्कि मैं एक काम करता हूँ ये चीज़ आपको लिख के दिखाता हूँ सर, टेन थाउजेंड डॉलर के अगर हमने गुड्स परचेज किए, ठीक जी सर, उस दिन रेट कितना था, 90 था। As per A S eleven sir मेरे को क्या करना पड़ेगा सर, स्पॉट रेट पे से कन्वर्ट करना पड़ेगा, ठीक जी सर। तो मैंने क्या एंट्री पास की होगी सर, मैंने एंट्री पास की होगी आपका purchase account debit to foreign creditor, कितने से सर, 9 लाख से। अब सर मैं बैलेंस शीट बना रहा हूँ, ठीक जी सर। बैलेंस शीट डेट पे ये बताइए जो मेरी लाइबिलिटी है वो 9 लाख की लाइबिलिटी है या टेन थाउजेंड डॉलर की लाइबिलिटी है? जो मेरी लाइबिलिटी है 9 लाख की लाइबिलिटी है, टेन थाउजेंड डॉलर की लाइबिलिटी है। सर आपकी लाइबिलिटी टेन थाउजेंड डॉलर की है, बिल्कुल ठीक है। तो मेरे को क्या करना पड़ेगा सर, ये ईयर एंड पे से रीस्टेट करना पड़ेगा। मान लो सर ईयर एंड पे रेट जो है वो 92 हो गया, तो मैं क्या एंट्री पास करूँ, foreign exchange difference account debit to foreign creditor sir 20,000 से। तो फॉरेन क्रेडिटर सर जो मेरी बुक्स में है वो कितने से आ जाएँगे सर आपका 920 से। और सर जो फॉरेन एक्सचेंज डिफरेंस है सर ये लॉस है, मैं इसे क्या करूँगा पीएनएल अकाउंट में चार्ज कर लूँगा। तो सर पीएनएल अकाउंट में क्या हुआ होगा sir, to foreign exchange difference loss sir 20,000 sir क्या हुआ होगा, मेरा प्रॉफिट कम हो गया होगा, ठीक जी सर। ये सर मैंने ए एस इलेवन के अकॉर्डिंग ट्रीट कर दिया, ठीक। लेकिन अगर आप यहाँ पे देखेंगे तो सर यहाँ पे कोई भी कैश की मूवमेंट नहीं है। तो ए एस थ्री ये कहता है कि आप ईयर एंड पे क्या करेंगे, जितने फॉरेन एक्सचेंज रीस्टेट है सर उसे आप क्या करेंगे सर, उसे आप रिवर्स कर देंगे। रिवर्स करने का मतलब क्या है कि जैसे मान लो सर यहाँ पे फॉरेन एक्सचेंज लॉस 20,000 से आपने रिकॉर्ड किया और फॉरेन क्रेडिटर सर आपका 920 आ रहा है, ठीक। तो सर आपका 9 लाख का फॉरेन क्रेडिटर माना जाएगा, ठीक। तो जब मैं इंक्रीज डिक्रीज इन क्रेडिटर लूँगा सर वो 9 लाख के हिसाब से लूँगा, ठीक है जी सर। और 20,000 का सर जो फॉरेन एक्सचेंज लॉस मैंने पीएनएल अकाउंट में चार्ज किया था सर, उससे क्या होगा, मेरा प्रॉफिट कम हो गया होगा, उसे मैं क्या करूँगा सर, ऐड कर दूँगा ऑपरेटिंग एक्टिविटी में, ठीक जी सर। चले हाँ जी आइए, अब मैं इस कॉन्सेप्ट को सर थोड़ा और बताता हूँ। सर अगर हमें during the year foreign exchange loss होता है तो हम क्या करेंगे सर, अगर इनडायरेक्ट मेथड फॉलो करें तो सर उसे ऐड कर देंगे कहाँ पे सर, उसे ऐड कर देंगे सर ऑपरेटिंग एक्टिविटी में। और दूसरा इंपैक्ट कहाँ पे लेंगे सर, दूसरा इंपैक्ट लेंगे सर या तो लाइबिलिटी इंक्रीज हुई होगी या असेट डिक्रीज हुई होगी। अगर लाइबिलिटी इंक्रीज हुई तो सर उसे रिड्यूस कर देंगे, और अगर असेट डिक्रीज हुई तो सर उसे क्या करेंगे, इंक्रीज कर देंगे। तो मैं ऐसे बोल सकता हूँ, अगर फॉरेन एक्सचेंज लॉस है तो ऑपरेटिंग एक्टिविटी में ऐड कर देंगे इनडायरेक्ट मेथड में, ठीक जी सर। कोरस्पॉन्डिंग सर लाइबिलिटी में डिक्रीज करेंगे या फिर असेट में इंक्रीज कर देंगे, ठीक जी सर। अच्छा, अगर फॉरेन एक्सचेंज गेन है तो सर उसे रिड्यूस कर देंगे ऑपरेटिंग एक्टिविटी में से, ठीक जी सर। और कोरस्पॉन्डिंग सर क्या करेंगे सर, लाइबिलिटी में इंक्रीज कर देंगे और सर आपका असेट में डिक्रीज कर देंगे, ठीक जी सर। सर कभी-कभी ऐसा भी हो सकता है कि जैसे मेरे पास फॉरेन करेंसी है तो सर वो कैश एंड कैश इक्विवेलेंट में उसका इंपैक्ट होगा, तो एक इंपैक्ट तो सर मैं क्या करूँगा, ऑपरेटिंग एक्टिविटी में ले लूँगा, ठीक है, as a foreign exchange difference, और दूसरा इंपैक्ट सर क्या करूँगा, कैश एंड कैश इक्विवेलेंट में सर उसका इफेक्ट रिवर्स कर दूँगा और उसे सर रिकंसिलेशन करके दिखा दूँगा, एज ए रिकंसिलेशन स्टेटमेंट में सर उसे कंसिडर कर लूँगा, ठीक जी सर। तो एक काम करेंगे सर, आप क्वेश्चन नंबर सर यहाँ पे इलेवन निकालेंगे, दो क्वेश्चन कराता हूँ बल्कि आपको ना, एक इलेवन और एक टेन, पहले इलेवन करा देता हूँ। Z limited has no foreign currency cash flow during the reporting period, ठीक है। It held a deposit in a bank in France, ठीक है। The balance as at the beginning of the year sir आपका वन लाख है फॉरेन करेंसी में और one lakh five thousand sir आपका क्लोजिंग है, ठीक। The exchange rate at the beginning sir आपका one foreign currency equal to rupees eighty two है और क्लोजिंग सर आपका एटी फाइव है। The increase in the deposit balance of five thousand was on account of interest credited on the last of the reporting period, ठीक है। डिपॉजिट का सर जो बैलेंस है आपका ओपनिंग एटी टू है और क्लोजिंग सर एटी नाइन ट्वेंटी फाइव। देखिए सर फाइव थाउजेंड का सर अपने पास इंटरेस्ट आया फॉरेन करेंसी में, सर इसे हम क्लोजिंग रेट के हिसाब से सर रजिस्ट्रेट करेंगे तो सर फोर ट्वेंटी फाइव का तो इंटरेस्ट है, ठीक जी सर। तो बाकी सर कौन सा डिफरेंस हो गया, eighty nine twenty five minus eighty two, sir total difference seven twenty five का, जिसमें सर आपका फोर ट्वेंटी फाइव का सर डिफरेंस था आपका इंटरेस्ट का, बाकी सर थ्री लाख का डिफरेंस आपका फॉरेन एक्सचेंज डिफरेंस आ गया। सर अगर आप वैसे भी देखेंगे तो वन लाख यहाँ पे डिफरेंस सर थ्री है, थ्री लाख का सर फॉरेन एक्सचेंज आपको सर, क्योंकि मेरा बैलेंस था सर तो गेन हो गया, तो मैं क्या करूँ सर ऑपरेटिंग में माइनस कर दूँगा और सेकंड इंपैक्ट सर कहाँ पे लूंगा सर, जो क्लोजिंग बैलेंस है फॉरेन करेंसी सर उसे रिड्यूस कर दूंगा। मतलब सर फॉरेन एक्सचेंज गेन का मतलब क्या है, असेट की वैल्यू बढ़ी है तो सर असेट रिड्यूस कर दूंगा और कोरस्पॉन्डिंग सर क्या करूंगा सर गेन को ना ऑपरेटिंग एक्टिविटी में सर माइनस कर दूंगा, ठीक जी सर। सर अल्टरनेटिवली आप चाहें तो सर क्या कर सकते हैं, ओपनिंग बैलेंस में सर थ्री लाख का गेन ऐड करके रिकंसाइल कर सकते हैं, ठीक। चलिए question ten, from the following information of X Y Z limited calculate cash and cash equivalent as on thirty first March X two. Sir आपने क्या करना, कैश एंड कैश इक्विवेलेंट का बैलेंस कैलकुलेट करना, ठीक जी sir. Balance as per the bank statement twenty five thousand. देखिए सर हम अपनी बुक्स में जो बैलेंस दिखाते हैं ना वो बैंक स्टेटमेंट के अकॉर्डिंग दिखाते हैं सर, अपनी बुक्स के अकॉर्डिंग दिखाते हैं। अगर हमने चेक इशू कर रखा है तो सर हम उसे माइनस कर देते हैं, ठीक। Cheque issue but not presented in the bank, तो सर इसे माइनस कर दें क्योंकि हमने सर अपने यहाँ पे सर जब चेक इशू किया होगा तो सर इसे रिड्यूस कर दिया होगा कैश बुक में, ठीक जी सर। तो टेन थाउजेंड तो ये आ गया।
Short term investment in liquid equity share, sir equity share में सर शॉर्ट टर्म इन्वेस्टमेंट में सर आपका सिग्निफिकेंट रिस्क होता, वैल्यू चेंज हो जाती है सर, इसलिए हम उसे कैश इक्विवेलेंट का पार्ट नहीं मानते। फिक्स डिपॉजिट सर आपने किया फर्स्ट नवंबर को, लेकिन सर मैच्योरिटी डेट सर आपकी थ्री मंथ के बाद है, तो सर ये भी आपका कैश इक्विवेलेंट में नहीं आएगा। Short term investment in highly liquid sovereign debt mutual fund on first March having maturity period of less than three month, sir ये आ जाएगा। Bank balance in the foreign currency account, sir आपका ओपनिंग बैलेंस कितने से है सर 69 से, क्लोजिंग सर कितने 70 से, तो सर 70 के हिसाब से आ जाएगा। हालांकि हमें क्या करना पड़ेगा सर, जो 1000 का हमने फॉरेन एक्सचेंज गेन है सर उसे रिकंसाइल में कंसिडर करना पड़ेगा, ठीक जी सर, और उसे सर ऑपरेटिंग एक्टिविटी में से माइनस करना पड़ेगा। तो अमाउंट सर यहाँ पे आएगा ten plus one lakh one ten plus seventy thousand, sir आपका वन एट्टी आ गया। चलें जी सर आइए, अब मैं आपके साथ MCQ डिस्कस करूंगा, MCQ पे आएंगे। इसके अलावा सर जो भी यहाँ पे इस यूनिट में क्वेश्चन है, इलस्ट्रेशन सर आपके डुप्लीकेट है। इनकम टैक्स वाली बात मैंने आपको बता दी थी कि जो आप इनकम टैक्स पे करेंगे सर आप उसे ऑपरेटिंग एक्टिविटी मान के चलेंगे, ठीक जी सर। एक्सेप्ट सर जहाँ पे आपका इनकम टैक्स ना सर आइडेंटिफाई हो जाता है कि ये कौन सी एक्टिविटी से रिलेटेड है। जैसे सर आपका अगर मान लो आपने कोई इन्वेस्टमेंट बेची तो सर उसके ऊपर आपका कैपिटल गेन है, तो सर वो आपका इन्वेस्टिंग एक्टिविटी के अंदर आएगा, ठीक। चले जी सर चलिए। C limited want to prepare its cash flow statement, ठीक है जी। It sold equipment of book value of 60,000 at a gain of 8,000, ठीक है। The amount to be reported in its cash flow statement under operating activity. Sir operating activity में तो सर यहाँ पे अगर आपका गेन है तो हम लोग क्या करेंगे सर, रिड्यूस कर देंगे, मतलब ऑपरेटिंग में कुछ भी नहीं आएगा, ठीक, नील आ जाएगा इंपैक्ट ना इसका। अगर इनडायरेक्ट मेथड तो रिड्यूस कर देंगे और सर आपका डायरेक्ट तो सर इसे कंसिडर नहीं करेंगे, नील आ गया। While preparing cash flow statement an entity other than a financial institution should disclose the dividend received from its investment in share. Sir आपका इन्वेस्टिंग एक्टिविटी आ गया। Third, XYZ company is a financial enterprise. It its cash flow statement interest paid and dividend received. Sir interest paid और डिविडेंड रिसीव्ड को सर हम लोग क्या करते हैं, एज ए ऑपरेटिंग एक्टिविटी दिखाते हैं, ठीक जी सर। अगर आपका सर फाइनेंशियल एंटरप्राइज है। In the cash flow statement cash and cash equivalent do not include. Sir cash flow statement में sir cash and cash equivalent में क्या क्या नहीं आएगा, बैंक बैलेंस आ जाएगा, short term investment readily convertible into cash are subject to an insignificant risk of change in value आ जाएगा, कैश बैलेंस आ जाएगा, लोन फ्रॉम बैंक नहीं आएगा। चलिए, while preparing a cash flow statement using the indirect method as required under AS3, which of the following will not be deducted from या added to the net profit to arrived at the cash flow from operating activity? Interest income sir इसे हम इसका इफेक्ट लेते हैं, gain on sale sir effect लेते हैं, सर डेप्रिसिएशन का इफेक्ट लेते हैं, sir gain on sale of inventory नहीं आएगा क्योंकि सर ये आपका ऑपरेटिंग एक्टिविटी ही है। चले जी सर, चलिए इसी के साथ सर ये चैप्टर समाप्त होता है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much, all the best, God bless you. हाँ, इस बार एग्जाम पर।